हेलो, वाट्स अप गाईज, मैंने में स्पिनोद बादूर थापा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा मेरे ओसम चैनल थापा टेक्निकल पेंड बताना चाहूंगा बहुत मज़ा हैगा और हम देखेंगे पांच प्रोजेक्ट्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा यह समझने के लिए कि हम रियक्ट में जो भी समझे रहे उसको इन रियल वर्ल प्रोजेक्ट्स या एप्लिकेशन में कैसे इंक्लूड कर सकते हैं उसका हम कैसे यूज कर सकते हैं वह मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं अपको बहुत ही ज़्यादा तो सबसे पहला प्रोजेक्ट जब हम जैसे जैसे रियक्ट के जो बेसिक कॉंसेपट। इसको समझेंगे हम साथी-साथ यह प्रोजेक्ट पर वो करेंगे ताकि हम जो भी समझ दो इसको क्या से करें रिए लवर्ल में वह कैसे यूज भो तो आपको पाता चले सो जहां पर मॉर्णिंग में हमें कौन सा खाना मिलेंगमें क्या मिलेगा लुंदा इन्ड गाल जो आल धॉस सब कुछ आपको यहां पर मिल को देख सकते हूं जब भी में सपर क्लिक आपको पेज़ क्ल पड़ेगा ठीक है तो आर फर्स्ट प्रोजेक्ट विल भी रेस्टोरेंट वेबसाइट जैसे जैसे हम बेसिक समझेंगे इस पर काम करेंगे जब हमारा बेसिक कम्पलीट हो जाएगा तब हम थोड़ा एडवांस आएंगे हम होक्स के बारे में समझेंगे पड़ेंगे तब मैं आपको दो डिफरेंस दिखाना चाहूँगा विद्धी हलप उफ यूज इस्टेट होक्स एंदन यूज रिडूसर रूक्स एंदन गाइस आपको डिसाइट करना है कि दोनों में कौनसा बैटर है ठीक है अब देख सकत हूँ जब मैं इस पर क्लिक करता हो यह इंक्रिम इक्रिमेंट हो रहा है लेकिन एक चीज आपने नोटिस यह नहीं क्या होगा कि उपर चैट्स 3 मैं क्लिक करता हूँ फोर्ट उपर भी फोर दिखाई दे रहा है जब या वाट्सएप या फेस्बूक या मैसेंजर कहीं पर भी वर्क करते हो जब निव निव मैसेज आता है तो आटोमेटिक चैट्स के बाद या मैसेजस वह वाँ पर अपडेट होके दिखाई देता है तो वह कैसे हो रहा होगा रियक्त की मदद से वह मैं आपको बताऊंगा तो इस तरह के से हमारा बेसिक हमारा हुक्स जब कंप्लीट हो जाता है दैन हम हमारा प्रोजेक्ट नहीं है ठीक है एंड मैंगो पर क्लिक करता है तो आप देख सकते मुझे मैंगो आ जा रहा है तो इसमें अब एक चीज़ नोटिस करोगा इसमें इस डेटा को डिलेट कर सकता हूं मैं इसको एडिट भी कर सकता हूं अगर मुझे डिलेट करना हो तो मैं डिलेट कर दूंग मैं यहाँ पर चल के सिरके से green लिख दूँगा and again इस पर click कर दूँगा and boom वापस मैंने सिर्फ उसी data को ना तो कुछ एक add किया ना तो कुछ delete किया उसको मैंने update भी कर दिया तो वो सारे functionality जो current operation होता है create, read, update, delete सब कुछ इस एक वीडियो में and the best part and the best part हो तो मैं बता नहीं बूली है and that is अगर मैं Apple पर click करता हूँ कल के दिन अगर मैंने refresh की guys and boom guys आप देख सकते हूँ कि इसको मैं चाहूँ अब जितना भी refresh करूँ data हमेशा मुझे वहीं पर मिलने वाला तो हम इसमें local storage भी use करेंगे and then guys हमारा main project होने जा रहा है हमारा weather application app जहां पर हम real world API के साथ work करेंगे and यह जो data आप दिखाई दे रहा है आपको पूने का दिखाई दे रहा पूने का temperature पूने में कब sunset होगी humidity कितनी है pressure कितना है wind का क्या है and मेरा current update date and time देख सकते हैं मैं वापास refresh करूंगा फिर भी मुझे data आ रहा है सिर्फ पूने ही क्यों अगर मैं Mumbai लिखता हूँ and boom guys मुझे Mumbai का data आप देख सकते हो icon change हो जाता है Mumbai कहां है इंडिया में date time sunset कब होगा सारा data जो भी कुछ हमें मिल रहा है आप चाहो तो भारदेश का भी कर सकते हैं जैसे कि मैं पोखरा में बॉन ओर ठीकि नेपाल में तो मैं अगर मैं इस तरीके से पोखरा लिख देता हूँ search करता हूँ and boom guys आप देख सकते हो पोखरा and NP दिखा रहा मतलब नेपाल clouds, timing, wind, pressure, सब कुछ sunset आपको बता रहा कितने बज़े होगा and उसी तरीके से आप नेपाल, Tokyo, London आपको जहां जो लिखना आप सब कुछ लिख सकते हो सब कुछ आपको यहां पर Tokyo, Japan बता रहा है यह बहुत ज़्यादा awesome project होने वाला है क्योंकि real world API है, इसमें API के साथ कैसे work करना है कैसे आप awesome user interface create कर सकते हो, सब कुछ आज हम सिर्फ इस एक वीडियो में देखेंगे आपको इन सारे project में सबसे best project कौन सा लागा, नीचे comment करके जरूर बाताना वीडियो को एन तक जरूर देखेंगे, आपको बहुत कुछ सिकने मिलने वाला, आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला and the best part source code बिल्कुल free है तो आपको बिल्कुल tension नी लेना है अब हम बिना किसी देर के अपने वीडियो को continue करते है अब हमें देखना है कि what is the history of react जैसे यह बहुत ही ज़्याद इंपोर्टेंट आप देख सकते हूँ सबसे पहले 2010 में the first sign of react 2010 में क्या हूँ आप Facebook ने PHP के stack में उन्होंने एक new concept को इंट्रेडूस किया like in 2011 and early prototype of react and guys 2011 ही वह साल था जब Facebook के एक developers Jordan Walk को यह realize हुआ कि we need something big something big मतलब user जब भी website के साथ इंट्रेट करता तो कुछ ऐसा हो जिससे user जल्दी ना जाये उस website के साथ चिपक के बैठे रहे like we have our Instagram ठीक है तो आप देख सकते हूँ Jordan Walk ही वह software engineer थे जन्होंने react को create के and react का जो पहला version create किया था उसका नाम इन्होंने रखा था Facts.js आप देख सकते हूँ यहाँ पे Facts.js ठीक है and उसको उन्होंने implement किया था search feed में Facebook पे then later on उसको उन्होंने हमारा जो new speed है वहाँ पे जो infinite scroll वाला जो effect है आज के टाइम में Facebook से ज्यादा लोग Instagram पे चिपके रहते and उसका best part यह है क्योंकि वह बहुत ज्यादा simple जिसमें ज्यादा कुछ ads आते नहीं है and मैं अगर आपको अपना दिखा हूँ यहाँ पे मैं चलता आप देख सकते हूँ guys थापा technical Instagram जरूँ फालो कर लिजेगा यहाँ पे guys आप notice करने यह जो scroll बार आपको दिख रहा है ठीक है मैं अगर एकदम bottom पे जाता हूँ यह कभी bottom पे जाएगे नहीं यह automatic उपर आ जाएगे थांसे देखो और आपने देखा गाइस यह automatic उपर आ जाता है क्योंकि जब तक मेरे content खतम नहीं हो जाते गाइस यह scroll खतम नहीं होने वाला जैसे नीच आओंगा वापस उपर आ जाएगा इससे होगा यह कि user website के साथ चिपका रहेगा ओ माई गॉड और क्या हो सकता है और मालब इस तरीके से user चिपक के बैठा रहेगा क्योंकि हम उसको खतम होने ही नहीं देंगे Instagram कभी content को खतम होने ही नहीं देंगे तो फिर भी मेरा profile अपना profile कौन नहीं देखेगा दूसरे का ही देखेंगे रहे तो data कभी खतम नहीं होता तो guys यह react के करण possible हुआ infinite scroll and बहुत सारे awesome चीज़े ठीक है and सबसे ज़्यादा तहल का तब माचा दुनिया के नजरों में जब 2013 ठीक एक साल बाद उन्होंने इसको guys publicly release कर दे इसका मतलब यह कि now facebook publicly open source open source react just in May 2013 2013 में facebook ने react just open source कर दिया and उसके बाद guys आपको मालूम है तहल का मज गया and आज के टाइम में guys react just is one of the most most valuable and most used front end library ठीक है framework को भी इसने टकर दे चुक है like we have angular view self so this is it guys history इतना ही था and later on तापको मालूम है guys अगर यह इतना famous नहीं हुआ तो तुम इसको पर वीडियो नहीं बनाता आप वीडियो नहीं देख रहे होते यह आज के टाइम में one of the best front end library जो आपको आना ही चीए तो guys अब हम समझते what is react just and उसको समझने के लिए सबसे best place रहेगा react जैसका अपना खुद का official website तो अगर आपसे कोई पूछे what is react आपको सी दो इसके definition देने and that's it बात खतम and वो जो दो definition होगा सबसे पहला that is react is a javascript library for building for creating awesome website awesome user interface तो यह जो definition है it is more than enough इतना आपको समझने react framework नहीं है यह javascript की एक library है library मालब now there is no more dependency की हाँ यह यह घर का ढांचा ऐसा है तो ऐसा ही चाहिए मुझे नहीं वाई library मतलब जैसे jQuery जब आपको मनों कि jQuery के तुरू मुझे अगर कुछ call करना तो आप उसको यूज कर सकते है same react भी एक library है but it is more than jQuery right jQuery से बहुत ही बड़ा है बहुत ही ज़्यादा advance है बहुत ही कुछ हम इसमे मिलने वाला है तो react की मदद से आप awesome website awesome user interface create कर सकते हो and we all know what is the difference between user interface and then user experience ठीक है जब भी आप internet open करते हो and जब भी आप www.xyz.com कुछ भी लिखते हो तो एक website आपके सामने open हो जाता है like यहाँ पर हमने लिखा reactjs.org तो यह एक मेरे के सामने website आचुका इस website में क्या है सिर्फ यह website नहीं बाकी की website में क्या होगा आपका एक content ठीक है simple जो HTML में हम लिखते है then guys आपके कुछ buttons आपके उसमें कुछ images होंगे कुछ उसमें gips होंगे कुछ code editor जैसे यहाँ पी दिखाई दे रहा है वो ही होगा उससे ज्यादा कुछ होगा नहीं होगा तो यह सब कुछ आपको ज design UI developer बोलते हैं वो लोग react का quote नहीं लिखते Photoshop Adobe XD Figma के थुरू बना देते हैं and then हमें उसको react के थुरू यह सब हम अब create कर सकते हैं जो पहले हम HTML CSS से करते थे वो अब मैं react के थू प्योर react के थूरू यह सब कुछ कर सकता हूं तो I hope आपको पाता चलिए होगा कि जो भी website आपक react के थूरू create कर सकते हो user interface मतलब यह जो कुछ आपको दिखाई दे रहा है and second definition जो बहुत ही जादी important है and that is react is all about your component react is all about your component बस that's it what is component चोटी चोटी चीज़ों को मिला के एक group बनाना that is your component what is component how to deal with component how to create component what is next state component यह सब कुछ अगर आपको पता चलिया you will be the next master of react just में लिखकी दे इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखेगा and you will be one of the master of react just later on तो वो आप कितनी hard work करते हो आप कितना practice करते हो इस पर depend करेगा क्योंकि अभी मैं जितने भी आपको समझाओंगा आपको समझागा आपको बहुत मजा भी आ रहा होगा but after one month two month आप बूल जाओगे यार क्या आपको बताऊंगा कि कैसे same piece of code जो आप बार बार रिपीट कर रहे हो उसको सिर्फ एक line से आप complete कर सकती हो आप बहुत क्लिए लिए देख सकतो यहां पर we have a components यह देखो declarative एक heading है and then we have कुछ paragraph and then again यहां पर एक paragraph है same चीज same style यहां पर repeat हो रहा है component आपका एक heading है यह आपका एक paragraph है यह आपका एक heading है यह आपका एक paragraph है तो एक बार अगर मैंने एक heading एक paragraph बना लिया और इसको एक deep के अंदर मैंने रख दी I hope आपको at least HTML आ रहा है मैं जो कुछ भी बोल रहा हूं like what is deep tag heading tag paragraph tag image tag ठीक है तो once आपने यह एक deep बना लिया ठीक है यह वाला जो भी portion है इतना तो आप खुद देखो न यह एंड यह कुछ change है कुछ change नहीं खाली एक चीज़ चेंज हो रहा है that is content content हम कुछ भी लिख सकते है सिर्फ content चेंज हो रहा है बाकि इसका style इसका जो user interface अब आपको पाता चल गए this is your user interface जो एक user को जो दिखाई दे रहा है सब कुछ same है खाली content चेंज हो रहा है लेकिन अगर हम मैं html ncss के थुरू करता मुझे इनको बार बार रिपीट करना पड़ता बट रियक्ट में रिपीट नहीं करना रियक्ट में बस एक बार आपने यह एक डिप बना लिया न यह दो ऑटोमेटिक हो जाएगा और आप सोच रहेंगे वह यहां पने लिए यहां पको यह बना लिया ल्या ठीक है यह पूरा का पूरा ज्यों दे का पा रहे लिए सेम होई है आप देख रहे हो एक अगर आपने बना लिया यहां थो बाकि सब नीचे वो ही सेम चीज रिपीट हो रहा है, खाली चेंज हो रहा है, खाली चेंज हो रहा है, यहाँ पर एक component using external, यहाँ पर खाली an application लिखा, बाकि इसका जो style है, इसका जो font है, बाकि जो look है, जो feel है, जो user interface है, सब कुछ सेम है, तो यहाँ पर do not repeat yourself का फंडा आएगा, components का फंडा आएगा, जो की react का main center of pointer components, उसके थूरू हम सिर्फ एक code लिखेंगे, हमारा सारा काम हो जाएगा, so this is it guys, and I hope आपको पाता चल गया, what is react, and throughout this video आपको और एकदम अच्छे से practically पाता चल जाएगा, कि what is component, react क्या है, सब कुछ आपको पाता चल जाएगा, and दूसरा, क्यों हम react use करेंगे, बोलने सागा, इसका advantage, facebook ने create क्या, इसको जब open source कर दे, now आप github पे चेक कर सकते हो, कितने fox, कितने likes हैं, so this is it guys, अब हम बीना किसी देरी के अपने वेबसाइट पे चलते है, and that is thapatechnical.com, क्योंकि मैंने इसमें सब कुछ already लिख चुका है, all right guys, अब हम बीना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बाता ना चाहांगा, already अपने awesome वेबसेट thapatechnical पे, मैंने आज की दिन हम क्या क्या करने वाले, and विल्कुल source को रिख दम फिर में सब अट कर चुका हूँ, guys, तो हम इसी को follow करेंगे, and step by step समझेंगे कि क्या है, क्या नहीं है, ठीक है, तो आप बहुत क्लियली देख सकते हो, इस आज का बड़ियो इसले भी important है, क्योंकि हम React का latest version, that is 17.0.2, हम इस पर work करने वाले, तो इसको install करने से पहले, इस पर work करने से पहले, हमें क्या-क्या pre-requisite है, उसको सामझना बहुत जरूवी, तो हम बहुत क्लियली देख सकते है, यहां पर लिखा कि install the recommended version of node, तो मैंने अल्रड़ी यहां पर प्रवाइड कर रहा है, आपको खाली इस पर क्लिक करना है, अगर आप Mac यूजर हो या Linux यूजर हो या मेरी तरह Windows हो, तो सभी के लिए यह एविलेबल है, लेटेस फ्यूचर पर नहीं हम जाएंगे recommended for most users, आपको इसको डाउनलोड कर देना है, आप देख सकते हैं यह 29.2 MB का है, यह जब डाउनलोड हो जाता है आप सिंपली इसको इंस्टॉल कीजिएगा, जब आप इंस्टॉल कर लेते हो, आपको जस्ट मेक्सियर करना है कि आपके सिस्टम पर इंस्टॉल हो गया, एंड तो मेक्सियर कि इंस्टॉल हुआ यह नहीं, वी निट टाइप नोड हाइफन भी अल्रडी यहां सब कुछ है, हम क्या करेंगे, अगर आपके पास BS Code Editor नहीं है, तो आप CND उपन कर सकती हो, एल्स, we gonna use BS Code Editor, ठीक है, कहीं पे भी आप BS Code Editor ओपन कीजिए, खाली, Ctrl and then Back Tick आपको प्रेस करना है, तो आपको इस तरह की से आपका टर्मिनल दिखाई देता है, यहां पे आपको क्या लिखना है, नोड, सिम्बल यहां पे मैं चलता हूँ, इस तरह की से आपको लिख देना है, नोड, हाइफन, एंदन वी, बिसिकली नोड का वर्जन चेक कर रहे है, अगर आपका वर्जन 10 से उपर है, या अगर आपको इस तरह की से वर्जन दिखाई देता है, इट मेंस कि गाइस नोड प्रॉपल इंस्टॉल हो गिया है, अब हम इसमें अपना रियाक्ट अप्लिकेशन के इस्टॉल कर सकते हैं, और आपसम विपसाइट हम क्रेट कर सकते हैं, तो सेम Жाँु चीज में यहाँ पर पर करके दिखाँ देता हूं, जोम कर देता हूं थोई दिर्फिय के लिए, यहाँ पर सिंपलिक देता हूं, node-v, आप देख सेतो, अगर VS Code Editor नहीं है, अगर आप Sublime में उग्जर्ण करना चाहते हो, simply framework नहीं है यह एक library है ठीक है चलो यह मेरा part complete हो चुक है और गैसना fourth बोलता है how to install react मैंने अल्रडी command यहाँ पर अल्रडी सब कुछ लिख के राखा हुआ है पहले हम use कर देते node package manager npm जो की global install कर देता था but now guys उससे भी बहुत better option हमारे पास है that is npx यह node package manager का एक अंस ठीक है जहाँ पर simply npx क्या गरता ठीक है आपको run करना है आपको test करना है सिर्फ आप npx लिखे आपका वो environment create करके देतेगा यह globally कुछ ही नहीं होना है सिर्फ एक project का यह अपना काम करके दे देगा ठीक है तो हम क्या गरती इसको हमें type करना है ना उससे पहले अब कौनसा code editor हम यूज करें ठीक है मैं guys recommend करना चाहूँगा for this project VS code editor simply आप देख सकते हो मैंना already इसको पर video upload कर चुक हूँ simply VS code editor पर जाना है and don't worry उसका जो link है ठीक है कैसे आप install कर सकते हो आपको बाता दूँगा यहां पर देखे डाउनलोड है यहां पर आप देख सकते हो download for Windows नहीं तो आप Mac या Linux simply download करना है इस तरह किसे आप आ जाओगे simple है ठीक है एकदम basic है यह and then आप क्या करना guys आपको control and then back tick प्रेस करना है ठीक है आप देख सकते हो guys आप कोई भी फोल्डर ओपन कीज़े आपको क्या करना आपको क्या करना guys आप लिख दीजिए mkdir make डिरेक्टर तोच आउट जोम कर देता आप लोगों के लिए हम एक फोल्डर क्रेट करेंगे यहां पर सो मैं लिख देता हूं इस तरह किसे guys मैं simply guys यहां पर इस तरह किसे लिख देता हूं complete आइफन रियाक्ट हाइफन जाओंगा you know 2021 complete react in 2021 this is it तो अब मैं अगर दिर करता हूं आप देख सकते हो क्यास मेरे पास बनके राइडी हो चुका है complete अंडेस्कोर react अंडेस्कोर 2021 अब भी जस्ट आपके सामने में एक new folder create कर ली है अब इस folder के अंदर हम अपना react का application create करेंगे ठीक है एंडों कैसे create करना है उसके लिए we need to write npx create react app and then आपका app का नाम आप कुछ भी लिख सकते हो तो कैसे npx create-react and then app and then यहां पर आपना app का नाम हम लिखते हैं और react ठीक है मैं लिख देता हूं ठापा react ठापा app कुछ भी लिख सकते हो आप अपना नाम लिखिए react आपका नाम then app बस enter हीट कर दीजे तो guys now it's totally depend on your system की आपका system का जो आप कैसे क्यों प्रोसेसर या आपका जो cpu कितना speed है कितना fast है उसके basis पे else पांच मिनिट भी लग सकता है दस मिनिट भी एक मिनिट भी और गैस तो आप देख सकते हो कि यह एकदम प्रॉपरल इंस्टॉल हो चुका है ठीक है इस तरह किसे आपको कुछ दिखाई देता है यह आल्री हमें बता रहे कि आप क्या कर सकते हो सेम कोड मैंने यहां पे लिखा कि once आपका इंस्टॉल हो जाता है दैन आपको अपना जो एप है जो भी आपने क्रेट के उसके अंदर आपको आना होगा with the help of cd ठीक है यहां पे इन्होंने बता हो है कि cd अब भी जस्ट मैंने जो क्रेट किया था फोल्डर के अंदर जाने से पहल मैं आपको बताना चाहूंगा अब भी जस्ट हमने यह जो भी एप लिखा है वो अल्रेड़ी यहां पे क्रेट हो जो आप देख सकते हो मैं क्या करना चाहूंगा मैं सिर्फ इसको ओपन करना चाहूंगा ठीक है बाकी दोस्टे मुझे अब हमने सिर्फ हमने जो एप क्रेट किया तक है उसको मैंने ओपन कर लिया बाइडिफॉल्ट जो है लेकिन मुझे यहां पे इसको रन करना है ना तो cd मैं आपको दिखाता हो देखो आपको लिखना पड़ेगर dir तो हमें मिल रहा है कि react थापा एप एक है करके तो इस तर बहुत आर अर्मोस्स से मियान में कुछ और एक्स्टा फंक्शनालिटी मिलती है अगें शॉटकॉट की तरह है लाइक वी हब आर एंप एक्स तो यान अन देन स्टार्ट आपको लिख देना है बेचे में स्पेस देना है एंड इस इस इड दिमोमेंट आप यह करते हो हटा देता हूं इसकी मुझे नीड है एंड यह जो पोर्शन इसको भी में हटा देता हूं ठीक है अब देख सेकते हूं कि हमारा रियक्ट के अप्लिकेशन फाइनली रन हो चुक है बहुत आस्साम है ठीक है एंड इस इतना ही था इसका तो अभी मैं अगर तो इसको कम जू अब देख सेकते हूं यहां पर नोट मॉडिल्स इससे यह पाता चलता है कि हमारे इस प्रोजेक्ट में हमने कौन-कौन से डिपेंडेंसी को एड कर रही है अब देख सेकते हूं रियक्ट का लेटेस्ट वर्जन 17.0.2 आप अगर फ्यूचर में देख रहे हो एंड इन केस क एक आपको देखेर है रन होते वगे जो आइकन जो रोटेट कर कहां से दिखर है वो ठीक है सबसे जादे इनपोर्टेट होता आपका सोर्स फोल्डर भी पॉल्डर को 90% किस में हम तज भी नहीं करेंगे कुछ सीजें जो बस इन्क्लीute करेंगे बाकी कुछ नहीं गरेंग dec and then we have our source folder, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, source folder पे, simply वी देखो, index.js, यह बहुत जाद इंपोर्टेंट है, यह जो कुछ भी आपको दिखते हैं, इसको आप हटा दो, इस तरह के से, as it is पड़ा हुआ है, and then we have our index.css, .css आपको मालू में क्या होता है, app.js, and बहुत जाद इंपोर्टेंट, अभी थोज़ दिर में बात आता हूँ, and then app.css, .css मलब आपका normal css file, .js मलब आपका javascript का file, and .js मलब भी आपका react का file होता है, यह आप है, and public पे जाके index.html, क्योंकि अगर आपने website कभी भी create का, .html ही है, वो page जिसको हम host करते हैं, जो run करता है, and internet की दुनिया बस ही, आपका .html की उपर ही है, ठीक है, and this is it इतना ही था, यह index.html यहाँ पर पढ़ आप है, अब सबसे जाद इंपोर्टेंट है, कि यह मुझे दिख कैसे रहा, and हमारा react project run कैसे हो रहा है, ध्यान से दिखेगा, सबसे बेले कि ओधा guys, we have our app.js, app.js पर हमने जो कुछ भी लिखा रहा हमारा जो application है, इस पर हमने जो कुछ भी लिखा, वो basically आपको यहाँ पर दिख रहा है, like यह जो icon है, एक refresh हो जाता है, ठीक है, this is it, यह आपका logo, यह आपका जोबी and save to reload, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, and then बाकी यह anchor tag, आपका यह जो learn react आपको दिखाई रहा है, ठीक है, तो इतना तो पता चल गए, कि app.js के अंदर जो कुछ भी है, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन app.js में ऐसा क्या था, जिसके तुर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसका तो हमने कुछ किया ही, यह नहीं, यह .html का फाईल है, सिध्धी बात है कि नी, तो मैं आपको बता था, तो ध्यान से देखें एक दमा, जब हम इस सिरगे से यहाँ पर काम कर रहें, app.js पर हमने अल्लेडी समझा था, react is all about your component, तो बेसिकली यह एक component है, सिर्फ एक component जो बस हमें दिखाई दे रहा, कुछ नहीं कार रहा, यह component जो सिफ दिखाने का काम कर रहा है, .js है, उसको मैंने यहाँ पर किया import, अभी हम थोजी देर में देखेंगे, जब हम अपना पहला component क्रेट करेंगे, लेकिन हलका बाता रहा हूँ, यहाँ पर हमने उसको किया import, इस component को मुझे चाहिए था, दुनिया को दिखाने के लिए, इन दी form of website, तो मुझे index.js में मैंने इसको get किया, और जो हम get करते हों करते हों इस the help of import, जो कि myscript 2015 का ही एक पार्ट था, simple ही है, रियाक्ट का कुछ लेना देना नहीं है इसमें, ठीक है, लेकिन हमें इस्तिर किसे इसको get करना था, उस app वाले page को, उस app वाले component को, and then आपको react-dome.render लिखना है, basically यह देखो, यह by default दो ऐसे package जो हमें react, जब हम install करते हो, automatic मिल जाता, ठीक है, तो react-dome.render मलब दिखाओ, ठीक है, तो react-dome.render मलब दिखाओ, एप component को, लेकिन अभी भी एक चीज है कि, वो हमें .html में ही चाहिए, तो उसके लिए क्या कर रहा है, यहाँ पर देखो, यह हमने अल्डेडी जावस्कृट में समझा है, आप टॉप पर देख सकते हो, js in 16 hours जरू चेकाओट कीजिएगा, document.get element by id, मुझे कहीने कहीं से root मिल रहा है, and root मिल रहा है, इसका मालब कि कोई ना कोई एक ऐसा element है, जहाँ पर हमने id equal to root लिखा, जिसको मैंने यहाँ पर pass out कर दिया, तो यह जो मेरा app component है, वो कोई ना कोई एक page होगा, .html का, वहाँ पर एक div होगा, जिसकी id होगी, root मैंने उसको pass कर दिया, finally, एप हमारा जो भी है, वो मेरे index.js पर आया, वहाँ पर मैंने उसको get की, मैंने कहा, render कर दो, दिखाओ basically, and कहा दिखाना है, यह वाला जो root element है, वहाँ पर, यह अब root element कहा होगा, वो होगा मेरे public folder के अंदर, index.html में, यहाँ पर आप देख सकते हो, and यहाँ पर आप देखोगे guys, we have a div, जिसकी id है root, this is it, simple, तो यह है आपका actual.html file, जो यहाँ पर render हो रहा है, and यहाँ पर जो भी data आ रहा हो guys, आपके source folder के अंदर, जो app है, app के तुरू, then index, and then index के तुरू, आपका index.html में आ रहा है, तो इस तरीके से guys, आपका यह react work कर रहा होता है, and अगर यह root नहीं लिखता, तो guys से run करेगा ही नहीं, that's why मैंने बोला कि, इन सब को हमें छेड़ना ही नहीं ठीक है, तो इसको मैं हटा देता हूँ, इसको भी मैं हटा दे रहा हूँ, and मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको भी मैं हटा देता हूँ, चलो आप एक दम पॉपट दिख रहा है, neat and clean, इसको मैं हटा देता हूँ, app.js हमने देख ली, index.js हमने देख लिया, आपको at least पाता चला है, यह कैसे रन कर रहा हूँ, now जब फोल्ड इस्ट्रेक्चर हमने समझ लिया, we need to delete, यह completely remove the boiler plate, इसका मालब भी हो तब जो by default हमें में में इतने सारी चीज़े हम क्या करेंगे, तो guys आपको क्या करना है, index.js को as it is रखो, यह जो index.css है, and then यह जो app.test इसको delete कर दो, app.css जो है इसको भी delete कर दो, हमें नहीं चाहिए, ठीक है यह जो है इसको भी हटा दो, and then यह जो part logo.sbz इसको भी हब हटा दो, ठीक है मैंने दोनों हटा दिया, अब as it is रखते हैं बाकी चलो ठीक है, setup इसको भी हटा दो, इसको भी मैंने हटा दिया, चलो ठीक है, source के अंदर सिर्फ दोई चीज़ है, यहाँ पर यह जो logo दिखता है, then यह जो logo लिखता है, इसके हमें कोई need नहीं है, इसको मैं हटा दिया, और fab icon जो है, चलो भी रहने दो, तो अब आप देख सकते हो, पब्लिक के अंदर से भी इतना ही रहे गया है, source के अंदर से भी इतना ही चीज़ है, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, index, we have our app में, एक बार देखना चाहूँगा, कुछ मिल रहा है, अब देख सकते हो, no such file इस सिर्गे से, after our first component, तो guys, react 17 में नया क्या आया है, वो हम जब हमारा पहला component करेट करेंगे, उसके बात देखेंगे, लेकिन अभी सबसे पहले हमें यह देखना है, कि VS Code Editor जब हम यूज़ कर रहे, तो हमारे live को इसे करने के लिए, there are some extensions, जो हम इंस्टॉल करना है, तो मैं आपको बाता तो देखो, अभी यह जो एप है, इसको asatis रहने दो, index.js को मनलब छेड़ना भी मत asatis रहने दो, app.js को मैं क्या करता होगा, इसको मैं completely हटा रहा हूँ, अभी फिलाल के लिए मैं asatis इसको छोड़ देता हूँ, मैंने app.js को completely remove कर दिया, डिलेट कर दिया, उसके लिए जो भी कंटेंट था, तो कुछ extension है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो, यह icon को आप क्लिक करो, और मैंने अल्री यहाँ पर लोगों को बाता रहा हूँ, that is VS Code, JavaScript, ES6, Snippet, पॉपी करना, यहाँ पर इसे एंटर हीट कर देना, टॉप पर आप देख सकते हो, simply आपको install करना है, मैंने अल्री इंस्टॉल कर रहा है, that's why, install दिखा रहा है, उसके बाद, react के साथ, work करने के लिए, we need to have this, ES7, react, redux, graph, क्यूवल, यह जो भी इसको copy करो, यहाँ पर आके again paste कर दो, enter हीट कर देना, इसको भी मैंने अल्री इंस्टॉल कर चुका है, आप भी जरू इंस्टॉल कीज़े, यह दो extension अगर आप install कर ले तो, लाइब बहुत इजी हो जाएगी, ठीक है, एंड मैं आपको बाता था, एक और extension है, जो आपके लाइब को और इजी करेगा, लेकिन हो थोड़ी देर बाद, और गैस, आफाइनली, वी हब आप आप हेलो वर्ल्ड इंस्टॉल कीज़े, उसका फाइदा में आपको बाता आता हूँ, लेकिन उससे पहले देखो, वाट वी नीड तो राइट, इसको पॉसिबल हुआ हो गाइस, because अप ये वाला एक्स्टेंशन, ठीक है, मैं अगेन आपको दिखाता हूँ, रियाक्ट अरो फंक्शन, कम्पोनेंट विट एक्स्पोर्ट एंड एट सिट, हम फंक्शनल कम्पोनेंट देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हूँ, return, and here we have our D, यहाँ पर मैं गाइस, मैं simply लिख देता हूँ, इस तरके से simply, welcome to थापाट technical channel, ठीक है, आप इस तरके से को बहुत इज़ली लिख सकते हूँ, अब इसको as it is में रखूँँगा, and यहाँ पर अगर मैं लेके चलता हूँ गाइस, मुझे यह एक error दिखाई दे रहा है, इसको मैं एकदम ठीक करता हूँ, इसके लिए मुझे चलना पड़ेगा, index.js के अंदर, यहाँ पर जो फाल्तु की चीज़ आपको दिख रही है, index.js के अंदर, वेलकम तु थापा टेक्निकल चैनल, सो गाइस, कैसा लगा आपको, हमने हमारा पहला एप्लिकेशन रण कले, रियक्ट में, वेलकम तु थापा टेक्निकल चैनल, मैं आपको कहा था, हेलो वर्ल्ट, वो बहुत इजली कर सकती हो, यहाँ पर सिंपली आप इस से लिख दो ना, हेलो वर्ल्ट, क्या जा रहा है, कंट्रोल आप सेप करता, आप देख सकते हो, हेलो वर्ल्ट, ठीक है, तो यह था हमारा पहला एप्लिकेशन, हेलो वर्ल्ट, अब हमें यह समझना जरूरी है, कि यह जो कुछ भी मैंने लिखा, यह क्या लिखा मैंने, ठीक है, तो उसके लिए गाइस हम नीचे चलते है, ना, हमारा जो बारवा पॉइंट है, वो है, आवर फर्स्ट कंपोनेंट इन रियाइक जैस, हमने समझा है, इन रियाइक जैस, एवरिधिंग इस कंपोनेंट, वांस आपको पता चल गया, कि कंपोनेंट कैसे वर्क करता है, उसके कुछ बेसिक रूल से है, वो अगर आपको पता चल गया, आपकी लाइब बहुत ज़्याद एजी हो जाएगी, ठीक है, एड कंपोनेंट जब भी आप create करोगे, एड ही त्री ठींग्स आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहला, इंपोर्ट रियाक्ट फॉर्म रियक्ट, थीक है तो आप देख सकते हूं, यहापर नियापर रियाक्ट फॉर्म रियाक्ट, तो यह जो react का जो यह package है guys यह by default मैंने आपको का दी moment हम जब वो npx create react app and then app का नाम लिख की जब हमारा application install करते हैं तो उसके साथ हमें मिलता है यह react का package भी ठीक है इसको हमें import करना पड़ता है ताकि कल के दिन हम यह जो आपको html जैसा जो दिखाई देर है जिसको हम समझेंगे लेटर ओन जिसको हम बोलते jsx उसको हम लिख सकते है with the help of react ठीक है यह आपको बहुत important है तो यह होना ही जिए पहला आपका यह rule है दूसरा rule बोलता है any one functional component जब आपने आपका पहला काम complete कर लिया यह आपका पहला काम होगा कि react को आपको import करवाना था दूसरा यह कि आपके react application के अंदर आपके component के अंदर एक ना एक functional component होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है without functional component आप क्या दिखाओगे आप क्या सो करोगे that's why यह जो portion आपको दिखता है यह होता है आपका functional component मैं वापस दिखाता हूँ अगर वह आपको संजविल नहीं आ रहा होगा तो आपने obviously इस तरी के से functim function function का नाम यहाँ पे app and then यह तो आपने जरूर देखाओगा क्यूँकि ACMA script 2015 से पहले हम normal function इस तरी के से लिखते थे right arrow function जो देखते है अभी थूरी देर में देखेंगे लेकिन at least पहला यह दूसरा यह ठीक है and now तिसरा जो सबसे जाद इंपोर्टेंट हो यह and आपका यह जो functional component है it should always return JSX मादलब हमेज सा JSX को return करना बहुत ज़्यादा जलूरी है उसका क्या मदलब बताए देखो इसके अंदर में चलता हूँ फिलाल अगर में कुछ भी नहीं लिखता हूँ control है save करता हूँ आप देखोगे यहाँ पे मुझे guys कुछ नहीं आ रहा मुझे basically error आ जाना चाहिए और राट सी nothing was written from render कुछ हम return नहीं करवा रहे तो वो return करना जरूरी है and we need to write return हाँ अगर आप return नहीं भी लिखे अगर simply h1 लिखते हो and इसरी के से hello world लिख चिपका दे तो यहाँ पे control है save करता हूँ मैं ठीक है यहाँ पे मैं again इसको refresh करूँगा हाला कि करने की need नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी मुझे error रहा है nothing was written from render इसका मादलब यह तो इसका simple simple मादलब यह कि we need to return something from our functional component ठीक है मैं यहाँ पे चलता हूँ इसरी के से return control है save this is it इतना लिखना है and then export तो आपको मालूम है हम export इसले कर रहे ताकि index.js पे मैं उसको import कर सकूँ यहाँ पे आप देख सकते हो and then later on में उसको dot html वाला जो मेरा public folder के इंदर जो index.html है वहाँ पे मैं उसको pass कर सकू and यहाँ पी स्थरी किसे हम component call कर दी अभी आपको पाता चल जाएगा जब हम nested component देखेंगे ठीक है तो control है save control है save and boom guys मुझे hello world मिल गया so this is the actual way जिसके through आप अपना component क्रेट कर सकते हो and this is it इतना अगर आपको पाता चल गया react is all about your component only and that's it ठीक है आपका जो पहला order था वो complete हो चुका है हमें पाता चल गया कि component हम कैसे क्रेट कर सकते है and basic three rules में आपको बाता दिया ठीक है लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना कि guys react 17 आच चुका है latest version 17 आच चुका है तो वहाँ पर कुछ चीज़े है जिसके अब हमें need नहीं परती हो हम थोड़ा आगे देहेंगे now 13 बोलता after react 17.0 version now no need to write import react from react this is it मैं यही आपको बताना चाहरा था कि 17 से पहले ठीक है यह mandatory था import react from react but now guys अब हमें इसकी लिखनी की need ही नहीं है मैं comment out कर देता हूँ यहाँ पर मैं चलता हूँ refresh करता हूँ आप देख सकते होगा इस मुझे फिर भी hello world आ रहा है मैं आपको लिखकी देता हूँ अगर आप package.json file पे चलते हो अगर आपका version 17 से कम है 16.something कुछ भी है तो अगर आप import react from react नहीं लिखते हो तो guys आपका यह application crash कर जाता था क्योंकि हमें यह JSX है HTML जैसा देखने वाला उसको लिखने के लिए we need to import react but after 17 का जो version है हमें इसकी कोई need नहीं परती I mean react लिखने की need नहीं परती तो आप लिखो ना लिखो it doesn't matter but बस एक update मैंने आपको दे दिया कि आप हमें यह लिखने की need नहीं परती directly आपका functional component and then export कर दो जो की हमारा ECMAScript का ही एक part था this is it ठीक है यह हम भार की दुनिया को दिखा रहे की हाँ इस तरीके से मैं अपना application क्रेट कर रहा हूँ but in reality under the hood react को कैसे work करता है ठीक है react को कैसे देख रहा हुता है how react is actually look यह जो मैंने लिखा है गाईस वो कुछ और तरीके से हम लिखते थे उसको इस तरीके से जाता हूँ मैं guys fat arrow function यूज करने वाला हूँ so const ठीक है already fat arrow function मैंने आप देख सकते हूँ जरू check out कीजएगा then आपका function का नाम आएगा that is your app equal to आपको guys parenthesis fat arrow and then आपका यह parenthesis ठीक है इतना आपको लिखना है then यह जो return keyword है वो आपको as it is यहाँ पर लिखना है यह अभी तक जो मैंने लिखा है यह तो basic है हमारा JavaScript का ही एक part है now यह जो h1 है इसको render actual में कैसे हो रहा होता है we have react react.now we need to write a create element क्योंकि मुझे एक new element create करना है h1 का आपको parenthesis सबसे पहले उस element का नाम that is my h1 then we need to pass props जो अभी तक हमने देखाने है तो आपको बिल्कुँ ध्यानी देना आगे थोड़ी देर में देखेंगे and then यहाँ पर आपको उसकी value pass कर देनी है value जो भी हमने लिखा हो तो इसको hello world copy करता हूँ and then paste कर देता हूँ अब एक चीज़ आप notice करना है कि यह जो part यह run नहीं करेगा क्योंकि मैंने import react नहीं किया control has save करता हूँ and दो component का नाम हम save नहीं रख सकते यह भी बहुत important interview में पूछ सकते है तो इसको मैं comment कर देता हूँ मैं यहाँ पर चलता हूँ आप देख सकते हो react is not defined this is it guys जैसे मैंने आपको बता कि जो version 17 है था आप यह नहीं लिखते हो तो भी चलता है लेकिन अभी भी कही न कहीं अगर आप पूराना जो old approach react का अगर आपको इस तरीके से अपना काम करना होता रहता जहाँ पर आपको react.use करना पड़ता तो उस जगे पर guys आपको यह लगेगा ही लगेगा चाहे आप version 17 उसकरो या कुछ भी उसकरो doesn't matter आपको देखो hello world आगे so guys I hope at least आपको पता चलिए कि react इसको किस तरीके से देख रहा होता है हम तो कुछ इस तरीके से लिख रहा होता है and I really don't think guys कोई भी इस तरीके से लिखना पसंद करेगा मैं आप लोगों को बता दो अगर यहाँ पर एक और डीब होता suppose and believe me guys इस वीड़ो को end तक दीखे आपको बहुत कुछ सिकन यह मिलने वाला है वले ही आप एक experience हो या आपने अलड़ी काम किया फिर भी आपको बहुत कुछ नया इसमें मिलने वाला ठीक है यह I hope आपको नहीं पता था होगा यह import react वाला लेकिन इस तरीके से ठीक है यह जो deep है मैंने कितनी easily add कर दिया ठीक है लेकिन क्या हो मैं यहाँ पर कर सकता हो नहीं कर सकता यहाँ पर ध्यांचे देखना तो एक extra deep अगर मुझे यहाँ पर add करना पड़ता है उसके लिए इस देखो यह जो hello world वाला जो part दिख रहे है उसके बदले मुझे वापस यह पूरा का पूरा मुझे copy करना पड़ता है इस तरीके से ठीक है मैं copy कर रहा हूँ यहाँ पर यह जो hello world के बदले मैं इस तरीके से चिपका दे रहा हूँ this is it and यहाँ पर H1 के बदले आ जाएगा मेरा इस तरीके से deep तो control है save करता हूँ now बस this is it guys एक deep अगर add हो जाता तो guys आपका application कुछ ऐसा देख रहा होता है react मनलब कुछ इस तरीके से उसको मान रहा होता है तो यह कौन लिखेगा आप यह लिखना पसंद करोगे यह simple यह वाला तरीका यह वाला जो approach है हम इसको apply करेंगे कौन लिख के बैठेगा इतना ठीके लेकिन at least आपको पता चलिए यह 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 यहाँ पर चलता हूँ इसको अनकमेंट कर देता हूँ ठीक है यह जो portion है अब इसको मैं हटा देता हूँ एक काम करता हूँ रह नहीं देता हूँ अब मैं यहाँ पर चलूँगा तो भी मुझे hello world मिल रहा है ठीक है now what is jsx से बहुत ही जाद important है जैसे जैसे हम complete करते जाएंगे उसका एक project पर हम work करना start कर देंगे तो यह जो portion आपको दिखाई दे रहा है that is your div and then h1 and then div को हमने close किया तो यह दिखने में तो html ही है but in react हम इसको बोलते jsx and jsx बोलने का मतलब यह कि now अब हम हमारे html जैसे दिखने वाले part पे javascript को भ and all tag back वो सब लिखे but हम directly यहां पर जावस्क्रिप्ट उसकर सकते and this is your jsx javascript extension and then xml ठीक है तो अब इसके भी कुछ rules है and rules एक बार आपको पता चल गागा इस आपकी लाइब बहुत ही जो जाएगी सबसे पहले it always returned a single element इसका मालब भी आपने notice क्या होगा मैंने क्यों यहां प मुझे error आ रहा है and बता रहा है कि यह जो भी है adjacent jsx element must be wrapped in an enclosing tag समझे इसका मलब क्या है इसका मलब यही है कि मुझे कुछ ना कुछ ही जो paragraph हमने जो बाहार लिख दिया मुझे इसको किसी भी तरके से कोई भी एक main div है उसके अंदर मुझे इसको enclose करना पड़ेगा रखना प हो सकता है इधर आपका कोई भी main या article या section कोई भी आपका जो tag हो हो सकता है else आपका वो react fragment हो सकता है तो इनमी से कोई ना कोई एक tag आपको यहाँ पे use करना ही पड़ेगा as a main parent tag and उसके अंदर आप सब कुछ लिख सकते हो ठीकि अगर यही dip को मैं यहाँ पे close करने के बदले paragraph के नीचे close कर देता तो guys मुझे यहाँ पे awesome मिलेगा लेकिन वहीं guys इसको मैं वापस बाहर चिपका देता तो मुझे वापस error मिलेगा क्योंकि हम सिर्फ एक ही element को return कर सकते है using jsx तो यह पहला rule है and दूसरा rule guys यही है मैं जैसे आपको बता है इधर आपको div लिखना पड़े fragment देगा अब इसर कैसे react.fragment and again अब guys react.fragment क्या हम यूज कर सकते है अगर मैं import ना करू react को नहीं कर सकता है क्योंकि react is not defined this is it guys वले ही version 17 बोलता है कि आपको import लिखनी की need नहीं लेकिन कहीं नहीं अभी भी कुछ ऐसे चीज़ है जब हमें इसकी need पढ़ती है तो वो हमें import कर नहीं पढ़ता है लेकिन यह हम react.fragment क्यों लिखे जब इसका एक shortcut है syntactic sugar format and that's it खाली आपको opening tag and then closing tag उस कर देना it means यह अभी जो मैं आपको दिखा react.fragment का syntactic sugar format है shortcut basically and this is it अब आपको वो जो import react उसकी भी need नहीं है simply यह आपका main tag रहेगा उसके अंदर आपको जो लिखना है लिख दो पूरा का पूरा website का code copy and then paste कर दो ठीक है तो यह आपका दूसरा rule था JSX का दूसरा rule क्या class name in place of class simple हाँ अब ध्यां से दिखना यहां पर चलता हूँ class हम प already have class यह जो attribute यह already get कर चुका है basically class and then object हमने उपस पढ़ा है तो class यह already reserved react में तो हम सिप class use नहीं कर सकते है we need to write class name this is it आप example देख से तो हम पहले simply class लिख देते बट अब अगर आपको CSS apply करना है we need to write class name in place of class ठीक है यह तीसरा rule था आपका need to close all non closing tags in JSX ठीक है इसका मालत भी होत है देखो मैं अगर आप चलता हूं यहाँ पर image है आपने कभी notice किया था कि जब यह master में लिखते तो हम कभी भी image को close नहीं कर देते हमारा यह जो image tag है हम इसको कभी close नहीं कर देते है close से मेरा मदलब है इस से कभी किया है हमने नहीं किया है h1 देखो open close paragraph आप देख सकते है open close लेकिन हमने image को कभी close किया है नहीं किया है but guys jsx का rule है कि चाहें दुनिया का कोई भी tag हो अगर आपने इसको किया open आपको close कर नहीं है आप चाहो तो ऐसे close करो अगर इस तरीके से close नहीं करना चाहते तो यह जो last के forward slash दिखते है वो यहाँ पर चिपका दो that's it ठीक है इतना तो भी आपको करना ही पड़ेगा तभी आपका यह रन करेगा एल्स अगर आप इसको close नहीं करते तो guys हमें error आ रहा है यहाँ पर बहुत क्लियली बता रहा है expected corresponding jsx closing tag for image कैसा लगा आपको react सब कुछ आपको बोल देता ठीक है यहाँ पर close कर दो and I know guys आप मेंसे बहुत को एक problem अभी आ रही होगी that is जैसे मैं h1 लिखता तो मुझे बहुत सारे option आ रहा है यहाँ पर ठीक है आपको वो नहीं आने वाला ठीक है नहीं आता हो तो वह भी मैं आपको एक shortcut बताऊंगो तुछी दिर में लेकिन rules अभी समझना ज़री and the last rule is use camel case for attributes attributes क्या होता है जैसे यह मेर two words का वो एक combination होता है जैसे we have our class name जान से देखो class name का जो पहला letter है सी वह small है बड़ जो second word नेम उसका पहला letter capital हो रहा है सो यह जो format है किसी भी अपने text को लिखने का उसको हम बोलते है camel case convention जहां पर second word का first letter must be capital ठीक है तो इस तरह के से आपका यह camel case होना बहुत जरूरी है अगर मैं आपको दिखाऊं एक और इसका example जैसे अगर हम events करते थे ठीक है तो image पर अगर कोई भी click करें तो कुछ हो जाए ठीक है मैं यहाँ पर चलके suppose यह awesome पर तो ओन क्लिक लिखते थे ना बट यहाँ पर आपको on as it is है बट सीर मस्ट बी क्यापिटल और किस तरह के से तक है यहाँ पर पुछ भी फिर अलट वलट पास करा सकते तो यह जो portion है यह आपका camel case होना ची इस तरह के से आपको पाता चल गया component के rules के component के से create करना है what is gsx and gsx के rules के आपका slide बहुत ही ज़्यादे easy हो जाएगा ठीक है so this is it इतना मेरा part हो चुका नौ और to complete for react gsx very important मैंने जैसे आपको बता है कि आप obviously सोच रहोंगे मैं इस तरह के से image लिखता हो तो मुझे इतने सारे option आ रहे होंगे लेकिन आपको बिल्कुल option नहीं आ रहा होगा आपको खुछ से image and then close करो open करो कितनी बार तो गलती हो जाती कुछ ऐसा हो जाता है तो उसके लिखाए इस मेरे पास option है ठीक है एक trick है and that is कि आपको setting को open करना है open settings JSON file located on the top right corner and then यह जो code दिखते है इसको नहीं है ठीक है and then चिपका देना है कैसे मैं आपको बताता हो यह देखो यहाँ पर आप देख सकते हो settings ठीक है यहाँ पर control प्लस आप इस तरह किसे कॉमा भी क्लिक कर सकती हो जैसे आप इस पर आ जा तो टॉप पर देखे एकदम top right corner पर open setting JSON file इस पर क्लिक करना है and मैं आपक compute languages JavaScript JavaScript react यह जो code है इसको copy करना है and then यहाँ पर आके सरके से चिपका देना है ठीक है this is it इतने ही आपको करना है एक बार आपने चिपका दिया then guys आप अपने application को वापस एक बार rerun करना and आपका यह काम हो जाएगा अब आप देखोगे कि जब भी आप यहाँ पर चलके सरके से H लिखती हो तो आपको सारा option आने वाला and आपकी life बहुत easy हो जाएगी ठीक है so this is it यह था आपका JSX जो की दिखता HTML की तरह ही है बट यह आपका JSX है and एक और बहुत important चीज में यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा and that is कि अब इसके अंदर guys मैं इस तरीके से कालिब्र places के अंदर 3 plus 3 लिखा क्योंकि JSX का यही best part है दिखता है यह HTML की तरह है लेकिन अब मैं जावस्क्रिप्त कर सकता हूँ इसके कुछ rules से जो हमें follow करना है and आप directly देखो HTML में चलते-चलते मैंने 3 plus 3 कर दिया है ना है कितना awesome ठीक है तो इसको मैं हटा देता हूँ अब हम चलते हमारे यहां पर now what is a nested components यह बहुत important है यह जो portion अपने इसको हटा देता हूँ finally अब ध्यान से देखना अभी हमने जितना देखा सो देखा अब भी मैं as it is रखता हूँ image को भी मैं हटा देता हूँ अब nested component क्या होता है क्योंकि आपका जो यह application है वो multiple components से मिलके बनाता है react में जो भी कुछ होता है ठीक है तो में क्या करता हूँ यह मेरा एक component nested मनलब एक से ज्यादा component ठीक है तो guys now it's a task for you आप खुछ से component create करो तो मैं यहां पर चलता हूँ const में component create करो अपने नाम का my name ठीक है इस तरीके से मैं चलता हूँ and there is no such rule कि आपको इसका पहला लेटर capital लिखना है या small लिखना है but it's a better convention guys अगर आप capital लिखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा let's go with my name ठीक है मैं यहां पर चलता हूँ and this is it ठीक है इतना हो गया मैं यहां पर क्या करूंगा guys आपका पहला rule है कि आपको return keyword लिखना ही पड़ेगा because he need to return something and that is your jsx return मैं यहां पर लिख देता हूँ अब इस h1 and मैं यहां पर लिख देता हूँ अब बिनोद बहादूर and then थापा ठीक है control अब मैं यह चाहता हूँ कि मेरे यहां पर देखो आप एक धहन से देखना मुझे बिनोद बहादूर थापा नहीं दिखाई देगा क्योंकि मैं सिर्फ एप को run कर रहा हूँ क्योंकि मैं सिर्फ मेरे यह जो app component उसको run कर रहा हूँ अब देख सकते हूँ मैं पास भी सी बुसी कोई कर रहा हूँ क्लास बेस कंपोनेंट हम नहीं देखने वाले क्योंकि आउट्डेट हो चुका है अला कि फिर भी उस होता है बट दिस बेस्ट तो यह जो माइनेम है इसको कॉपी करना है ठीक मैं यहां पर चलना चाहूंगा इस जगे चलो एक काम करता है फिलाल के लिए मैं यहां पर चलत कैसा था यह था ना ओसम अब इसे कोई काईस में कितने भी बार चाहूं तो पेस पेस कर सकता हूं आप देखो मुझे बिनोत बाद उर्था पा रहा है तो यही बेस पार्टे रियक्ट का कि एक बार आपने कुछ भी बना लिया इन्दी फॉर्म अफ कंपोनेंट उसको आप कंपोनेंट के अंदर मैंने दुसरे कंपोनेंट को आपको दिखाए कि आप कैसे कॉल कर सकते हो से इतना ही नहीं आप चाहो तो इस माइनेम के अंदर इसको भी कॉल कर सकते हो से मोई एप आपको यहां पर उठा के चिपका देना था डैट सेट ठीक है मैं चाहूं को वापस copy करके यहां पर भी रख सकता हूं मुझे दो दो बाद बीनोत बाद उर्था पाने वाल तो कैस्ट यह आपका कहलाता है nested component और गैस अपमें इन सब को हटाना चाहूंगा अब हम finally ठीक है हमने बहुत basic समझ लिए रियक्ट का basic यही है आपका component आपका JSX nested component का ओता है and JSX के rules import export हमने अल्री यह देखिए चुका ठीक है ओल्राइट नाओ what is CSS in ReactJS वो सब देखने से पहले अब हम हमारा पहला प्रोजेक्ट स्टार्ट करते है and what is आप पहला प्रोजेक्ट देखिए गाइस and this is it आप देख सेखिए हमारा पहला प्रोजेक्ट होने जा रहा है and जैसे जैसे हम और बेसिक समझेंगे ReactJS का ठीक है साथ हम यह create करते जाएंगे ताकि with practical आपको पता चले कि हाँ इस तरह किसे React आपका काम करता है and देखो कितना awesome है यह जब मैं breakfast पर क्लिक कर रहा तो मुझे breakfast मिलता है evening पर जब मैं क्लिक करता तो गाइस मुझे यह evenings के जो भी प्रोडक्ट से मुझे वह मिल रहा है मैं अगल लंच पर क्लिक करता है तो आप देख सकत तो यहां पर लंच एक यहां पर लिखा हुआ है तो इसका मनलब है कि यह लंच के हाँ प्रोड़क्ट्स है ठाके and एस तलकी से अगर में ja m Ahora और फ सकत क्लिक करूंगा लेटेर उन गाइस मेना कॉल लडी बता है, जब हम temperature आप देखिएंगे, इसमें हम हमारा real world API के साथ work करने वाले हैं, तो अब हम one by one इसको समझते हैं, कि इसके साथ हम कैसे work कर सकते हैं, और हमारे react jazz का जो basics है, उसको और strong करते हैं, तो सबसे पहले, we have और पहला component, and that is complete पूरा का पूरा menu का जो nap बार दिखाए दे रहां, वो हमारे component होगा, और यहां पर आपको जो कुछ भी दिखाए दे रहे, यह भी component है, same, आपका number, आपका breakfast, आपका title, आपका यह जो भी है paragraph, read, कुछ भी एक image and then order now, same more चीज यहां पर repeat हो रहा है, मतलब अगर मैंने एक card create कर लिया, तो यह automatic मैं loop चला दूँगा, component को बार बार कॉल करूँगा, and data change कर दूँगा, that's it, यह आपका react है, ठीक है, all our guys, तो सबसे भएले हम हमारे VS Code Editor पर again चलेंगे, मैं चलना चाहूँगा, source पर, right click, एक new folder आपको create करना है, ठीक है, component आपको यहाँ पर लिख देना है, this is it, अब हम one by one component create करेंगे, यहाँ पर चलके आपको एक और new folder create कर देना, जहाँ पर हम लिखेंगे basics, that's it, ठीक है, इस basics के अंदर हम हमारा पहला यह project करने जा रहे है, इसमें जो मेरा पहला नाम होगा, यहाँ पर लिख देता हूँ guys, rest to rent, आप कुछ भी लिख सकते हो, let's go with rest to rent.js, ठीक है, dot js, आप लिख दीजिएगा, and ठीक है, मैं यहाँ पर चलके एक और style.css का भी file create करना चाहूँगा, style.css, and यह जो style.css है guys, मेरे पास already इसका code पड़ा हुआ है, तो यह जो code है, इसको मैं जल्दी से कर लेता हूँ, copy, ठीक है, so guys, बताना चाहूँगा, मैंने already style.css का code को copy कर ले, क्योंकि इसका source code मैं बिल्कुल free में देने वाला हो, तो आपको कोई tension होगा, इन मैं फाल तो मैं नहीं चालता है कि इतना लंबा css code आपको explain करके, video की length एकदम लंबा कर दो, क्योंकि यह react video है, ना कि css video, ठीक है, फिर भी guys, इसको मैं एस जटी छोड़ देता हूँ, that's it, तो we have style.css, and then we have our restaurant, तो सबसे पहले मुझे restaurant पर work करना है, and यहाँ पर मुझे आपको दिखाना है कि यह जो card है, यह कैसे बन रहा है, and then थोड़ी देर बाद हम समझेंगे कि यह menu का card कैसे बन रहा है, पर ले at least एक component तो हम create कर ले, यह part ठीक है, so मैं यहाँ पर चलता हूँ, and this is it, चलो ठीक है, app आपकी मर्जी, आप इसको लिखो, ना लिखो, क्योंकि मैं आपको बाता दिया, after version 17, यह ना लिखो, तो भी चल जाता है, but फिर भी, मैं इसको यहाँ पर as it is रख रहा हूँ, क्योंकि हमें by default मिल जाता है, and यहाँ पर instead of div, मैं react का syntactic sugar format, use करने वाला हूँ, this is it, मैं as it is Hello, restaurant, आप कुछ भी लिख सकते हूँ, यहाँ पिस तर किसी restaurant चिपका देता हूँ में, ठीक, control, save मैं चाहूँगा कि यह at least मुझे output के form में यहाँ पर दिखाई देगा, अभी refresh करूँगा, नहीं दिखाई देगा, ठीक है, and I think यह run भी, हाँ, यही मैं आपको दिखाना चाता था, dir, मुझे cd react के अंदर जाना है, cls करना है, dir, perfect, चलो, अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, इसको run करना है, कैसे, आप चाओ तो npm भी लिख सकते हैं, तो yarn, and then start, यहाँ start लिखना आपका यह काम complete हो जाएगा, and now देखने वाली बात है कि हमें यहाँ पर कुछ नहीं मि आपके उपर है, यह हमारे network का IP address है, जिसके तुरह हम इसको run कर बार है, this is it, ठीक है, तो ctrl s save कर देता हूँ, hello restaurant मुझे चीए सबसे पहले, लेकिन देखने वाली बात है कि मेरा app.js source folder के अंदर है, directly as a first child, लेकिन उसके बाद we have a component, component के अंदर भी we have one folder basics, उसके अंदर जाके restaurant है, तो मुझे इस restaurant को app.js के अंदर get करना है, import करना है, that's why restaurant को हमने यहाँ पर किया export, and जब भी आप default लिखते हो, इसका मदलब की का, इसमें आपको आप भी बात आता हूँ, ठीक है, यहाँ पर जब भी हम default लिखते है, तो मैं यहाँ पर चलके directly import, यह जो आपका restaurant का नाम मैं इसको copy करता हूँ, यहाँ पर चिपकाता हूँ, from, आपको लिखना है, इस तरीके से, forward slash, आपका automatic आ जाता है, component, forward slash, basics, component, restaurant, and यह जो dot js, जो extension उसके लिए हमें, dot js लिखने की need नहीं है, क्योंकि by default यह उसको मान रहा होता, ठीक है, that's it, आपने default लिखा, इसलिए हम इसको as it is, लिख सकते है, ठीक है, लेकिन अगर यहाँ पर मैंने default नहीं लिखा होता, तो हम इसको as it is, नहीं लिख सकते थे, and guys, again, यह जो part है, यह जो export default, import default, यह already हमारे ACMA script 2015 का हिससा है, यह JavaScript, I mean, react का लेना देना नहीं, इससे, that's why मैं इस पर इतना focus नहीं कर रहा हूँ, ठीक है and आप top पे देख सकते हो, मैंने already ACMA script in 2015 बना चुका हूँ, इसको जरू check out कीजिएगा, all right, इस restaurant को मुझे copy करना है, आपको मैंने बता आया था, जब भी कोई component को आपको दूसरे component में call करना हो, तो इस तरीके से करते है, that's it, ठीक है, अब मैं अगर यहाँ पर चलका, and boom guys, यह जो default आला पार्ट है, अगर मैंने default नहीं लिखा होता, आप देख सकते हो, मुझे error आ रहा है, then यह जो मेरा पार्ट इसको मुझे square brackets के अंदर लिखना पड़ता, I mean, not square brackets, curly brackets के अंदर लिखना पड़ता, तब यह वापस मुझे, इसको एक बाद रिफ्रेस करना है, all right, आप देख सकते हो, यह काम नहीं कर रहा है, मैं आपको एक shortcut बता हूँ, यहाँ पर, एक shortcut किये है कि जब आप directly सिर्फ export करना ही चाहते हो, तो इस export को आप directly यहाँ पर सिर्क से चिपका सकते हो, ताकि आपको यह जो है, यह लिखनी की नीट ना पड़े, इतना करने मातर से भ जो हमें मिलता है, हम उसी पर एक फूस है, तो इसको मैं हटा के, back to normal export, मेरा यह हो जाएगा default, एंड यह जो restaurant है, and make sure करना है कि यहाँ पर आपका function का नाम, या component का नाम, and आपका यह जो part बोत must be match, यह same होने चाहिए, अलग नहीं होने चाहिए, ठीक है, this is it, चलो, यह मेरा part complete हो चुका, नो guys, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैंने already एक syntactic sugar format ले लिया है, तो मैं एक deep लेना चाहूँगा, scope मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक class name देना चाहूँगा, so मैं चलता हूँ, यहाँ पर card and a hyphen and then history के से लिख देता हूँ, card container, सिर्भ इतना लिखने मातर से ह क्या हो रहा है यहाँ यहाँ पर, अब देख सकते हो, restaurant is not exported, export default यहाँ पर perfect है, यहाँ पर यह जो portion इसको मैं भटा देता हूँ, and this is it, and I think यहाँ पर कुछ गडवड हुए है guys, मैं dot forward slash जाओंग, restaurant, ctrl s save, and I think now everything is perfect, ctrl s save करता हूँ, all right guys, everything is perfect, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी cities में छोड़ देता हूँ, अब इस card के अंदर guys, we have यह वाली body, तो उसा कम जूम करता हूँ, यह जो portion दिख रहा है, card तो मैंने लिख लिया, एक card, अब इसके अंदर यह body के अंदर सारे data आ रहा है, तो मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा, एक div ले ले लेता हूँ, ठीक है, तो वो number मुझे चीज़, सबसे पहले, card body के अंदर ही में चल रहा हूँ, तो guys, अब सब कुछ मेरा spend tag के अंदर होने वाला है, and मैं यहाँ पर चलके class name लिख देता हूँ, simply card number, इस तरी के से card, and then मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, number, ठीक है, card number लिख देता हूँ, यहाँ यहाँ पर मैं चलता हूँ, यहाँ पर simply file के लिए one लिख दे रहा हूँ, and then guys, last में we have our subtile, ठीक है, control है save करता हूँ, यहाँ पर आप लोगों को लेके जाना चाहूँगा, and आप देख सकते हो, top पर मुझे one दिखाई दे रहा है, zoom यह देखो, मुझे one दिखाई दे रहा, and already जैसे कि मैंने आपको बताएगा, CSS हम use करी चुके है, ठीक है, and यहाँ पर बताना भी है कि how to use CSS, guys, it's super duper easy, जैसे हम normal HTML में CSS use करते है, यहाँ पर भी हम save मुस्तरिके से internally कर सकते है, inline style कर सकते है, and हम यहाँ पर as a object भी CSS को use कर सकते है, object in JSX, CSS in JSX, आप उसको बोल सकते हूँ ठीक है, but मेरा personal favorite रहेगा, directly आप class name के through कर सकते हो, यह तो style component आप कर सकते हो, लेकिन हम एकदम simplest देखेंगे, that is class name, मैं आपको बता है, class का नाम, ठीक है, already आप देख सकते हो style.css में सब कुस तो है, ठीक है, मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा, इस जगे पर मैं लिख देता ह हूँ, and अब मैं यहाँ पर refresh करूँगा, boom guys, अब देख सकते हो, यह जो है, कितने automatic, अब one, कितने अच्छी तरी किसे goal के अंदर आ चुका, सब कुछ हो चुका है, क्योंकि हमारा जो CSS से वो apply हो चुका है, ठीक है, and फिर भी मैं कुछ चीज़ा भी आपको दिखाता हूँ थ ठीक है, and again, यहाँ पर we have this subtile, subtile, this is it, अब यह जो part basically, यहाँ पर हमारा category आएगा, कि lunch है कि breakfast है कि जो भी है, so फिलाल के लिए मैं इस तरी किसे breakfast लिख देता हूँ, ठीक है, control है, save करता हूँ, तो आप देखोगी, आप मुझे यहाँ पर breakfast दिखाई दे रहा है, एक चीज़ आपको CSS एक और तरीके से उस करना था, and इस वाले का color change करना था आपको, तो CSS में यहाँ पर inline भी उस कर सकता हूँ, like जैसे हैं normal करते थे, style, simply में style, यह जो मेरा attribute यूस करूँगा, will be equal to double curly braces, मतलब मुझे अब JavaScript का एक part लिखना है, ठीक है, and यहाँ पर आपको as a object मारना single code, जो लिखना आप लिख सकते हो, ctrl s, save कर देता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हूँ, कुछ ऐसा दिखता है, and आपका वो red color हो गया, लेकिन guys, कहीं न कहीं, थोड़ा से lengthy process है, क्योंकि आप क्या सोचोगे, जब आप एक curly braces, उसके बाद एक और curly braces, and then जाके आप color लिख र रहे, तो वही कर दो, किसली इतने महनत करना, तो ये एक trick था, दूसरा ये था काईस, आप यहाँ पर अगर इतना कुछ आपको नहीं करना, तो डिट्ट आप इसको उठा सकते थे, return के उपर में चलके, const, my style will be equal to, ये जो portion है, ठीक है, same उसको मैं paste कर दूँगा, तो यही ज तरीके से, आप अपना styled component भी create कर सकते हो, and boom guys, मुझे फिर भी वो जो same red color, वो दिखाई दे रहा है, तो now it's totally up to you, कि आपको class name पसंद है, ये आपको ये जो थूदर पहले मैंने जो inline style दिखाया तो वो पसंद है, या इस तरीके से अपना खुद का style create करो in the form of object, I mean JavaScript में हम ये जो part कर, इसको हम object बोलते थे, ठीक है, and यहाँ पे भी ये एक object ही है, but आप समझ लो कि ये भी एक तरीका है, caces को include करने का आपकी project पर ठीक है, लेकिन मैं ये trick नहीं अपना एन वाला, मैंने आपको बता दिया, तीन different ways, जिससे आप caces include कर सकते थे, और लाट गैस तो आ I mean, कुछ class name दिये, and ये जो आलतो फालतो जो भी lorem spam default text, जो as it is चिपका दी, and if you don't know, ये जो default text आता है, तो base code writer पर simply आपको lorem लिख देना है, and उसके बाद आपको total कितने words ची, let's go with 15, आपको 15 hit कर देना, and आप देख सकते आपको 15 words आ जाता है, and है कितना awesome, and then again, मैंने यहा यहाँ पर जो read आपको दिखता है, ठीक है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर इस तरके से ले लिया, card read, and then यह जो मेरा image, उसके लिए we have this image tag, and last में यह जो order now आपको दिखता है, तो इस तरके से मैंने लिख लिया है, and यह मेरा CSS already included, मैं अगर यहाँ पर चलता हूँ, उसके एक बाए refresh करूँगा, तो मुझे warning आ रही है, and that is because, कि image is not defined, right, अब यह बहुत ही जाद important है, and यह आपको समझना पड़ेगा, कि react, जब आप वो करते हो, react application में, how to deal with images, ठीक है, मैं आपको बताना चाहूँगा, अब चाहो तो images को directly copy and paste कर सकते हो, like, तो आप देख सकते हो, म open image in new tab, and यह जो मेरा URL मिलता है, इसको मैं copy करके source पे, जैसे normal HTML में करते हैं, did to, मैं यहाँ पे चिपका सकता हूँ, and अब मुझे वो error ने आएगा, आप देख सकते हो, guys, 100 pixel पे कुछ वो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है, इस तरीके से आपको वो दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे यह जो images, यह तो बहुत सारे मेरी images है, तो वो मुझे कैसे मिलने वाला, देखो, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, back यह जैसा भी था, this is it, and हमारे पास already images नाम का एक folder है, जिसको अगर मैं कल के दिन public folder के अंदर उस folder को add कर दूँ, महा इस मुझे कुछ नि करना पड़ेगा, automatic उसारी images, यहाँ पर automatic आ जाएगा, ठीक है, लेकिन उस जो automatic आने वाला जो portion है, वो हम लेटर ओन देखेंगे, हमारे बाकी के project में, लेकिन अभी मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो भी data हमें मिल रहा होगा, वो basically API के ठीक, एक new file create करता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, menu API.js file, ठीक है, basically JSON होना चाहिए, लेकिन it's totally fine, तो अब हम कैसे create कर सकते हैं, simple है, आपको लिख दिना पड़ेगा, const, यहाँ पर लिख दीजे, menu will be equal to, अपका इस्तर किसे रहेगा, guys, array of an object, simple ठीक है, तो simply guys, array of an object, क्योंकि हम multiple object, तो सबसे पहले यहाँ पर, guys, we must have ID, एक ID होनी जरूरी, key value pair के work में, I mean, उसके pair में यह काम करेगा, key and then आपकी value यहाँ पर, कुछ भी आप लिख दो, आपका image का link इतर आ जाएगा, यहाँ पर हमारा name, आपको यादे, suppose we have our Maggie over here, comma करता हूँ, name and then we have our category, okay, so category प आपके बाद, guys, we have our price, जिसको मैंने यहाँ पर include नहीं किया, तो like price, अगर एक numeric है, तो guys, आप कुछ भी लिख सकते, उस पर double quotes यूज करने की need नहीं है, else, अगर आप string लिख रहे हो, तो आपको double quotes देना जरूरी है, key में हमें double quotes की need नहीं परती, value पर हमें double quotes देने परती है price के बाद, we have our description, यहाँ पर मैं से किसे लिख देता हूँ, description, and वही आपका lorem spam, जो भी default होगा, आप चिपका दो, ठेके, and then last में guys, I think this is it, इतना ही है, बागी कुछ है नहीं, तो यह जो कुछ आपको दिखते है, as it is, रखना है, and last में मैं आपको अलड़ी बाता है, we need to export, and and then आपको लिखना पड़ेगा, default and menu as it is, ठेका, and this is it, तो यह जो होता है, यह आपका guys, कहलाता है, API, फिलाल तो यह as it is, आपको basic लग रहा होगा, लेकिन आगे आने वाले project में हम guys, real world API के साथ work करेंगे, ठेका, and मेरे पास already हमारा API का पूरा complete data मैं आपको बता दिया, and this is it guys जो मैंने create किया था, यह वो ही है, कुछ extra special नहीं है, const menu, array of an object, multiple object, id, मेरा image, मेरा नाम, category, price, and then मेरा description, ठीक है, यहाँ पे आप images पे बहुत ध्यान से देखो, images folder के अंदर, forward slash magi.jpg, तो वही मैं आपको बताना चारा था कि यह जो images है guys, इसको मैं already अपना जो by default मेरा जो public folder है वहाँ पे images नम का एक folder होगा, उसके अंदर आपके, you know, जो भी restaurant में total कितने product से उनकी images, आप जो images है, वहाँ पे add कर सकते हो, and simply यहाँ पे दिखा सकते हो, all our guest objects सकते हो, कि मैंने हमारा ही जो public folder, उसके अंदर एक folder add कर दे, images का, and we have, मलब awesome images, wow, momo, ठीक है, तो इस तरके से हम तो काम complete हो चुगा, जहाँ पे image, name, category, price, description, इसको अड़ा रहा हूँ, style की भी मुझे कोई need नहीं है, ठीक है, this is it, यह मेरा restaurant का काम complete हो चुगा, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, refresh करता तो guys, अभी भी आपको दिखा ही नहीं देगा, क्योंकि मुझे उस menu का जो API है, उसको get करना है, ठीक है, so मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, यह जो मेरा menu API उसको मुझे यहाँ पे get करना है, so import, दियान से देखना मैं कैसे कर रहा हूँ, menu from dot forward slash, अब directly हाँ, क्योंकि उसके उपर तो कोई folder है नहीं, यह तो direct है, and नाम क्या लिखा था हमने, ह हमने लिखाता है, आप दियान से देखो, कि मैंने उसको बाहर किया हूँ, तो मैं menu API को इसके अंदर चिपका दूँगा, and then मैंने mob कर लिए, this is it, menu API, अब सब एक ही folder के अंदर है, so menu API, that's it, and मुझे dot js लिखने की need नहीं है, ठीक है, फिर भी मैं लिख देता हूँ, चलो ठी अब गाइस, मुझे क्या करना है, कि यह जो भी मेरा data दिखाई दे रहे, यह सिर्फ एक तो है नहीं, यह तो multiple है, क्योंकि बहुत सारे है, and मेरे यहाँ पर जितने भी data है, मेरे menu के अंदर, वो सभी मुझे one by one यहाँ पर data चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए अब गाइस हम क आपको बात आता, देखो, कैसे करना है, इसको हम और बैटर तरिके से आगे समझेंगे, लेकिन यहाँ पर भी देख लीजे, ठीक है, तो use state hooks का काम है, किसी भी data को get करके रखना, अपने पास hold करके रखना, तो कैसे लिखते है, use state, आपको इस तरिके से लिखना है, and then एक parenthesis दे देना, इसके अंदर guys, आपका आता है, initial data, ठीक है, that's it, यहाँ पर आपको equal to देना है, now आपका यह जो use state है guys, it returns an array of two elements, ठीक है, एक array return कर रहा है, जिसके अंदर दो elements होंगे, ठीक है, यह दोको मैं यहाँ पर चलता हूँ, const, इस तरिके से लिख देता हूँ, const, यहाँ पर देखा, आप वो दो element के है, सबसे, सबसे पहला होता है guys, आपका state variable, ठीक है, यहाँ पर आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, like, मुझे यह जो state variable चाहिए, यह जो मुझे use state की use है, वो मुझे menu को hold करने के लिए, मुझे अपने API को store करने के लिए, ठीक है, so guys, मैं यहाँ प लिख देता हो, and इसका एक convention, आपको set लिखना है, and then जो भी आपने इदर लिखा, उसी कोई लिख दो, capital के, इस तरह के से, set menu data, तो यह मेरा use state, यहाँ पर मैं data को hold कर सकता हो, data को basically manage करने के लिए, आपके react application में आपका जो state है, आपका जो data है, उसको manage करने के लिए, we use use state, that's it, यह आपका initial data, यह आपका menu data, basically state variable, यह आपका updated data, तो यहाँ पर आपका जो भी data होगा, वो इसका current data कहलाएगा, यहाँ पर जो भी data होगा, वो हमारे state variable का current data कहलाएगा, and यहाँ पर मैं चाहूंगा कि मेरा data हो यह menu, and मैं इसरी किसे पास कर दो, that's it, ठीक है, तो गाइस मै controller save कर दे रहा हो, अब यह जो मेरा menu data है, हम जल्दी से चलता है, यहाँ पर, and देखते है, what is out this menu data, controller save करना चाहूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, दो data है, जो हमें warning दे रहा है, सबसे पहला बता रहे, use state is not defined, तो गाइस इसको define करने के दो तरीके, पहला तो आप directly react. लिख सकते हो, तब आपको इसकी value पाता चलेगी, कि हाँ हमने import किया है, अगर आपको इसको import नहीं करना है, तो भी गाइस आपको यह react ना लिखे, यह जो आपका use status को copy करिए, ठीक, react के बाजो में, square brackets, and that's it, इस तरीके से आप इसको use कर सकते हो, so this is it, हम इस तरीके से use state जो हो के उसको हम define कर सकते हैं, ठीके, आगे हम एक और इसका example देखेंगे, बहुत awesome, मज़ा आ जाएगा आपको, and मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा, फिलाल के लिए यह जो part 10, इसको मैं हटा देता हूं, क्योंकि इसके करना गाइस हमें warning आ रही होती, and that's it, आप आप देख सकते हूं, एकदम सब कुछ perfectly run कर रहा है, लेकिन अब गाइस, जो same data इसको मुझे बार-बार repeat करना है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे data है, जैसे कि आप देख सकते हूं, यहाँ पर एक, दो, and I think यहाँ पर यह जो थापा थापा दिखाई दे रहा है, मैंने actually कु वो इसको अपनात लेते हैं, ठीक है, तो यह जो data है, इसको मैं दुसरे page पे add करके रखना चाहूंगा, वैसे कि लिए दुसरे component पे, ताकि awesome दिखाई दे, मैं यहाँ पर चलता हूं, एक new file create कर लेता हूं, मैं यहाँ पर लिख देता हूं, इस तरके same menu card, react error function component with export, देखो कि जल्दी हो जाता है, मैं यहाँ पर चलता हूं, यह जो restaurant है, इसमें जान मुझके धीरे धीरे कर रहा हूं, क्योंकि आगे आने वाले project में मैं एकदम फिर fast करना शुरू कर दूँगा, ठीक है, क्योंकि एक बार आपको यह पता चल गया, कैसे काम कर रहा है, then हम इतना कोई tension ह होगा नि, that's it, अब इसके में जो कोई need नहीं है, यहाँ पर, फाइनली हमारा जो props का जो fund है, वो आने वाला है, वहाँ पर, ठीक है, एक चीज़ हमेशा है, जब भी आप hooks use करोगे, यह आपका यह जो functional component है, उसका पहला data होना चीए, मतलब ठीक, उसके नीचे आपको इसको add करना है, अब return की नीचे इसको add नहीं कर सकते, else आपको warning आ जाएगा, ठीक है, आप इस्तर के से नहीं कर सकते यह, ठीक है, कुछ data आने रहा, लेकिन फिर भी, rule के हिसाब से hooks, सबसे top level पे, एकदम top hierarchy पे आपको लिखना ही पड़ता है, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर forward slash, menu card, that's it, आपका यह काम हो गया, control है, save कर लेता हूँ, अब इसको मुझे यहाँ पे दिखाना है, so करना है, ठीक है, एक component के अंदर दुसरे component को कैसे करेंगे, simple, and that's it, आपका काम हो गया, यह, ठीक है, अब मैं आगर यहाँ पे चलता हूँ, मुझे वापा सो data दिखाई दिखाई रहा है, लेकिन at least मेरा जो main page है, वो एकदम neat and clean दिखाई दे रहा है, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने कुछ लिखा कि नहीं यहाँ पे, all right, now we need to understand how to use props in react jest, ठीक है, यह बहुत जादी important है, क्योंकि यह जो मेरा menu है, ठीक है, जो की फि लगेंगे, फिलाल तो यह एक ही है, मुझे दो बनाने के लिए इसको copy करके paste, आप देख सकते हो मुझे दो मिला लेकिन मुझे दो बार code को repeat करना पड़ा, तो एक second मैंने copy तो की नहीं, copy तो किया ही नहीं, इसी चिपकाई जा रहा था मैं, this is it, आप देखो 3 के लिए मुझ पास करना पड़ता है यहां पर, और मैं चाहूंगा कि यह जो मेरा component है, वहाँ पर यह जो data है, वो मुझे मिल जाए, ताकि यह एक मेरा array है, array में हम map method use करेंगे, अपना काम हो जाएगा, ठीक है, तो props कैसे पास करना देखो, जो भी आपका data रहता है, उसको copy करो, as attribute, पहले पास करना इंदी form of props, तब आपको यहां पर, एक कलिब्रेस देना है, ठीक है, यह जो data है, यह आपको पास करना है, तो आपको इस तरीक से लिख देना है, this is it, तो यह एक trick है, जिसके थूरू हम data पास कर सकते, from one component to other component, from parents to child, हमेशा data from parent to child, top to bottom, जो hierarchy वहीं पर ही होता है, ठ इतना ध्यान रखना, from top to bottom of data, बहुत इसली पास आउट कर सकते हो, and वहीं पर ही prop drilling करके problem आता है, जिसको मैंना अल्रेडी define कर चुका है, आप video खतम हो जाएगा, तब देख लेना, लेकिन अभी इतना हमें matter नहीं करेगा, ठीक है, तो menu data, and then we have our menu data, ठीक है, नाम कुछ भी ठीक है, यही same को copy करो, and props जब आपने वहाँ से base दिया, आपको अब उसको use करना है, तो यह जब आपका दिख रहा है यहाँ पे, यह in the form of parameter आपको उसको expect करना है, I mean accept करना है, and आपको calibrations करना, menu data लिख देना है, this is it, मैं यहाँ पर चलके menu data एक बार आपको दिखाना and this is it guys, आप देख सकते हो, मुझे area के अंदर total 9 object मिल रहे है, एक, दो, तिन, तो इसी कोई मुझे guys आप लूप पे चलाना है, ठीक है, यह देखो, अब मैं लूप पे कैसे चला सकते, इसको मैं comment करो, ध्यान से देखना, return के अंदर मैं चलूँगा, ठीक, इसके नीचे, मैं चलूँगा, इस तरह के से, कली ब्रेसे, ठीक है, and हमने already, what is map method समझ चुक है, guys, अगर आपको नहीं idea, what is map method, please, वीडियो जरूब चेक आउट कीजिए, jsin1, वीडियो मैंने map method, बहुत अच्छे से explain के, area के अंदर कैसे work करता है, so, मेरा ये जो menu data है, menu data, ठीक है, the answer, dot map method, simple cal ब्रेसे, fat arrow function में, इसके अंदर use करने जा रहा हूँ, that's it, ठीक है, यहाँ पे guys, मेरा जो आएगा, ठीक है, current element, आपका index number, ठीक है, and आपका array, वो, उसके हमें कोई नीट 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 नीट, सिर्फ current element, मुझे again return तो करना है, जैसे भी, ठीक है, इस तरह किसे मैं चलता हूँगा, bottom पे भी, same, क्योंकि guys, हमें एक नएक चीज रिटन करना ही रहता है, and मैं आपको बताया था, कि यह react fragment सबसे best है, ठीक है, control s, save कर देता हूँ, अब अगर मैं यहाँ पे लेके चलता, boom guys, ही देखो, मुझे सारा का सारा data आ गया, same, Maggie, यह जो कुछ भी लिखा है, यह मुझे 9 बार दिखाई दे रहा है, and यहाँ पे guys, I think कि हमने कुछ ना कुछ कहीं गर्डवर्ड किया, जिसके तुरू मुझे यह कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, all our guys, I just realized कि हमने एक जो main class है, उसको तो miss out कर दिया था, that is main card container, यह जो है, ठीक है, menu data जहा हमने ल देंगे, ठीक है, कल के दिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक second, copy करता हूँ, paste, and मैं यहाँ पे 10 लिख देता हूँ, इस तरीके से, ctrl s, save करता हूँ, refresh करता तो, कैसा अब आप देखोगे, मैं यहाँ एक बार रिफ्रेस करना चाहूँगा, अब देख सकते हूँ, अब मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, कि यह जो मैंने लिखा, एकदम पॉफेक्ट है, लेकिन यहाँ पे एक वर्निंग आ रही होगी, that is, की, console पे, guys, not console, actually, warning हमें मिलना चाहे, लेकिन मिलनी रहे, यह बहुत अजीव वाली बात होगी, and that is, जब भी आप इस and यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, guys, हमें मालूम है कि हमारा जो current element है, current element.id, we have a id over here, जिससे हमारा काम वो completely हो जाएगा, and अब एक एक चीज़ दिखो, यह जो मेरा one है, one के बदले, guys, मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, मेरा current element के बाद सारा data आच चुका होता है, so current element.id मैं मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा, इस से .id, ठीक है, मैं यहाँ पे repeat करता रहाँगा, इसको copy, and then यहाँ पे जो breakfast है, guys, instead of breakfast, वहाँ पे जो भी था उसका नाम, तो आप देख सकते हो, guys, who basically name है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, name, इतना लिखने है, मातरा से भी अग यहाँ पे मैंने नाम लिख दिया, ठीक है, sorry, यह जो नाम आपको दिखाई देरा, basically, यह मुझे copy करना है, यहाँ पे, and इसको मैं, guys, यहाँ पे paste कर दूँगा, this is it, तब आप देखोगे, Maggie, अलु पकोड़ा, corn, pizza, छोला, non-based थाली, तो यह automatic आ गया, so this is the beauty of your react, जहाँ पे mark प्रेस करते हो, या forward slash क्लिक करते हो, तो guys, आपका यह comment हो जाता, I think यह बहुत थी basic था, simply guys, current element dot आपको आया, यहाँ पे image लिख देना है, and इतना लिखते ही, and boom guys, आप देख सकते हो, आपको सारा data आ चुका, so guys, कैसा लगा था, कितना awesome, इसी बात पे guys, एक like जरूर बनता ह भी तक नीक है, तो guys, जरूर सब्सक्राइब कर लिजए, अगर ठीक है, तो इतना मेरा एक काम complete हो चुका, अब guys, मैं क्या गरता हो, वापस back to, यहाँ पर मैं चलता हूँ, मुझे guys, अब यह मेरा nap बार ची, तो एक component में ने create की, उसको loop पे चला दिया, सब कुछ मिल गया, अब मुझे यह मेरा nap बार ची, यह breakfast, lunch, जो भी है, तो मैं चलता हूँ वापस, इस जिएगे पर, यहाँ पर ध्यान से दखो guys, we have one nap, मैं इस तरके से हमारा जो HTML का semantic layout है, उसको मैं यहाँ पर use करूँगा, and मैं यहाँ पर इस तरके से nap बार लिख दूँगा, ठीक है, इतना मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, btn, group, इस तरके से, ठीक है, basically CSS के classes already मैं ने apply करी चुका, and then इसके अंदर we have a button, इसको कुछ class name देना चाहूँगा, and that is btn, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, we have a group, and then hyphen, hyphen, items, ठीक है, item आपको लिख देना है, simple controller, save करना है, इतना मैं लिख दे रहा हूँ, breakfast, controller, save करता हूँ, and आप देख सकते हूँ, मुझे breakfast मेला, बहुत ज़्यादा, awesome, now guys, आप मैं क्या करूँगा, यही same button को copy करूँगा, मैं चाहूँ तो यहाँ पर भी loop, I mean, चला सकता था, but चलाँगा ने, प्यूंकि इस video के end मैं, I mean, यह जब हम project क कर, इसकी थोड़े बाद मैं आपको बताऊंगा, एक sort का trick, एकदम awesome trick, जिससे react की मदद से, यह जो same piece up को, जो आप बार बार लिख रहे हूँ, इसको आप और sort कैसे कर सकते हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर फिलाल के लिए, as it is, लिख देता हूँ, lunch, and यहाँ पर let's go with all, चलो सकता हूँ, उसको ही मुझे सिर्फ दिखाना है, like हम यहाँ पर करें, breakfast के लिए, we have this awesome breakfast, ठीक है, तो guys, अब मैं बहुत easily कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे कैची, अगर मैं breakfast पर click करो, आपको मालूम है, हमारा यह जो API है, यहाँ पर एक section है, that is your, आप देख सकते हूँ, category, and वह आने वाला, कैसे देखो, it's super duper easy, and मतलब मजा आ जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर हम एक और JavaScript का function देखने जा रहे है, देखो कैसे, जब भी breakfast पर कोई करेगा, click, मुझे एक function चलाना है, ठीक है, and function हम चलाने के लिए, मुझे square brackets लिखना पड़ेगा, and मेरा जो function का नाम बता हूँ, देखो कैसे, लिख देता हूँ, मेरा filter item, fat arrow function, अब आप मुझे बता हूँ, मुझे पता कैसे चलेगा, कि user ने breakfast पर click किया, ये lunch पर, तो मुझे कुछ ना कुछ argument पास करना पड़ेगा, तो breakfast के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर breakfast कर दूँगा, इस तरी किसे double quotes के अंदर, मैं लिख दूँगा, breakfast, ठीक है, spelling सही लिख देता हूँ, मैं, this is it, तब, अब मैंने क्या बोला कि, मैं एक function को call कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैंने एक argument पास कर दी, और मैं यहाँ पर उसको define कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं इसको expect कर रहा हूँ, and मैं यहाँ पर आपको जब भी आप function को call करते हो, and then अगर उसमें आप कुछ argument पास कर रहे हो, better go with fat arrow function, ताकि वो अपने आपको बार बार कॉल ना करके बैठे हूँ, यह आगे जाके बहुत error आने वाला, बहुत difficulty होगी, so एक आदत बिठा लो, fat arrow function के अंदर, आप इस तरिके से function को call कर रहा ठीक है, जब मैंने function को call कर दिया, यहाँ पर मैंने category pass out कर दी, अब बहुत easily मैं क्या कर सकता हूँ, const, मैं लिख देता हूँ, updated list, will be equal to मेरा यह जो menu है, ठीक है, इसके अंदर ही तो मेरा पूरा card है, आपको याद है, मेरा API यह menu, dot, यह हमारा array है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर filter चलता हूँ, and it's super duper easy, मैं सिर्फ return करना चाहूँगा, मेरा यह current element है, इसके अंदर यह category, अगर वो triple equal to match करता है, इस category से, तो मैं सिर्फ उसी को ही return करना चाहूँगा, बाकी किसी को नहीं, ठीक है, and now मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चलता हूँ, set menu data में मैं चलूँगा, and यह जो मेरा updated list है, and then simply मेरा यह जो updated list इसको copy, and then यहाँ पर place कर दूँगा, that's it, मतलब सिर्फ और सिर्फ जो हमारा breakfast वाली जो category है, उसको यह filter out कर देगा, इस पर वो store कर देगा, and वो ही same data को मैंने वापस इस पर add कर दिया, मैंने आपको बताता है, यह था मेरा updated function, and जब भी इसकी value change होगी, वो हमारा current state variable की value change कर देगा, अब menu data के अंदर जो भी breakfast वाला रहा होगा, सिर्फ वही हमें दीखेगा, जहान से देखना, मैं यहाँ पर चलता है, रिफ्रेस कर रहा हूँ, मैं lunch पर click करूँगा, कुछ नहोगा, evening पर कुछ नहोगा, but the moment, मैं breakfast पर click करूँग and boom guys, see, मेरे पास सिर्फ Maggie and then corn, क्योंकि यह दोनों breakfast category के अंदर आते, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ दो data चाहिए था, जो कि मुझे मिल गया, अब देखो, बाकी कुछ काम नहीं कर रहा है, लेकिन breakfast पर दो data मुझे आ चुका है, same हुझे तरीके से, यही जो on click है, इसको मैं copy क चिपका दूँगा, and अब मुझे कुछ नहीं करना खाली, breakfast के बदले मुझे यहाँ पर LUNCH लिख देना है, control S, save कर देना है, and boom guys, अब मुझे lunch के लिए दो मिल गया, breakfast, यह मेरा lunch, उसी तरीके से guys, इसको मैं copy करूँगा, ठीक है, यहाँ पर चलके, इस जगे पर paste, इस जग यह for all, ठीक है, फिलाल के लिए मैं as it ही छोड़ दे रहा हूँ, मेरे evening के लिए, मेरे dinner के लिए, breakfast, lunch, evening, dinner, सब कुछ मिल चुक है, लेकिन all में मुझे अभी भी कुछ नहीं मिलेगा, and यह जो दो data है, because of lunch आया है, ठीक है, मुझे all मतलब सब कुछ है, and सब कुछ कैसे मिलेग जब मैं set menu data, मेरा जो यह updated menu है, ठीक है, updated function है, थुई दिर में हम और समझेंगे इसके बारे में, मुझे उस पर सारा menu वापस add कर देना है, इस जगे पर, यह जो part देख रहा है, जब भी इस पर click करेगा, filter को तो मुझे touch भी नहीं करना है, मैं यहाँ पर चलूँगा, set menu को click दूँगा, and यहाँ पर चल के वापस menu चिपका दूँगा, मैं वापस पूरा menu add कर दूँगा, control and save, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, dinner, all पर, and वापस मुझे सब आ गया, so guys मेरा काम तो हो गया, dinner, evening, lunch, and then breakfast, लेकिन एक पंगा इसमें, एक पंगा वो यह है, कि कल की दिन menu API पर, मैं यहाँ पर चलता हूँ, and अगर इस तरीके से मैंने copy की, and मैं यहाँ पर चल दू, and suppose instead of evening मैंने लिखा थापा, अब थापा करके कुछ है, नहीं है, मतलब मैं कैसे पता लगेगा कि मैंने अब अपने restaurant पर एक और product, एक और, आप कैसे हैं, component को add कर दिया, जिससे औ लेकिन यहाँ पर तो वो थापा दिखी नहीं रहे, अब अगर यहाँ पर थापा वाला जो मैंने just category add किया, वो अगर दिखनी रहे, तो मैं search भी नहीं कर पाऊंगा, अगर मैं all पर चलता हूँ, तो वो आपको यहाँ पर एक दम bottom पर दिखाई देगा, देखो, मैं एक काम क तो कि react के version 17 में आया हुआ है, अपको यह मिल जाएगा, उसको मैं कैसे fix करना है, वो थोई दिर में बता तो, लेकिन अभी मैं refresh कर दूँँगा, तो अब आपको यहाँ पर थापा दिखने वाला है, टेकि वो ध्यान में रखना है, मैं आपको एकदम end में बताऊंगा, वो जो fix है, react version 17 का ही एक problem था ये, लेकिन मुझे थापा आगया, मैं चाहूंगा कि यहाँ पे मेरे जितने भी category हो, चाहे मैं चाहे जितना भी add करूं, automatic हो यहाँ पर reflect हो, और मैं अगर उस पर click करूं, तो उसका जो card है मुझे दिखाई दे, that's it, मुझे वो चाहिए, ठीक है, आपको लिग दो बार-बार, नहीं बोलता है, react बोलता है, component बना, काम चला अपना, must, ठीक है, तो ये do not repeat yourself वाली जो idea है, वो अब हमें follow करना, और वो मैं कैसे कर सकता हो, ध्यान से देखना, मुझे सबसे पहले क्या चाहिए कि मेरा ये जो menu API है, इसके अंदर ये जो category है, ठ repeat हो रहा है, मुझे उस repeat को हटा के unique category है, ठीक है, कैसे होगा, मैं आपको बाता तो देखो, मैं menu card पर चल रहा हूँ, एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं चलता हूँ, ध्यान से देखना, मुझे एक function चलाना है, एकदम top पर चल रहा हूँ, मैं हमारा जो restaurant component है, उसकी भी उपर इसके अंदर मेरा सारा data है, menu.map method में चलाना चाहूँगा, pat arrow function इसमें मैं चिपका रहा हूँ, simple इस तरह किसे, मैं क्या करूँगा, मेरे menu card के अंदर, I mean मेरा menu API के अंदर जितनी भी category है, वो सबका list मुझे चाहिए, सबसे बहले तो, मैं कैसे कर सकता हूँ, it's super duper easy, current मेरा element, ठीक है, यहाँ पर ध्यान से देखोगा, इसमें मैं सिप return करना चाहूँगा, मेरा current element के अंदर जितनी भी category है, that's it, simple console.log and यह जो मेरा, इसको मैं copy कर देता हूँ, यहाँ पर paste, this is it, अब मैं अगर यहाँ पर चलता हूँ, आप लोगों को refresh करके दिखाता हूँ, I mean inspect करके, console and that's it, मुझे मेरा, देखो, सिर्फ और सिर्फ category, जो भी है, last में मुझे वो थापा आ रहा है, मुझे मेरा, अब देख सकतो category के सारे list आ रहे है, लेकिन एक problem है कि यह repeat हो रहा है, breakfast है, then again we have breakfast reader, evening, evening, तो मुझे repeat नीचे, मुझे unique data चाहिए, मेरे category का, ठीक है, ताकि मैं करेंगे guys, हमारे पास एक data structure है, जो की, ECMAScript 2019 में यह था, बहुत ही awesome है, that is, मैं यह जो मेरा menu है, ठीक है, इस complete के portion को guys, मैं square brackets, I mean parenthesis के अंदर रखना चाहूँगा, and यहाँ पी we have to write new set, आपको खाले new set लिख देना है, control as save करना है, एक बार मैं refresh करना चाहूँगा, and boom guys, now मु मुझे इसको array में convert करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यह जो new जो दिख रहा है, इसको मैं directly इस तरीके से square brackets के अंदर रख दूँगा, and I think मुझे पहला वाला यह जो था का, इस parenthesis हा, new set and then parenthesis मैंने wrong बोल दिया उस समय, but यह मेरा square brackets के अंदर लिख दिया, now यह मे data चाता हूँ, array with pure data only, तो उसके लिए guys हम यहाँ पर use करेंगी spread operator, देखो इसके बाद, ठिक मैं new से पहले dot dot dot, this is called your spread operator, मैं control as save करना चाहूँगा, and यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, and अब अगर मैं refresh करता हूँ, and this is it guys, देखो, हमें हमारा unique data आज चुका है, इ मुझे उसको यहाँ पर loop पे चला देना, मैं loop पे चलाओंगा, उससे पहले, उससे पहले, यह spread operator बहुत जाद इंपोर्टेंट है, हम आने वाले project में इसको use करने वाले, सबसे बहले तुम्हें बताना चाहूँगा, यहाँ पर यह जो बार बार, same piece of code, current element, current element, current element, current element, current element, य उसको अगर मुझे repeat नहीं करना होता तो guys, we have a destructure, ठीक है, मैंने यहाँ पर कहीं न कहीं आप देख सकते हो, spread operator and many more, यह बहुत जाद इंपोर्टेंट है, and events भी हमने अल्रेडी देख लिया है, ठीक है, मैंने आपको काथम practical करते जाएंगे, तो सब पता चलता जाएगा, spread operator, that is your three dots, and then your destructuring object कैसे करते हो, simply guys, मुझे क्या करना, आप देख सकते हो, मेरा current element है, ठीक है, इसके अंदर हमारे सारे data आचुका है, जो कि मेरे इस API के अंदर था, ठीक है, अब बहुत clearly देख सकते हो, कि इस API में we have ID, images, name, category and then prices, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चलता हो, दिखिएगा, and then guys, simply यहाँ पर मैं क्या कुरूंगा, destructure करना है, मुझे कैसे होता है, destructuring देखो guys, const, ठीक है, already हमने ACMA script 2015 में तो यह समझे लिया था, so we have our ID, ठीक है, ID, we have our name, then आप देख सकते हो, we have our category, ठीक है, मैं चलता हूँ, यहाँ पर, we have our images, and then we have our description, this is it, will be called to, आपक यही इस से, कि जहाँ मैं बारबर, same piece of code को current element, current element जो मैं लिख रहा था, उसको अब मुझे बारबर लिखनी की neat नहीं है, क्योंकि मैंने already उपर तो destructure कर दिया, अब जहाँ जहाँ current element dot मैंने लिखा है, उन सब को मैंने control D करके select की, and एक की बार में मैं हटा दूँगा, this is it, control जो लाँ, save तार, now, देखो, कितना neat and clean दिख रहा है, मैं अगर यहाँ पर चलना चाहूंगा, इस जगे पर एक बार में refresh कर देता, अला कि करने की neat नहीं है, आप देख सेकते हो, guys, अभी भी यह perfectly work कर रहा है, तो थाना ही कितना awesome की destructuring की मतलब में, कितना neat हमें हमारा code वीडियो करते रहेंगे, यूस करते रहेंगे, ठीक है, आपको और पाता चलेगा, basically, हमें spread operator को भी देखना है, जब हम real world API के साथ work करेंगे, तब आपको destructuring and spread operator को बहुत ही awesome इस पाता चलने हो, all right, guys, this is it, अब मैं यहाँ पर back चलना चाहूंगा, अभी यहाँ पर एक problem है, and मैंने आपको जब बताया था, what is react, उस समय हमने समझा था, react is all about your components, जिसका main fund है, do not repeat yourself, हम एकी same piece of code को बार बार रिपीट करें, like we have our button, फिर button, फिर button, फिर button, फिर button, भाई यह क्या, and एकी चीज़ चेंज हो रहा है, जो मैंने आपको बात आता है, यहाँ पर भी, and that is, खली on click के अंदर dinner, dinner, evening, evening, बाकि सब कुछ तो same है, तो क्यों न मैं सिर्फ एक ही button लिखू, and यह सब कुछ automatic आ जाए, this is it guys, आपको याद होगा, जब मैंने आपको what is react के समय बताया था, explain किया था, react को मैं अब एक डिब आप लिखो गया, आपका सब कुछ बन जाएगा, मैं इस automatic अब सब बनने वाले कैसे देखो, मैंने आपको बता तुछ को है, जब हम यह वाला card component पर work कर रहे थे, same हो मुझे अब यहाँ पर करना है, ठीक है, तो अब मैं क्या करूंगा, गैस, यह जो मेरे unique data है, उसको मैं यहाँ पर set करना चाहूंगा, क्योंकि मैंने आपको आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहूंगा, कि मेरा यह जो navbar है, इसको मैं एक total different component पर add करना चाहूंगा, ठीक है, तो मैं वापस component मेरा basics, new file में जाओंगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूं, navbar, ठीक है, इस्तरके से navbar.js, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूं, react arrow function component with export, this is it, इसको म मेरा divay, इसके बदले मैं लूँगा, syntactic sugar format, मैं यहाँ पर चलता हूं, यह जो मेरा part है, that is, मैं complete navbar, इसको मैं इस्तरके से कर लूँगा, copy, हटा दूँगा, यहाँ पर, ठीक, इसके अंदर मैं paste कर रहा हूं, ठीक है, यह जो portion दिखते है, इसको अब delete कर दो, तो आपको कु एक second, अब यह जो मेरा part है, इसको मुझे import करना होगा, मेरा main component वाले page पर, यहाँ पर, so कैसे, import, आपका यह, from dot forward slash, आपका होना चीए, navbar, this is it, dot just लिखने की need नहीं है, इस navbar component को मुझे यहाँ पर call करना है, and अगर call करना है, तो बच्चों का खेले, अब तो आपको पता च लेकर चलता हो, filter item is not defined, because I need to pass props, and हमने already समझ लिया, how to works with props, same, जैसे हमने menu card के साथ किया, वो ही same मुझे यहाँ पर करना होगा, मुझे इस navbar में, यह जो filter item वाला, यह जो function है, यह मुझे pass करना है, क्योंकि मैं यहाँ पर filter item, जो यह function उसको use कर रहा हूँ, जबकि इसका कोई reference यहाँ पर तो ही नहीं, तो I need that reference, and वो मैं बहुत इजली pass out कर सकता हूँ, with the help of props, so filter item will be equal to filter item, अब आप देखोगी कि हमारा यह जो filter item का यह बार बार repeat जो हो रहा था, यह अब actual में तो वैसे नहीं दिखना चाहिए था, लेकिन वो इसलिए दिख रहा है, क्योंकि यह जो filter item है, जो यह props है, इसको मुझे यहाँ पर define करना पड़ेगा, inside और parenthesis मैं कलिब्रे से use करूँगा, and this is it, अब at least यह जो filter item है, वो मुझे उसका error नहीं आ रहा है, अभी मुझे दो चीज़ बता रहा है, that is set menu data, and then menu is not defining, अब set menu data क्योंकि इसके कारणी है, जो button है, तो यह जो button को तो मैं हटाई देता हूँ, एक बार, तब आप देखोगे guys, थो कम जूम करता हूँ, अब कुछ भी नहीं दिख रहा है, I mean दिख रहा है, लेकिन अब वो all नहीं दिखाई दे रहा है, and यहाँ पर कहाँ एक extra आ रहा है, guys, कुस्तो भी ठीक है, और गैस, आप देख सकते ह हो गया, अब मुझे क्या करना, guys, यहाँ पर सब कुछ सही है, लेकिन अभी भी हम यह same piece of code को बार बार रिपीट करें, जो मैं नहीं चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा guys, मुझे एक array चीए, like, यहाँ पर already, यह एक array, but इसको मैं एक state variable में add करके, मैं loop पे चला दूँगा नफ बार पे, ठीक है, कैसे देखो, यह मेरा x state variable, the help of use state हमने अल्री देख लिए है, तो const मैं यहाँ पर चलता हूँ, const इस तरीके से, यहाँ पर मैं guys, लिख देता हूँ, I unique नहीं लिखता है, let's go with menu, updated list, simply list लिख देता हूँ, set menu list, will be equal to my guys, यहाँ पर मैं 89 की लिखा मैंने, I use state and then guys, simply मुझे अब यहाँ पर क्या लिखना होगा, यहाँ पर मुझे लिखना होगा, मेरा unique list, ठीक है, क्योंकि इस unique list के अंदर guys, मेरे unique category के नाम आच चुके, जिसको मैंने menu list पर pass कर दी, अब यही menu list मेरा जो state variable है, वो मुझे यहाँ पर pass करना पड़ेगा, मेरे navbar पे, अब आपके mind में question आ रहा होगा कि, हम same component में, अगर मुझे दो दो props pass करने रहा, तो मैं क्या करता गा, इस कुछ नहीं करते, again आपका attribute का नाम, I mean आपका props का नाम, आपको calibrates and value pass कर दीनी है, इस तरीके से आप same component पे, दो दो props को pass कर सकते हो, now मैंने दो props pass कर दिये, अब आप कि, अब, इनो, आप सोच रहोंगे कि, मैं यहाँ पे उन दो props को accept कैसे करूँगा, क्योंकि एक तो मैंने already कर लिया है, क्या मैं यहाँ पे comma लिखके से कर सकता हो, guys, इसकी कोई need नहीं, आपको इसी curly presses के अंदर ही, जितने भी आपके props होंगे, खाली comma देना है and then लिखते जा लिया, तो बागी दो automatic बन जाएंगे, क्योंकि हमें same जिसको repeat नहीं करना, खाली content change हो रहा है, same यहाँ पे भी होई है, अगर यह मेरे buttons बार-बार repeat हो रहा है, कुछ change है नहीं, इसमें सिर्फ change हो तो content, breakfast, breakfast, lunch and then lunch, मुझे यह सभी चीजों को युनों बार-बार नहीं लिखन है, do not repeat yourself, जो fund है हो, अब मैं यहाँ पर अपनाता हूँ, कैसे देखो, already हमने देखी चुका था, मेरा यह जो button गुरुप है, ठीक, इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा, मेरा इस तरह के से calibrances, manualist.map method में यहाँ पर call करूँगा, fat arrow function, जो की हमने अल्रेडी देख चुक है, 1000 अब यह जो मेरा button है, इसको मैं copy कर रहा हूँ, and we need to return something, यह मैं आपको बताते है, basic rule है, we need to return every time, ठीक है, and मैंने इस तरह के से button pass out कर दी, this is it, अब मेरे फालतु कि जितने भी buttons थे, यह all वाले को भी मिला के, सबको मैंने controller save कर दिया, यहाँ पर यह जो है, इसकी मुझे कोई नीट नीए, this is it, ठीक है, अब यहाँ से देखना, इतना लिखने मातर से, अगर मैं यहाँ पर चलता हो, तो आप देख सकते हो, मुझे हर जेगे सिप और सिप ब्रेकफास्ट दिखाई दे रहा है, and अब अगर इस पर मैं click भी करता हो, तो मुझे ब्रेकफास्ट का data होंगे, and यहाँ पर इसको हटा कि मैं लिख दूँगा मेरा current element, and यहाँ पर भी जावस्क्रिप्ट के पार्ट को लिखने के लिए current element, and boom guys, see, now breakfast, evening, lunch, dinner, सब कुछ perfectly work कर रहा है, एक चीज़ रहा है, that is all वाला जो मेरा button था, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर top पर अब आप देखोगे, मुझे यहाँ पर गाइस, मैं refresh करूँगा, तो ही मुझे वो all आएगा, and अगर आप भी यह problem को face करें, जहाँ पर आपको hot reloading का problem आ रहा है, बाता तो क्या है, मैं देखो hot reload, जावस्किप्ट यह जो भी problem आ रहा है, यह after version 17 आ रहा है, जहाँ पर इसका रहा है, तो यहाँ पर इन्होंने simply बताएगा, अगर यह problem आपको face हो रहा है, तो आप simply क्या करो, यहाँ पर all right इस पर उन्होंने बताएगा, यहाँ पर चलते है, इस वाले पर, बोटम पर आता है, देखो, आपको एक new file create करना, that is environment variable, and later हम जब API पर work करेंगे, real world API weather application पर, म ऐसे आप अपने secret key को secure कर सकते हो, API key को secure कर सकते हो, with the help of involvement variable ठीक है, इसको मैं copy कर देता हूँ, यहाँ पर में चलता हूँ, आपको अपने project पर right click करना है, new file.env file create करना है, .env, ठीक है, and जब आप इस तरह की secret कर रहे हो तो आपको इसको paste कर देना है, मैंने गलती से evr लिग नहीं हो रहा है, वो ठीक हो जाएगा, तो इतना करने है, मातरा से अब मैं अगर यहाँ पर चलता हूँ, lunch, dinner and then boom guys, अब देख से तो all नहीं लिखाई दे रहे, उसका reason यह है कि हमने यहाँ पर बता दिया, ठीक है, breakfast के लिए breakfast, lunch के लिए lunch, लेकिन all के लिए तो हमने कभी all कर बहुत ज्यादा से बल है, मेरी यह जो category है, ठीक है, category है, उसकी अगर value match कर जाती है, all से, तो मुझे क्या ची है कि मेरा जो यह set menu data है, ठीक है, मेरा जो updated variable है, set menu data यहाँ पर मुझे एक value pass कर देना है, that is complete मेरी menu, ठीक है, इस तरह के से अगर मेरा menu pass कर जाता हूँ, तो यह जो जो भी value होगा, हमारा menu data का current value क्या लाए जाएगा, ठीक है, यही menu data को तो मैं रूप पर चला रहा हूँ, यहाँ पर, and मुझे यहाँ पर एक चीछ करना पड़ेगा, and that is your return, this is it guys, इतना लिखने मातरा से guys, मैं यहाँ पर चलूँगा, breakfast, evening, lunch, dinner, and then all में मेरा सारा data आ चुका है, now, इसका best part यह है guys, कल के दिन अगर आपके API में आपको लगा मुझे अपने restaurant को और बाड़ा करना, इसमें more categories को मुझे add करनी है, तो guys, अब आपको कुछ नहीं tension करना, क्योंकि हमने इस तरीके से code लिखा है, कि मैंने एक new category थापा अगर मैंने add कर दिया है, यहाँ पर भ else, आपको क्या करना पड़ता, आपको यहाँ पर चलके एक और button create करना पड़ता, थापा थापा दो बाल लिखना पड़ता, क्या कुछ नहीं करना पड़ता, but now guys, आप देख सकते हो, सब automatic हो चुक है, सब जो जिसका जो category है, वो ही data आ रहा है, and all में मैं सब कुछ data आ रहा है So this is it guys, हमारा जो basic react jazz था, वो complete हो चुक है, now अब हम देखते है, what is hooks in react jazz, जो कि redux की जगे, almost ले ही चुक है, लेकिन फिर भी redux अपने जगे ठीक है, and यह तो सिर्फ शुरू आता है, मैंने आपको अल्रड़ी इस starting में दिखा है थाम कौन-कौन से project पे work करने वाले, अभी व सब्सक्राइब कीजिएगा, and हमारा यह जो website था, पर technical.com, यहाँ पर मैं सभी source code फ्री में अविलेबल कर रहा हूँ, ता आप जरू check out कीजिएगा, ठीक है, all right guys, I hope आपने थोड़ा rest किया होगा, लेकिन मैंने rest नहीं किया, ठीक है, मैं वापस continue कर रहा हूँ इसको, control है save कर अब मेरा इतना काम हो चुका है, अब मैं क्या करूँगा, कईस यहाँ पर चलूँगा, ठीक है, आपको क्या करना है, right click new folder, and आपको hooks लिख देना है, ठीक है, इस तरह के से आपको hooks लिख देना है, and then enter hit करना, तो आपका hooks करके folder create होगा, उसके अंदर आपको दो file create करना होग style.css, जहाँ पर मैंने already style कर चुका है, and then आपको use state.js लिखना है, जिसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं की है, simple मैंने use state लिखा है, ठीक है, normal, एक div लिए, जिसको एक class दिये रखी है, and then मेरा paragraph, मेरा div, दो div है, ठीक है, and बाकी कुछ नहीं है, मुझे सबसे पहले यह जो मेरा use state, यह दिख कैसे रहूँ, आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, तो restaurant को मैं हटाता हूँ, nap को मैं हटाता हूँ, style को मैं हटाता हूँ, menu, API को मैं हटा देता हूँ, now I have only one file that is use state, मुझे app.js के अंदर जाना पड़ेगा, इसको मुझे यहाँ पर import करवाना पड़ेगा, from. from. forward slash component forward slash hooks forward slash use state, control as save, यह मेरा use state, use state, this is it, and अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, आप देख सकते हूँ, कितना awesome मुझे दिखाई दे रहा, मैं आपको और यह तो दिखाई चुका था, अब दोनों जगे hoover मी hoover मी दिखाई दे रहा, ठीक है, मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर च देता हूँ, DECR, decrement के लिए, यह जो my data है, basically paragraph, ठीक है, मैं एक बार जल्दी से style पर चलना चाहूँगा, एकदम bottom pack पर मेरा जो भी paragraph होगा, उसका color guys, let's go with pure white color, ठीक है, control as save कर देता हूँ, अब देखो मुझे यहाँ पर data आ रहा है, एक problem हो रहा है, यहाँ पर भी मुझे text align center करना पड़ेगा, and I think now this is perfect, and I think एक और problem होगा, मुझे इसकी font size बड़ी करने पड़ेगी, and मेरा CSS में हाथ ऐस तरीके से बैठा हुआ, मुझे ही नहीं वालूं, guys, मुझे फटा-फट हो जाता है, सब कुछ, ठीक है, एक काम करता हूँ, let's go with 60, perfect, now यह एकदम awesome दिखाई द देता हूँ, this is it, चलो, यह मेरा part complete हो चुका है, मुझे increment पर इसको increment करना है, decrement पर इसको decrement करना है, and I think कही ना कहीं मुझे एक और चीज़ लगेगा, style.js पर, and that is, जब भी मेरा यह जो button है, ठीक है, चाहे वो button जैसा भी हो, मैं ऊपर चलना चाहूँगा, यहाँ पर मेरा button यहाँ पर गाईस मुझे क्या करना है, इसका जो cursor है, वो मुझे pointer चीए, and let's go with pointer control, let's save, अब I think perfect, now यह perfect, चलो, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ, again guys, source code free है, तो आपको बिलकुल tension नहीं लेना, ठीक है, and इस पर तो आप बिलकुल जहन मत देना, ठीक है, यह जो कुछ increment पर click करूँगा, तो इसकी value increment होनी चाहिए, ठीक है, मैं यहाँ पर चल का भी फिलाल, मैं यहाँ लिख देता हूँ, 10, इस तरह की से 10 है, तो increment करूँगा, तो 11, 12, 13, जितने से भी करना हो सकते है, अब वो मैं कैसे कर सकता हूँ, तो उसके लिए guys, we have hooks in react.js, आपको यहाँ hooks का अपना एक importance है, like use state, like we have our use state, जो की main हमारा state उसको manage screen में काम आता है, कैसे आता है, मैं अब आपको बाता दो, तो use state, अगर आपको use करना है, तो guys, उसके लिए हमें कुछ spacer hooks के लिए, I mean install install कुछ नहीं करना है, simply guys, आपको लिखना पड़ेगा, इस तरह की से, use state, यह इसके अंदर आपका आता है initial data, मैं आपको अल्रेडी बाता चुका हूँ, आपका आता है initial data, ठीक है, and now यह जो आपका use state है, it returns an array of two elements, ठीक है, it returns an array with two elements, तो उसका क्या मदला होता है, देखो, equal to आपको लिखना है, array हम square brackets में लिखते हैं, तो सबसे पहलो होता है, आपका state variable आपका current data, आपकी current value जो भी होगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ guys, my number, इस तरके से मैं लिख देता हूँ, my number, and उसके बाद आता है आपका updated function, जहाँ पे कल की दिन उस updated function को मैं कुछ भी change करूँगा, तो वो मेरा यह जो state variable इसकी value change कर देगा, फिलाल मेरा initial data जो भी ह होगा, इसकी value होगी, my number will be equal to initial data, and अगर कल की दिन इसकी value मुझे change करनी होगी, इसकी state अगर मुझे change करनी होगी, तो we have our updated function over here, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, set my number, तो जो हमने यहाँ पर लिखा है, खाली उसके आगे आपको set use कर देना, यह convention है, कुछ भी लिख सकते करें, तो आप इस तरके से react लिख सकते हो, आपका यह काम हो जाएगा, initial data is not defined, तो इस initial data को आप directly यहाँ पे, initial data will be let's go with 10, control, save तो guys, अब आपका इस सब कुछ perfect हो चुका, ठीक है, तो यह जो initial data है, वो मेरा my num के बदले हमें मिल चुका है, मैं आप उसको दिखाना अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस तरके से, console.log करता हूँ, अगर मैं आप आप लोगो को दिखा हूँ, my num करके, यहाँ पे इस तरके से, control, save करके, ठीक है, मैं अगर inspect पे चलता हूँ, console पे तो आप देखोगी, मुझे 10 आ रहा है, मतलब यह जो value है, यहाँ पे मुझे 10 जो value हो मुझे मिल रही, ठीक है, अगर मैं set name को मैं copy करता हूँ, control and save करता हूँ, आप देख सकते हो, मुझे कुछ एक function दिखाई दे रहा है, that's why मैं आपको बोलो, यह हमारा एक updated function है, तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे मेरा जो 10 है, उसके बतले मुझे state variable use करना है, ठ फिदर पहले ही हमारा जो project है, Calibrations and Mindum, and now आप बहुत क्लियली देख सकते हूँ, मुझे यहाँ पे 10 दिखाई दे रहा है, and एक और बहुत useful है, that is guys, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, and components पे click करता हूँ, आप देख सकते हूँ, मेरा use state, and जहाँ पे मेरा पहला data 10 आचुका ह तो guys, जो option हमें मिलता है, components उसको install करने के लिए हमारे पास एक plugin है, उसका link आप यहाँ पे bottom पे देख सकते हूँ, आप जरू इसको install कर लिजेगा, उससे हमें, हमारे react application पे कितने हम state use करें, वो सब कुछ आपको पाता चलता है, फिलाल यहाँ पे 10 है, that's why मुझे यहाँ पे simply देखो, यह मेरा एक बड़ डीव है, ठीक है, मैं यहाँ पे चलूँगा, on click, जब भी इस पे मैं click करूँ, तो इसकी value मुझे एक से increment करनी है न, तो मैं guys, यहाँ पे fat arrow function use करूँगा, इस तरके से this is it, and मैं set my num, updated function को यहाँ पे call करूँगा, and यहाँ पे पता मैं क्या करू तो यह जो value है, वो इसमें reflect हो जाएगा, and my num will be equal to 5 है, ध्यान से देखना मैं refresh कर रहा हूँ, इस पे अगर मैं click करते, and बोंगा, इसकी value 5 हो गई, तो अब आपको पाता चला कि इसकी value को जब भी मैं challenge करूँगा, अब इस state variable का current value कहला जाएगा, and फिलाल यह मेरा initial है यहाँ अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, मेरा जो भी my num है, उसको मैं copy करूँगा, plus one कर दूँगा, this is it, it means कि चाहे अब जो भी हो जाए, इसकी जो भी value थी, मैंने उसमें one से increment कर दिया, इसको मैं refresh करूँगा, देखो, 15 है, 16, 17, 18, 19, 20, 20, है ना, यह कितना awesome guys, मतलब थाना, यह कितना cool, ठीक है, इस तरह के से guys, यह आपका काम कर रहा होता है, अब उसी तरह के से, जब मैंने यह करी लिया, alright, मैं इसको क्यों नहीं खिसका पा रहा हूँ, यहाँ ठीक है, this is it, इस तरह के से हो चुका यह, अब यहाँ पर आप देख सकते हूँ, state मेरा 37 आ चुका है, same को मैं करूंगा copy, ठीक है, यहाँ पर इस तरह के से, and यहाँ पर मैं चलूंगा button 2 पर, यहाँ पर अब मुझे क्या करना है, इसको decrement करना है, एक से, तो simple है न, अब खाले मुझे minus लिग देना है, this is it, अब मैं यहाँ पर चलूंगा, देखो, 15, 16, 17, 18, अब मैं यहाँ पर जा कर सकता हूं, and that is, या तो directly मैं यहाँ पर भी condition use कर सकता हूं, ठीक है, देखो, अगर मैं यहाँ पर लिख दू, अब यह बहुत जाद important है, अब आपको ternary operator पाता चलने होला है, that is, कि मेरा यह जो my num है, if its value is greater than, all right, greater than 0, अगर यह होता है, तो आप set my num will be equal to यह जो भी हम increment, I लेकिन अगर यह false होता है, ठीक है, इसको मैंना I think copy नहीं की, तो इसको मैं जल्दी से copy कर लेता हूं, but अगर वो condition false होता है, then my set num will be equal to 0, उसकी value कभी कुछ होगी नहीं, वो हमें से 0 ही रहेगा, simple, अगर मेरा my num जो है, basically यह value, अगर यह 0 से बढ़ा है, 0 भी नहीं, अगर 0 से बढ़ा है, ठीक है, मतलब 1 to 3 है, तो माइनस 1 करते रहो, लेकिन अगर नहीं है 0 से बढ़ा, तो उसकी value 0 ही रहेगा, उससे नीचे हम नहीं जाने देंगे, this is it, इतना ज्यादा simple था, आप मैं एक बार refresh करूँगा, and यह 15 वहती ज्यादा है, अब एक चीज मैं आपको बतात इनिशल डेटा अगर आपको इस तरीके से mention नहीं करना, आप इसको हटा सकते हो, वह जो 15 वैल्यू अब डिरेक्ली यहाँ पर लिख सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पर जानौँचके अब इनिशल डेटा लिख रहा हूँ 0, अब मैं यहाँ पर refresh कर दूँगा, मेरा जो इनिश कर रहा हूँ, देखने, स्टेट चेंज हो रहा है न, तीन था, अब दो हो जाएगा, अब सुनने, अब 0, this is it, so this is call your state management with the help of use state hooks, ठीक है, अब यह जो डेटा है, इसको मैं as it is रखूँगा, क्योंकि use reducer की मतलब से मैं आपको दिखाऊँगा, कि यह कैसे work करता है, लेकिन, अब इसी hooks के अंदर में चलना चाहूँगा, एक new file create करना चाहूँगा, जिसका नाम होगा, use effect हो की, बहुत ही जादे important है, and मैं यहाँ पर .js लिख देता हूँ, ठीक है, and this is it, control as save करना चाहूँगा, अब same हो ही चीज़े, इसी को मैं copy करता हूँ, यहाँ पर, and यहाँ पर म effect है, ठीक है, मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा, I think, यह जो मेरा use effect के बदले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, use effect, function का नाम आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, use effect, again, इस use effect को मुझे f.js पर चलना पड़ेगा, इस तरह के से, dot forward slash, मेरा component forward slash hooks forward slash, मेरा use effect, control as save, and यह जो मेरा use effect, इसको copy करके, यहाँ पर मैं call करना चाहूँगा, ठीक है, यह जो दो portion इसको फिलाल के लिख से hide कर देता हूँ, and this is it, अब मेरा पास सिर्फ एक ही चीज़े, अब guys, आपको मालूम है, जब भी हम WhatsApp use करते है, हमें chats पे एक option आता है, जैसे-जैसे message आ है, तो chats पे 1, 2, 3, व बड़ जा रहा होता है, तो वो functionality अगर मुझे चाहिए, ठीक है, यहाँ पर फिलाल आपको react app दिखाई दे रहा है, बट वो अगर functionality मुझे चाहिए, तो मैं कैसे कर सकता हूँ, इसको as it is रखता हूँ, use effect पे मैं चलता हूँ, फिलाल अब भी मैं अगर click करूँगा, तो इसक effect hooks पे आच चुका हूँ, यहाँ पर बता है कि what does use effect do, by using this hooks, you tell react that your component needs to do something after render, that's it, simple मतलब की एक बार आपका काम complete हो गया, उसके बाद क्या करना है, वो आप use effect को बता सकते हो, इसका मतलब बहुत है कि जब भी आपको वेबसाइट पे विजिट करते हो, suppose वेबसाइट पे मैं तो वो क्या हो रहा, आपने एक बार वेबसाइट पे विजिट की उसके ठीक 5 सेकेंड बाद, एक बार आपने वेबसाइट पे विजिट की उसके ठीक 5 सेकेंड बाद एक functionality आपको अगर add करना हो, तो आप use effect hooks, यह जो I mean यह जो use effect hooks है, आप इसका use कर सकते हो, and इतना याद use effect runs after every render, आपके component में कहीं पे कुछ भी change हुआ, यह आपका वापस rerun हो जाता है, ठेके तो वो सारी चीजों का आमें ध्यान देना है, ठेके तो कैसे work करना है, देखो use effect आपको पता चल गया, the moment आपने website open की, on the spot अगर आपको कुछ changes करना हो, या एक बार आपने website open कर दी, उ इसका मालत भी है कि एक बार आप दवाई खा लेते हो, तो दवाई खाने के बाद कुछ न कुछ side effect अगर होता है, तो वो दवाई खाने के बाद होता है, तो सेम यह वही है, एक बार आपने website visit की, उसके बाद अगर कुछ होना हो तो होगा, else होगा ही नहीं, ठेके, तो यहाँ पर मुझे चलना है, ठेके, एंड इतना एक चीज हमेसे आयाद रखो, जब भी आप hooks use करते हो, एकदम टॉप लेवल hierarchy पर होना चीए, ठेके, तो मैं यहाँ पर चलता हूँ, कॉंस वांस लिखने के कुछ need नहीं है, मुझे, simply we need to write use effect hooks, this is it, so this is our cleanup use effect, जिसके हमें को at arrow function चिपकाना है, and जो है, so है, normal, ठीक है, now, यहाँ पर अगर मैं console.log and high लिख देता हूँ, ठीक है, and मुझे इसको double quotes के अंदर लिखना पड़ेगा, ध्यान से देखना, use effect is not defined, obviously, अब यहाँ पर क्या गरते, दो-दो जगा effects आगे, I mean hooks use हो रहा है, तो मैं directly use state, and then मैं use effects को इस तरिके से मैं यहाँ पर define कर दे रहा हूँ, अब मुझे इसकी लिखनी की need नहीं हो, पर यहाँ पर, control, save, अब यह एकदम perfect है, ध्यान से देखो, मुझे चलना पड़ेगा, console पर, तो मैं चलता हूँ, console ठीक है, and I think, all right, guys, देखो, एक बार तो इसको मैं refresh करते ही, मुझे guys, वो high यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है, and अब इस पर मैं click करूँगा, मुझे वापस high मिला है, देखो, यहाँ पर 2, 3, 4, 5, तो जब-जब मैं इसको चलाते रहूँगा guys, click करते रहूँगा, वो, तो मेरा यह जो use effective, वो automatic call होता रहा था, ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ चलता हूँ, and मैं guys, array dependency use करता हूँ, इस तरगे से, ठीक है, मैंने simply x square brackets add कर दे, it means my array dependency, अगर आप यह empty छोड़ देते हो, इसका मदलब कि जब आप page को website, I mean, अपने website को जब आप first time reload करोगे, सिर्फ उस समय ही वो चलेगा, उसकी बाद नहीं चलेगा, देखो, मुझे एक ब dependency add कर देते हो, तो guys, अब आप जब चाहो, तब run नहीं कर सकते हो, सिर्फ first time ही वो जो use effect यह चलेगा, आपका, तो I hope guys, आपको at least idea आया गया होगा, कि अब आप इसका use का अप करना है, जब आपको website पे कुछ ऐसी functionality चाहिए कि user को सिर्फ पहली बार, जब वो visit करे, तो ही दि होगा यह, and that is guys, देखो, मैं यहाँ पर चलता हूँ, मैं लिख देता हूँ, मेरा document.title, and again यह जो document.title, आपको मालूमेंगा, इस यह क्या है, यह हमारा JavaScript का ही एक पार्ट है, जहाँ पर मैं, you know, template literals इस करूँगा, and मैं इस तरी किसी लिख देता हूँ, chats, and यहाँ पर मैं में चलके dollar, curly braces, and यह जो minor मैं paste कर दूँगा, this is it, अब इससे होगा, यह ध्यान से देखो, यहाँ पर chats आगे, एक दम टॉप पी देखो, इस जगे पर chats है, and बूम गए, जितना मैं click करूँगा guys, इसकी value यहाँ पर increment हो जाना चीदा, but to increment नहीं हुआ, and मालूम है क्यों, because of this वाला, अगर इसको मैं हटा दूँ, अब आपको मालूम है, जब जब हमारा use effect की value, हमारा state की value change होगी, यह मेरा run करेगा, and अगर यह run करता, तो my name, I mean my number, जो वो change होगा, यहाँ पर, ध्यान से देखो, 5 था, automatic 5 होगया, अभी देखो, 0 है, यह 0, 1 करते ही, boom guys, मुझे 1 मिल र and that is your use reducer hook, जो की बहुत ज़ाद important, ठीक है, and already अगर आपने reducer method use किया है, in JavaScript, तो आपको मालूम है कि, यह जो use reducer है कैसे work करता है, and redux में भी जो reducer है, वो ही same यही है, तो अगर आपने hooks अब कर लिया, and use reducer को समझ लिया, आप redux बहुत दीचली समझ लोगे, and अगर आपने already, you know, redux पढ़ चुका है, and आपने वहाँ पर समझा कि reducer कैसे काम करता है, then guys, आपके लिए बहुत बच्चो अलाकिल हो जाएगा, ठीक है, तो मैं hooks पर चलना चाहूंगा, right click new file, and इस तरह किसे लिख देता हूँ, use reducer, reducer.js, same state variable वाला, I mean code, उसको मैं copy कर दूँगा, को copy करता हूँ, app.js, आपको इसको करना पड़ेगा, import.hooks.use reducer, ठीक है, इसी use reducer को copy करता हूँ, यहाँ पर paste, this is it, simple, इतना मेरा काम हो गया है, अब मैं एक बार use reducer को run करना चाहूंगा, and बता रहा है, use reducer is not defined, क्यों भाई, यहाँ पर to use reducer है, यहाँ भी use reducer एक्दम perfectly है and I think यहाँ पर उसको गड़वर्ड होना चाहिए, all right guys, actual में यहाँ पर semi column नहीं चाहिए मुझे, and I think now everything is perfect, perfect, चाहिए, ठीक है, now guys, यही same example, जो मैंने आपको use effect की मदद से करके दिखाया था, वो मैं आपको use reducer की मदद से करके बताऊंगा, and वो आपको decide करना है कि आपको use state पसंद आया, use reducer, लेकिन एक clear cut मैं आपको winner बाता देता हूं, for small task, use state is the best option, and अगर आपको बड़े project के साथ वो करना है, then use reducer is your best option, ठीक है, तो कैसे होगा, देखो guys, what is the use reducer hooks, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूं, not return के नीचे, इसको मैं guys, फिलाल के लिए से कमेंट कर देता same way करता, use reducer, आपको इस्तरके से लिख देना है, it returns an array with two elements, again same, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूं, but, now the difference will be const, आपका जो पहला element होगा, it will be your current state, आपका जो current state, and हम ऐसा state ही लिखते है, and the second will be your dispatch method, तो इस्तरके से मैं यहाँ पर लिख देता हूं, dispatch method, this is it, यह आपको as it is, लि लिख सकते हो, technical लिख सकते हो, खुछ भी लिख सकते हो, लेकिन convention है, आपका current state, आपका dispatch method, and it also takes two arguments, ठीक है, यहाँ पर यह एक ही argument लेता, that is your initial data, but use reducer takes two arguments, सबसे पहला will be your reducer function, and then the second one will be your initial data, again same, यह जो initial data था, यहाँ पर भी आपका यह initial data होता है, यहाँ पर, initial data, ठीक है, so this is it, तो यह जो भी initial data होगा, अब वो state की current value कहलाएगी, and बाद में अब dispatch के थूँ, अब state की value को आप change नहीं कर सकते हैं, जो हम यहाँ पर करते थे, now dispatch is used to trigger your reducer function, dispatch हम use करते हैं, ताकि हम reducer function को trigger कर सके, and reducer के अंदर हमारे पास updated function होगा, जिसके थूँ मैं इसकी value change कर अब देखो कैसे काम कर रहा है, यहाँ पर, यहाँ से देखना है, अब यह जो reducer function है, मुझे इसको define करना बहुत ज़्यादा जरूए, तो इसको मैं directly top पे चलके, const इसर के से लिख देता हूँ, const मेरा reducer, and again it will take two parameters, ठीक है, लेकिन उससे पहले fat arrow function चिपका दूँ, and that will be again current state, and then आपका action type, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ, मेरा action, this is it, all right, now, यह मेरा काम होगे, initial data आप यहाँ पर define कर सकते हो, आपका initial data will be equal to 10, this is it, तो यहाँ पर आपकी value 10 आ चुकी होगी, ठीक है, अब ध्यान से देखना, इस पे हम on click कर रहे थे, and set my num, मतलब मेरा जो updated function ह है, उसके through में इसकी value change कर पा रहा था, ठीक है, increment है, decrement कर रहा था, but reducer क्या बोलता है, ठीक है, आपका जो current state होगा, वो तो यही है, तो आप में क्या करता हो, मेरा यह जो state, इसको copy करूँगा, and my num के बदले, मैं state लिख दूँगा, चलो, at least इतना तो आपको पाता चल गया and oh my god, यह बहुत सारा error है मुझे यहाँ पर, so use reducer को मैं जल्दी से यहाँ पर चलता हूँ, paste कर देता हूँ, this is it, and एक बाए मैं refresh करना चाहूँगा, all right, now यह जो set my num में वो मुझे बता रहा है कि आप इसको define करो, तो वो मैं बहुत easily कर सकता हूँ, ठीक है, तो यह जितने on click as it is, लिखनी सकता है, but उसको रहने दो, अब ध्यान से देखना, मुझे किसी तरीकी से क्या करना है, कि मुझे इसको increment and then decrement करना है, ठीक है, अब कैसे होगा, on click के अंदर हमें dispatch को use करना है, what is dispatch, dispatch मतलब एक बार अगर वो dispatch पे आ जाता है, अपने अगर Amazon, Flipkart में कुछ भी reducer function, ताकि मैं reducer function को call कर सकूँ and उस function के अंदर में पता क्या बोलूँगा, इस reducer function के अंदर बोलूँगा, if मेरा ये जो action का जो type है, ठीक है, अगर my action dot type, एक second type की spelling ही wrong है, will be triple equal to कुछ भी हो, like अगर मुझे increment करना रहा, तो क्या, इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे मुझे बताना पड़ता है, तो अब ध्यान से देखो, ये जो dot type and ये जो dot increment, वो मिलेगा कैसे, वो मिलेगा मुझे with the help of dispatch, तो on click पे मुझे चलना है, ठीक है, यहाँ पे guys, again मैरा fat arrow function होगा, आप चाहो तो लिखो, नान लिखो, तो भी चलता है, लेकिन यहाँ पे guys, मुझे dispatch को call कर करना है, एंड इसके अंदर आपको parenthesis, then callibrasis, and now इसके अंदर guys, we need to write type, type, colon, and then double quotes के अंदर, this is it, and sorry, आपको यहाँ पे उसका type बताना है, कि आपको कौन सा action perform करना है, आपको खाली उसको यहाँ पे बताना पड़ता है, define करना पड़ता है, कि आपको कौन सा action perform करना, आप basically यहाँ पे उसको call कर रहे हूँ, मैंने ICR क्यों लिखा भई, यहाँ पे, मुझे तो लिखना था, INCR, basically increment, तो with the help of dispatch, आप यह बताते हों कि आपको कौन सा action perform करना है, and now with the help of dispatch, जब वो reducer को call करेगा, trigger करेगा, तब यहाँ पे with the help of action.type, उस function को perform कैसे करना है, वो यहाँ पे बताये जाएगा, यहाँ पे function कौन सा होने वाला है, सिर्फ define, हाँ भई, हम match खेलने वाले है, बट यहाँ पे हम actual में match खेलेंगे, ठेके, अब यहाँ पे actual में वो increment की जो functionality है, वो हम लिखेंगे, कैसे, मेरा यह जो भी state होगा, यहाँ पे मैं simply चलूँगा, my state will be equal to मेरा जो copy करूँगा, मैं वापस यहाँ पे आऊँगा, सेम इसको मैं copy करूँगा, ठेक है, copy की, यहाँ पे आऊँगा, on click के बदले, paste, now इस पे मुझे क्या करना है, मुझे decrement करना है, तो मैरा अब action कौन सा होने वाला है, मुझे decrement करवाना है, तो मैंने यहाँ पे define कर दिया, कि अगर ना ही वो increment है, ना ही वो decrement है, but still we need to return something, right, so इस case में वाइस, आपको by default state जो है, वो as it is चिपका देना है, and this is it, तो अगर increment पे क्लिक क्लिक क्या, तो decrement, अगर कुछ नहीं क्या, तो जो state वो as it is रहेगा, so this is it guys, इस तरी के से आपका use review से work करता है, मैं यहाँ पे चलत है, तो मैंने आपको use state में बात आता हम, उसको कैसे tackle कर सकते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा simple है, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर मेरी state की value 0 से कम है, तो यह, वो से मैं यहाँ पे कर सकता हूँ, देखो कैसे है, मुझे सिर्फ इसके लिए करना है, I mean positive में तो जितना भी जाया है, मैं मतलब नहीं negative के लिए करना है, तो यहाँ पे से मेरी यह state है, अगर इसकी जो value है, ठीक है, state is greater than 0, and तो दो condition मैंने यहाँ पी use कर दी, and यह बहुत ही जादे important है, that is, कि state की value 0 से बढ़ा होना ही चाहिए, and साथी साथ उसका जो action.type है, वो decrement होना ही च लेकिन फिलाल 10 है, अब एकदम bottom जाओंगा, end भूंगा, see, now अपमें 0 के नीचे नहीं जा सकता, तो यह है ना कितना awesome, guys, मैं आपको बताए, कि with the help of use state, हम यह सेम चीज़ को सिप एक line के code से कर रहे थे, but with the help of use reducer, हमें बहुत कुछ करना पड़ा, but यह big project में बहुत काम आत तो कल के दिन बहुत सारे ऐसे अलग-अलग बटन आएंगे, आप बहुत इजली यहाँ पर define कर सकते हो, and उसको perform कैसे करना है, यहाँ पर आप उसको declare कर सकते हो, तो यह बहुत ही अच्छा, and बहुत ही useful hook से जो आपको आना ही चाहिए, react अगर आप पढ़ रहे हो, ठीके, and म मैंने आपको बाता दिये, so guys, आपको कैसा लग रहा भी तक, नीचे कमेंट करके जरूर बाताना, and once again guys, अभी तक अगर आपने मेरे awesome चैनल को सब्सक्राइब नी कहा, तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजेग, all right guys, तो हमने हमारा basic समझ ली, हमने हमारा advanced में hooks भी समझ ले, अ सब्सक्राइब करता है, तो यह तो बहुत ही basic था कि हम कुछ भी लिख रहे, वो add हो रहा ठीक है, it's totally fine, कोई भी कर सकते है, लेकिन खासित होगी, यह जब मैं इस पर delete करूँग, apple delete, mango and banana अभी भी उधर ही, चलो यह भी बहुत ज़्यादा basic होगी, लेकिन मैं आपको बाता तो अगर, अगर मैं refresh करता हूँ and boom guys, refresh क्या data अभी भी उधर ही है, इसको मैं वापस copy करूँगा guys, इसको अगर मैं यहाँ पर चलके paste कर दूँगा guys, तो भी मुझे यह data वहीं पर we have local stories का एक section होता है, वहाँ पर आपको click कर देना है and यह जो data आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वो दिखाई दे रहा है because अब यह वाला, आप देख सकते हो, we have a key and then value local stories में होता है, so to do items में हमारे पास से data है, mango and then banana जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, मैं again च click करता हूँ, awesome, आप देख सकते हो, पहले यहाँ का icon कुछ और था, अभी यह update item बता रहा है, banana as it is आचुका है, तो उसको बदे मैं यहाँ पर इस तरह किसे लिख दूँगा, orange and इस पर click कर दूँगा and boom guys, again now instead of banana we have orange and वो ही same orange in place of banana add हो चुका है, यह नहीं totally नया space हम उसको द separate कर लिए, then checklist, cut, thumb, sub, delete हो जाते हैं, देखो, remove all, तो यह जो कुछ हो रहा, animation and all यह तो guys, CSS में react कर लेना देना नहीं, CSS हम बहुत इज़ी लिख कर लेंगे, और मैंने already बाता है कि इसका source code बिल्कुल free है, जरू check out कीज़ेगा, all right guys, अब हम बिना किसी देरी किसको हम start करते है, अब देख सकते हैं, अब देख सकते हैं, component folder जिस पर हम work कर रहे है, मैं वहाँ पर चलना चाहूंगा, ठीक है, right click एक new folder create करूंगा, मैं लिख दूंगा to do react, अब कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ नहीं, मैंने एक new folder create की, यहाँ पर मैं चलके guys, हमारा पहला होगा guys, मैं लिख लिख देता हूं, to do.js, ठीक है, this is it, यहीं पर ही चलके guys, मैं एक और फाइल क्रेट आना चाहूंगा, style.css, इसमें हमारा जो भी style होगा, वो add होने वाला है, and बस हमें यहीं, to do, and then हमारे style, तो मैं आपको guys, एकदम from beginning to advance लेके जाऊंगा, step by step समझाऊंगा, कैसे होने वाल में, ठीक है, तो to do.js में सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें यह same user interface आपको दिखाए देरा, वो हमें चीक है, तो उसके लिख बहुत ज़्यादा simple है, react arrow function component with export पे आपको चल देना है, इस तरह के से आपका यह काम हो जाएगा, and मुझे react the syntactics होगा format, चीक है, यहाँ पे चल होगा कि यहाँ पे हमारा जो CSS है, उसको मैं already पहले ही import कर देता हूँ, ताकि इस hope में मुझे साइस suggestion आजाए class के names जो भी है, so मुझे लिख देना simply style.css, this is it, इतना मेरा काम complete हो चुगा, now मेरा जो main device कंदा है, मुझे सबी चीज़े चीज़े, जहाँ we have image, एक title है, एक input field है we have one button and then again एक और button है, ठीक है, it's super duper easy, तो सबसे बहले में क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस जगे पे ठीक है, and यहाँ पे चलके class name चिपका दूँगा, जो कि मैंने दे रखा child underscore deep करके, and then guys we have our that image यादे आपको, तो वो जो image है हमारे पास तो उसके लिए में जाँगा, यहाँ पे, we have this figure tag, बहुत ही जाथ important है, and this figure tag के अंदर guys, we have this image, ठीक है, as it is, रखता हूँ, आप source, देखो, हमारा जो इसका image होगा guys, मैं बताना चाऊँगा, already मेरे पास images पड़े है, यहाँ पे, यह देखी मेरा public folder, images, and we have this to do.svz, ठीक है, यह जो भी है, इसके देना है, to do.svz, चलो, ठीक है, and यहाँ पे, alt जो है, यह attribute देना बहुत जरूरी है, तो मैं लिख देता हूँ, to do logo, कुछ भी लिख सकते हैं, कुछी ने, control, save, this is it, ठीक है, and उसके बाद आपको यह जो दिखाई दे रहा है, इसको मैं copy करूँगा, ठीक है, यहाँ पे मैं add items करके, ठीक है, so, इस तरह के से मैंने add items लिखी, control, save करना चाहूँगा, अब यह जो मेरा add items है, ठीक है, उस add items में मेरा क्या आने वाला, आप देख सकते हो, यहाँ पे already placeholder में भी हमने लिख रहा है, हमारा input field and the new button, ठीक है, simple ठीक है, यहाँ पे कुछ होंगे, जैसे we have this placeholders, so, guys, placeholder में मैंने यहाँ पे क्या लिखा रहा, add item, right, sorry, आपको windows and then dot press करना, तो इस तरह के से आपको यह option आ जाता है, and यहाँ पे आप लिख सकते हो, guys, कुछ भी like, we have this right all option, चलो, ठीक है, यह मैंने लिखा, and मैं यहाँ पे लिख दूँगा, इस तरह के से add items, ठीक है, मुझ for, form, and then मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, simple, इस तरह के से control, अब मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, that is, control, and then back take, यह जो part है ठीक है, मैं इक बाद dir करके दिखाना चाहूँगा, cd, मैं चलता हूँ, इसके अंदर cls, cls, dir, चलो, सब को c, आप मुझे ख करना चाहूँगा, so, all right, यहाँ पे तो वहा ही निये, all right, to do हो चुका है, इसको मैं copy करूँगा, ठीक है, इसमें क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ, मुझे यहाँ पे चलना पड़ेगा, app.js के अंदर, ठीक है, यहाँ पे चलके ध्यान से देखना, import to do from.forward slash, आपका components.forward slash, आपका to do react, not yet, forward slash, आपका to do react, forward slash, आपका to do, and यही same to do को मैं copy करूँगा, and यहाँ पे जो आपको दिखता है, return, यह जो भी आपका दिखाई देरा syntactic सुगा format में, मैं to do को इस तरह के से pass कर दूँगा, this is it, all right, guys, तो आप देख सकते हूँ कि मेरा actual में यह जो यह already localos 3000 पर run कर रहा था, and अगर आपको doubt आता है, हर कोई बोलता है, localos 3000, ऐसा कुछी ने, आप कहीं पर भी run कर सकते हो, क्योंकि अब भी हम जिस पर work करें, वो मेरा run कर रहा है, localos 3000 पर, यह 3000 पर, यह 3001 पर, so basically, दो-दो server run कर रहा है, यहाँ पर आप लोगों को दिखाने क्लिए, original लिए, जिस पर हम work कर रहे है, चलो इतना मेरा काम हो चुका, मैं again चलता हूँ, हमारे gen mode पे, तो इसका एक shortcut भी है guys, लेकिन मैं फिर भी gen mode के यह कर रहा हूँ, यहाँ पे इस तरी की से, ठीक है, मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा, alright awesome, ठीक है, अभी मुझे वो icon ची होगा, यहाँ पर ठीक है, so input के नीचे मैं चलता हूँ, simple है, ठीक है, and guys, अब यहाँ पर मैं font awesome use करने वाला हूँ, so मैं यहाँ पर चलके इस तरगे से font awesome लिख दूँगा, so we have our font awesome का serial link सबसे important है, पहले तो, यहाँ पर चलके guys, आपको serial link ले लेना है, ठीक है, मैं यहाँ पर चलके जो यह current version इसको copy करना है, ठीक है, आपको क्या करना हो, guys, आपको यहाँ पर चलके यह जो आपको दिखाई देता है, हमारा जो public folder है, index.html में चलके आपको इस तरह की से paste कर देना है, simple, जो मैंने यहाँ पर copy को, उसको paste कर दी, उसके बाद यह जो icons आपको देखता है, Suppose मुझे यहाँ पर क्या icon यूज हो रहा है, ठीक है, मुझे edit वा icon यूज हो रहा है, तो आपको इस तरह की से edit लिख देना है, तो आपको देख सकते वो edit का icon आ जाता है, अगर आपको delete का icon आ जाता है, basically try ऐसे हो, and वहाँ पर जो चीज एड हो रहा है, that is your plus, आपको यहाँ इस तरह की से plus दिखाए देता है, तो आपको यह plus पर click कर देना है, अगर आप plus पर click कर तो यह दिखते है, इसको copy करो, ठीक है, यहाँ पर मैं चलूँगा, simple इस तरह की से paste कर दूँगा, this is it, तो उसके लिए guys हमें यहाँ पर एक और हमारा class है, that is add button, आप आप देखोगे guys अभी भी हमें देखनी रहा है, चलो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ, इतना make से करो यह जो class है, class के बदले, let's go with class name, all right guys, अगर अब हम देखते है, ठीक है, तो अभी भी हमें दिखाई नहीं दे रहा है, I think यहाँ पर fa होगा, all right guys, हमें यह मिल चुगा, बहुत awesome, चलो ठीक है इतना मेरा काम होगे, अब मुझे क्या ची, यहाँ पर एक और button ची, checklist ठीक है, तो वो जो button मुझे ची, तो मैं यह जो div आपको दिखाई देता है, ठीक, इसके बाहर चलूँगा, and ठीक, यहाँ पर मैं ठीक, इसके नीचे चल रहा हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पर चलता देना पड़ेगा, ठीक है, that is your BTN, and then we have our effect, ठीक है, 04, तो यह basically effect का नाम है, एक बार देखते कैसा देखता है, all right guys, आप देख सकते हो, sorry यह नहीं, यह है हमारा, आप देख सकते हो guys, कुछ इस्तिर कीसी दिखाई दे रहा है, and यहाँ पर कुछ और चीज़े होंगे, जो link, and then text, ठीक है, तो इस तरह कीसे लिखना है, guys, यह basically classes मैंने यहाँ पर use किया हुआ है, so मैं चलता हूँ इस तरह कीसे, and यहाँ पर अब ध्यान से देखना है, guys, क्या है, ठीक है, तो basically जब मैं hover करता हूँ, उसके बाद कुछ और दिख के आता है, and that is remove all, ना, तो जो remove all मुझे as it is ने, उसको मुझे span tag के अंदर लिखना पड़ेगा, ठीक है, तो मैं चलता हूँ, span tag, and यह जो मेरा span tag होगा, कुछ इस तरह कीसे, अब आप देखोगे, यह देखो, थाना है कितना awesome, तो जैसा हमारा user interface है, वो तो almost वैसा बन चुका है, लेकिन अब मुझे क्या च लिख देता हूँ, ठीक है, spelling पर आप ध्यान मत दो, यहाँ पर show our items लिख देता हूँ, ठीक है, this is it, and यह जो portion है, यह तो आपको मालूम ही क्या हो रहा है, ठीक है, अब यहाँ पर जो मैंने show our items मैंने लिखा है, ठीक है, यह बहुत जादे important है, क्योंकि अब यहाँ पर मैं चलना चाऊँगा, ठीक है, कुछ class name से जो मुझे देना है, that is show items करके, so item लिखने से अब भी आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, लेकिन गाईस, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक इस तरह के से div use करने वाला हूँ, ठीक है, and यह जो मेरा div होगा, इसको भी होँगा, अब वो जो, यह देखो, मुझे अलड़ी आ गया, मुझे यहाँ पर दो चीज़े है, कि मेरा यहाँ पर user जो भी लिखे वो content, फिर मेरा एक edit का button, ठीक है, इस तरह की से बोल रहा हूँ है, अगर मैं यहाँ पर apple लिखता हूँ, and plus पर click करता हूँ, apple, edit का button, and then delete का ठीक है, and यहाँ पर मैं चलता हूँ, एक div लेना चाहूँगा, div का button, ठीक है, इसको एक class name दोंगा, and that is, मैंने अल्रड़ी यहाँ पर class name दे रखा, to do, python button, ठीक है, all right, this is it, and now it's super duper easy, कि मेरा यह जो icon tag है, इसको मैं copy, sorry, इसको completely copy करूँगा, paste, ठीक है, इतना paste करने मातरा स आप देख सकते हैं, मुझे यह plus symbol दिखाई दे रहा है, है कि नहीं, मुझे यह plus symbol दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे वहाँ पर plus नीची था, ठीक है, यह एक icon दिखता है, and ठीक, इसी के नीचे का, इस मुझे एक और icon लगेगा, तो आप देख सकते हैं, मुझे दो-दो चीजे मुझे दिखाई दे रहे हैं, इस वो दो-दो चीजे मुझे यहाँ पर नहीं चाहिए, ठीक है, and I just realized, we have far, हाँ, यहाँ पर यह अलग-अलग है, ऐसे rounded square है, भरे पड़े तो यहाँ पर, instead of plus, मुझे चाहिए, यह edit वाला button, ठीक है, and यहाँ पर यह जो दिखता है, यहाँ पर अब आपको लगेगा, trash, मैंने आपको अलड़ेडी दिखा चुका है, यह सब आपको मेल जाएगा, and यह जो same चीजी यहाँ पर रहने वाल, देखो, edit मुझे मिल चुका, लेकिन मुझे trash नहीं मिल रहा है, तो वो जो fa, fa, trash, and actual में उसका class का नाम ही कुछ और है, alt है क्या, all right guys, we have this alt and up, आप देख सकतो कितना awesome ही दिखाई दे रहा है, अब मैं चाहूंगा कि यहाँ पर अगर मैं लिखूं, तो वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे, else ना दिखाई दे, ठीक है, almost चलो, मेरा इतना काम हो चुका है, मेरा user interface का काम complete, अब सबसे पहले मुझे क्या करना देखो, guys, इसको मैं refresh करना चाहूंगा, तो हटेगा तो नहीं हो, तो guys, सबसे पहले मेरा काम यह है कि मैं यहाँ पर कुछ भी लिखूं, वो एक state में हम add करे, and उस state के through में one by one यहाँ पर वो data show कराती रहा हूं, ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख रहा ह कि react में, we have this awesome event that is on change, user जो भी लिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर मैं चल के as it is छोड़ रहा हूं, फिलाल के लिए, ctrl as save, अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पर मैं चलता हूं, अब यहाँ पर एक state मुझे create करना है, ठीक है, so const, अब कुछ भी नाम लिख सकते हो, मैं यहाँ पर अब मुझे error ना है, तो इसलिए मैं यहाँ पर चलता हूं, एक कॉमा देखे, use state को इस तरगी से यहाँ पर add कर देता हूं, ठीक है, this is it, आप देख सकते हो कि मुझे इतना कुछ दिखाई देर है, value पर मुझे error दिखाई देर है, basically warning, तो यह जो मेरा input data होगा, वो मैं on change है, जब भी user यहाँ पर कुछ भी लिख रहा है, उसको मुझे one by one store करना है, अपनी state पर, ठीक है, and वो मुझे यहाँ पर state करना है, I mean safe करना है, तो मैं बहुत इजली कर सकते हूं, देखो, set input data, यहाँ पर मैं चल रहा हूं, fat arrow function, and यहाँ पर मैं event pass करूँगा, ठीक है, आ event dot, मुझे अब set event लिखना पड़ेगा, event dot target dot value, ठीक है, control and save, इतना लिखने मातरा से मैं आपको दिखाता हूं कि मेरा सब कुछ perfect हो चुका है, मुझे inspect पर चलना पड़ेगा, यहाँ पर चल रहा हूं, मैं component पर, ध्यान से देखो, मेरा to-do list, ठीक है, आप देख सकते हूं, and sorry, not this one, इस वाले पर चलना पड़ेगा, यहाँ पर inspect कर रहा हूं, ठीक है, आप देख सकते हूं, कुछ error नहीं, सब कुछ perfect है, to-do list, अब देख सकते हूं, मैं यहाँ पर इस तरह की से mango लिखता हूं, and boom guys, आप देख सकते हूं, मुझे mango आ चुका है, अब उसी तरह की से मै plus पर click करूँगा, तो कुछ होगा नहीं, लेकिन mango हटा किया, अगर अप मैं लिख दूँ, यहाँ पर orange, तो आप देख सकते, mango हट यह, लेकिन मुझे orange जा रहा है, तो मुझे इस तरह की से हटाना नहीं है, मैंने इससे previous जो लिखा था, उसको भी मुझे store करना है, उसके बा यह basically camel case convention यह उन्होंने बाता है, set items, simple ठीक है, and मैं यहाँ पर चलके guys, use state इस तरह की से लिख रहा हूँ, simple, control, save, ज्यादा कुछ हाई-5 है नहीं, and फिलाल के लिए मैं यहाँ एक empty array pass कर दे रहा हूँ, that's it, ठीक है, empty array, all that, सब कुछ से यह कोई problem नहीं होगा, अब मेरी studio list मे दो-दो-state variable बन चुक है, एक empty array, अब मुझे one by one यहाँ पर इसको store करना है, and believe me, it's super duper easy, ठीक है, and वो मुझे store करना है, जब मैं plus वाला जो यह add button इस पर click करूँगा, तब मेरा यह जो plus button है, not यहाँ पर, यहाँ पर देखे, मेरा यह जो plus button है, जब मैं इस पर करूँगा, click ठीक है, so on click, मुझे एक function को call करना है, and that is my add item, ठीक है, so add item, and इस तरीके से मत कर देना, automatic को call हो जाएगा, हमें automatic call नहीं करना है, बस simply add item मैंने एक function call की, ठीक है, ठीक, use state की नीचे मैं चलना चाहूँगा, मैं यहाँ पर इस तरीके से लिख जाता हूँ, add the items function, ठीक है, आप क तरीके से हो रहा है, ठीक है, and this is it, all right, ठीक, इसके नीचे मुझे चलना है, guys, ठीक है, यहाँ पर जब मैं चलता हूँ, now, यह बहुत ही ज्यादा simple है, कि अगर input data अगर खाली होता है, तो कुछ मत करो, simple, अगर खाली है, तो क्या add करेंगे, कुछ add नहीं होगा, so मैं यहाँ यहाँ पर एक अलट चपका दूँगा, and that is, keep, please, fill the data, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हूँ, यहाँ पर simple, else, अगर input data में data है, obviously data होगा, जब मैं इस पर click करूँगा, like, जब मैं mango लिख रहा होता, उस समय, ठीक है, तो उस समय हो, guys, मुझे क्या करना, and it's super duper easy, अब dot, dot, यह जो मेरे items होंगे, मेरा यह जो items है, basically, यह मलब dot, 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 x spread operator है, it means कि इसे previous state में, जो भी data था, वो include रखो, comma मैंने दिया, उसके बाद, अब जो भी मैं नया data यहाँ पर fill कर रहा हूँ, वो यहाँ पर add कर दो, simple, ठीक है, तो यहाँ पर जो नया data में add कर रहा हो, तो क् इनपूट डेटा, ठीक है, तो मैं इनपूट डेटा को paste कर दूँगा, this is it, मेरा काम हो गया, अब मैं आपको दिखाना चाओंगा, एक चीज, and इसको मैं refresh करना चाओंगा, and जो apple आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, उसको रहने, दूसरा भी हमें मतलब नहीं, लेकिन ध इसी, यही मैं आपको दिखाना चाता था, देहां से देखो, mango add हो गिया, orange add हो गिया, अब मैं और add करूँगा, वो one by one यहाँ पर add होता जाएगा, अब मुझे खली यह जो state variable है, इसको मुझे लूप चला देना है, and वो one by one यहाँ पर दिखाना है, ठीक है, वो मैं बहुत items.map method, ठीक है, and not mouth, आपको यहाँ पर लिख देना है map, and now यह जो map है guys, हमने already हजाबार देख चुका है, यह तो, बहुत ही ज्यादा simple है, and यहाँ पर चलके, I think मुझे थोड़ा सा zoom कर देना पड़ेगा, आप लोगो खले चलो, perfect, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या लिख element होगा, ठीक है, and I have my index number, this is it, ठीक, इसके नीचे मुझे यहाँ पर चलना है, I need to return something, ठीक है, and वो जो return होगा, आपको पता चल जाएगा, इस तरीके से, and यह जो deep दिख रहा है, इसको मैं completely copy करूँगा, and ठीक, यहाँ पर paste कर दूँगा, this is it, इस तरीके से, now यह जो apple के ब इसी, आप देख सकते, mango and orange मुझे आ चुका है, यहाँ से हटा के, अगर आप मैं apple लिख दू, and plus पर click कर दूँगा, तो apple add हो गया, तो कितनी easily हमने to-do list create कर लिया, इतिना तो भी, लेकिन एक warning मुझे दिखाई दे रहा, each child reader list should have a unique key, अब क्या ही कर सकते, unique key, इसलिए मैंने यहाँ पर index लिया है, ताकि मेरा यह जितने भी deep दिखाई दे रहे है, उन सब पर unique key होना ही, चाहिए सुखी attribute ले रहा हूँ, and मैंने यहाँ पर index pass कर दी, अब वो गयाप हो जाएगा, ठीक है, एक बार मैं refresh करना चाहूँगा, and वो गयाप हो चुका है, perfect सब कुछ, apple and plus करत लेता हूँ, set input data को लेता हूँ, and यहाँ पर मैं जो भी data change करूँगा, वो reflect हो जाएगा, हमने अल्यडी पढ़ाई है, what is your status, and अब ध्यान से देखने हम इसको refresh करूँगा, data सब उनने आला है, क्योंकि अब देख हमने local storage इस पर implement नहीं किया, अभी करेंगे इसके बाद, ठी मैं अब यहाँ पर वापस नए add कर सकता हूँ, mango, and plus पर click करूँगा, mango, तो थाना है कितना awesome, ठीक है, इतना मेरा काम हो चुक है, अब मुझे delete पर work करना है, and delete मैं तब ही कर सकूँगा, जब each individual element का मुझे id मालूम होगा, कि इसकी id कि है, ठीक है, suppose मुझे mango delete करना है, and मैं mango प पता तो इसको आप कैसे add कर सकते हैं, ध्यान से देखो, यहाँ पर guys मैं चलता हूँ, const, ठीक है, मैं यहाँ पर एक new object create करूँगा, and मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, my new, input, my new items, my new input data लिख देता हूँ, चलो, ठीक है, input data, ठीक है, all right, input data will be equal to object, जिसमें we have first our id, because यह key value प पड़ा है कि कैसे date के साथ हम work कर सकते हैं, new date, ठीक है, dot, I think मुझे यहाँ पर यह नहीं लगेगा, ठीक है, हम already JS के ही part के साथ खेलें, get time, ठीक है, all right, two string मुझे convert करना पड़ेगा, perfect, and उस तरीके से कहीं, मुझे अब यहाँ पर एक name attribute लेना है, and उस name attribute पर यह input data में pass कर दे अचाओंगा, this is it, मेरा account complete, अब यह जो my input data है, ठीक है, उसके अंदर मुझे यह नाम को यहाँ पर show करवाना है, इजेगे पर, ठीक है, तो वो मैं कैसे करूँगा, देखो, मैं चलता हूँ my input data, मुझे लिखनी की जौत नहीं है, मेरा जो items को जब मैं loop चला रहा था, ठीक ह यहाँ पर देखना, अगर मैं लिखता हूँ apple, and plus करता तो मुझे apple आ गया, mango लिखता हूँ, तो मुझे mango आ गया, तो यह मेरा perfectly work कर रहा है, ठीक है, इतना awesome, but अब एक best option ही हो गया हमारे लिए, that is की, मैं अगर यहाँ पर चलता हूँ, अब जहाँ पहले खाली apple, mango, orange मुझे मुझे मिल रहा था, I have one more new ID associated with them, and that is की, एक unique ID मुझे मिल चुगा है, and the best part ही जो unique ID, यह हमेसा different होगा, क्योंकि time तो आगे बढ़ेगा, time कभी समय, किसी के लिए रूपता नहीं, वो हमेसा आगे बढ़ने वाला, तो यह जो value, यह always greater greater बनता ही जाएगा, ठीक है, तो ID मुझ मेरा delete button है, on click में चलूँगा, यहाँ पर, so मुझे यहाँ पर एक ID पास करना होगा, तो मैं fat arrow function यूश करूँगा, else guys, वो automatic loop पे चला जाएगा, जो हम नहीं चाहते, so मैं लिख देता हूँ, delete item, ठीक है, and मुझे यहाँ पर मेरा जो भी current element होगा, ठीक है, dot उसकी जो ID होगी ठीक, this is it, अब मुझे यह index की need नहीं है, यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि अब मैं यहाँ पर, directly स्थर किसी मेरा जो भी current element, dot ID होगा, उसको मैं हर एक क्यूनिक ID यहाँ से directly provide कर दे रहा हूँ, this is it, तो यह जो delete item है, इसको मैं copy करूँगा, ठीक, इसके नीचे मैं चलना होँगा, यहाँ पर, ठीक है, मैं लिख देता हूँ, how to delete item section लिख देता हूँ, मैं simple, ठीक है, control है, save, and now, const, delete item, यह बहुत ही जाता, simple है, guys, आप लोगों को मजा जाएगा, and यहाँ पर, आप guys, मैं ID पास करूँ, this is it, एक काम करता हूँ, index पास कर देता हूँ, index number, तो basically, user न और ठीक, इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा, and यह बहुत ही ज्यादा simple है, बहुत ही ज्यादा, const, updated, item will be equal to, मेरा जो भी items होगा, ठीक है, उस पर मैं क्या करने अलोगा, मैं एक loop चलाँगा, with the help of filter method, same होई है, map की तरह है, लेकिन यह filter out कर देगा, ठीक है, तो filter के अंदर भी वही same चार argument हूँगा, अपका current element, आपका id, किस array के साथ आपको work करें, so current lm, ठीक है, मुझे यहाँ पर अब guys, उसकी need नहीं है, index id, किसी की भी need नहीं है, मैं simply यहाँ पर चलना चाहूँगा, and return करना चाहूँगा, मैं, मेरा current element.id जो है, वो अगर इस id से match हो जाता है, if it is triple equal to मेरा यह जो भी index मैंने pass कर दी, this is it, ठीक है, तो इसका मलत भी है कि अगर मेरा current element इस index से match हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ वो ही element को हम return करेंगे, लेकिन नहीं, मुझे जो id match हो रहा है, उसको return नहीं करना है, उसको छोड़ के बाकी के सब return करवाने, so मैं यहाँ पर not equal to operator use कर रहा हूँ, and I think मैं यहाँ यहाँ पर double use नहीं कर सकता, perfect, अब user ने जिस पर भी click क्या होगा, उसकी id मैंने get की, यहाँ पर, and मैंने loop चला दिया, मेरे जितने भी items थे, उसमें मैंने यह चेकिया कि कि किसका id हमारे user ने, जिसको click की, उसकी id से match कर रहा है, and जिसका भी यह match हो गया, उसको छोड़ के, सिर्फ और सिर्फ उसको छोड़ के, बाकि सब वो return कर जाएगा, in the form of array, and जो भी in the form of array आपको मिलता है, तो उसके लिए guys, again we have our set items, simple, ठीक है, and यहाँ पर guys, अब यह जो मेरा updated item है, उसको मैं pass कर दूँँगा, updated items लिख देता हूँ, ठीक है, control, let's save, this is it, मेरा काम हो गया, इसको मैं एक बार refresh करना चाहूँगा, delete का walk हो चुका है guys, so apple, ठीक है, मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा, इस तरगी से mango, अब यहाँ से देखना, सब कुछ हो चुक है, the moment मैं orange पर click करता हूँ, यहाँ पर भी आप देख लिजेगा, orange पर click करत संता, उसको भी complete कर लिया, now checklist, remove all, सब को remove करना है, ठीक है, यह बहुत ही ज़्यादा simple है, आप देख सकते हो, यहाँ पर, so मैं यहाँ पर button पर चलूँगा, on click, बहुत ही ज़्यादा simple है, on click में मुझे सब को remove कर देना है, so remove all, मैं directly ऐसे तो लिख नहीं सकता, ठीक है, एक का all the elements, आप कुछ भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है, control है, save करता हूँ, spelling आपको एक दम सही लिख देना है, all right, perfect, चलो, ठीक है, मैं यहाँ पर चल रहा हूँ, जब इस तरीकी से, तो मुझे सब डिलेट कर देना है, and सब डिलेट करने का मतलब क्या होता है, यह जो पोर्शन को, तो वो जो है, updated function है, हमारा, किसके लिए, for this state variable items, इसकी value अगर totally हम empty कर देते, तो automatic इसकी value totally empty हो जाएगी, and यही अगर empty हो गया, तो यहाँ पर तो कुछ दिखे गई नहीं, बस यही fund है, ठीक है, अब मैं इसको refresh करना चाहूँगा, एक बार, तो मैं लिख देत होगे, so हमने अभी तक क्या क्या देख लिए, हमने addition देख लिया, हमने delete देख लिए, हमने remove all देख लिया, now we need to understand कि local storage कैसे work कर रहा है, क्योंकि चाहे data हम जितना भी add करें, कल की दिन, अगर हम गलती से इसको एक बार refresh कर देते, data गायब हो जाता है, मुझे वो मेरे local storage पर च basically यह जो मेरा items इस पर हम data के साथ इनों delete करवा रहे हम उसको add करवा रहे, तो जब-जब मेरा यह जो item वाला state variable इसकी value change होगी, मैं चाहूंगा मेरा data जो local storage पर automatic save कर दे, and automatic जब भी बात आती है guys उसके लिए हमार पास एक option है that is use effect hooks in react ठीक है, तो हमें warning ना दे, इसलिए मैं यहाँ पर use effect लिख लेता हूँ, ठीक है, एक दम bottom पर मैं चलता हूँ, adding local storage आप कुछ भी लिख सकते हूँ, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, तो simple इतना हो गया, so मैं चलता हूँ use effect, हमने already use effect भी देख लिया था है कि नी, तो मैं यहाँ पर input को मैं हटाना चाहूँगा, यहा दूपर दूपर is local storage, dot आपको खाली set item लिख देना है, items की भी निट नहीं है, and this is it, and आपके जो local storage यह work करता है, in the form of key value pair, and इस पर हम से भी string यह पास कर सकते है, और कुछ नहीं, ठीक है, लेकिन मेरा ही जो input data है, वो हमें नहीं idea क्या वो string है, क्या वो एक area, ठीक है, we want to make sure क वो string ही हो, so we have this key, and then we have this value, and मैं आपको दिखाना चाहूँगा, कि अगर मैं आप लोगों को यहां पर लेकर चलता हूँ, मैं अगर आप लोगों को application पर लेकर चलता हूँ, कम जूम कर देता हूँ, यहां पर local storage पे एक दम bottom पे अगर आपको दिखाँ, तो बहुत clearly देख सकत मैं यहां पर लिख देता हूँ, my to-do list, ठीक है, here हम यह जो items उसको pass करना पड़ेगा, ठीक है, so मैं items pass कर देता हूँ, अब देखने वाली बात है कि जो मेरा item से वो तो एक air है, लेकिन हमें यहां पर तो एक string पास करना है, ठीक है, so आप इस तरीके से, you know, square brackets, sorry, parenthesis के अंद होने माला, ठीक है, मैं refresh करूँगा, अब देख सकते हूँ, my to-do list अलड़ी आ गया, यहां पर यही है, my to-do list, zoom कर देता आप लोगों के लिए, यह देखो, my to-do list आ चुका है, मैं यहां पर लिख दूँगा, apple and boom, इसी देखो, मेरे यहां पर apple आ चुका है, यह देखो, उस सिर्फ मुझे data get नहीं करना है, I mean, सिर्फ data को set नहीं करना है, मुझे data get भी करना है, मुझे data वहां से चाहिए, and यहां पर मुझे को add करना चाहूँगा, ठीक है, तो उसके लिए पता मैं क्या करूँगा, उसके लिए यह जो empty array जो दिख रहे है, यहां पर का, मैं एक function call करन मैं, मैं top पर चलना चाहूँगा, now get the local storage data back, आप कुछ भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, and const, इस तरी किसे मैं चलता हूँ, refresh करता हूँ, all right, perfect, देखिए, अब यह बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, const मैं यहां पर list लिख देता हूँ, local storage, oh my god, यह यह गया हो यह था, local storage dot get item, this is it, and यहां पर खाले आपको, मतलब, जूस की की है, वो हमें pass करना रहता है, मतलब, वो मुझे चाहिए, तो की क्या था मेरा, यहां पर my to-do list, copy and then paste, this is it, अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, कि if, अगर मेरा to-do list में data अगा रहा होगा, तो ही, मुझे data को pass करना है, वहां पर add करना है, ठीक है, तो मैंने if list तो लिख ली, and मैं अब return करना चाहूँगा, मेरे इस list को, अब अगिन यह जो list है, guys, वो मुझे string के format में मिल रहा होगा, लेकिन हमें तो चाहिए एक array, क्योंकि मैं directly उसको यहां पर store करने वाला हूँ, देखो न, मेरा as a current data ही मैं इसको मानने वाला हूँ, तो again guys, parenthesis, and again we have very awesome method of json, and that is json.parse, मुझे array के format में इमिल जाएगा, and else, if there is nothing, and अगर मुझे कुछ data नहीं मिला, तो return मैं empty array रख दूँगा, this is it, हमने local stores में data को add भी किया, वहां से data हमने get भी किया, and यहां पर मैंने set भी कर दिया, ठीक है, पस इतने ही करना था मुझे, यहां पर इसको मैं एक बार रिफ्रेस करना चाहूँगा, अलाकि करने की need नहीं रहती है, apple लिख रहा हूँ, यहां पर चलता हूँ, mango, plus, ठीक है, अभी दियांस देखा, आप मैं रिफ्रेस करूँगा, and boom, इस data भी उदर ही है, मैं mango delete कर लेकिन फिर से रिफ्रेस करूँगा, data अधर ही है, तो मेरा यह local storage का work complete हो चुका है, अगर मैं इस पर plus कर देता हूँ, तो user ने mango पे क्लिक किया, या apple पे क्लिक की, मुझे पाता कैसे चलेगा, मुझे सबसल्द उसकी ID gate करनी की user किस field के element को delete करना चाहता, suppose apple लटेगे, once अगर इस पर हम click करते, तो ID हमने get कर लिए, पहला step, दूसरा step यह होगा, कि जब हमने get कर लिया, तो वो जो apple मुझे यहाँ पे दिखाना है, और इसकी जो value उसको toggle करके, instead of plus मुझे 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 आपडेट वाला symbol दिखाना है, तो सबसे पहले गाईस मुझ अगें fat arrow function, and then मैं जाओंगा यहाँ पे, and इस तरह किसे लिख दूँगा, edit item, ठीक है, and let's go with camera case convention में चलता है, इस तरह किसे this is it, अब यहाँ पे भी मुझे वही save, मेरा जो current element dot ID, ठीक है, तो इस तरह किसे मेरा यह काम complete हो चुका है, अब यह जो edit item में, इसको मुझे यहाँ पे define करना पड़ेगा, ठीक, इसके नीचे में चलता हूँ, delete के ठीक ऊपर, ठीक है, add items के नीचे में चलता हूँ, simply यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, added the items, ठीक है, आपको जो लिख सकते हैं, again spelling जो wrong होता है, बिल्कुल भी धहन मत दो, alright, यहाँ पे में चलते है, once added items, fat arrow function, again अपका इस तरीके से, and यहाँ पे guys, मैं again index pass करना चाहूँगा, as a parameter, ठीक है, अब हमें क्या चाहिए कि guys, एक second, आपको इसको एक बार refresh कर देना, ठीक है, यहाँ पे जब भी मैं कुछ लिखता हूँ, suppose मैंने लिखा apple, and plus पे जब मैं click करता, तो हमें वो मिल जाता, ठीक है, लेकिन जब मैं edit पे click करूँगा, मैं किस पे click कर रहा हूँ, उसका id क्या है, वो मुझे get करना, वो मुझे find करना, out of multiple to-do list के items, जो भी हमारे इसके अंदर, तो मैंने किसको click क्यों मुझे find out करना, and मैं बहुत इजली कर सकता हूँ, because I already have the index number, and मेरे पास वो item से जिसके अंद हो, guys, top पे link देखे, उसमें आपको सब मिलेगा, ठीक है, तो basically अब हम JavaScript में find method है, उसको इसको करेंगे, यहाँ पे, so मैं simply लिखता हूँ, इस तरह किसे c o n st const, मैं लिख देता हूँ, item underscore to-do underscore edited लिख देता हूँ, ठीक है, edited, चलो, ठीक है, will be equal to, guys, देखो, items dot, same, we have our find method, ठीक element, you know, index, सब कुछ होगा, यहाँ पे भी, so let's go with current element, इस तरह किसे, ठीक है, बाकि मुझे ज्यादा कुछ निची है, क्योंकि इसके अंदर सब कुछ है, अब मुझे क्या return करना गा, I need to return मेरा यह जो current element, dot, उसमें जो id है, ठीक है, क्या वो match करता है, I mean, वो मुझे match करवाना ह है, इस index id से, this is it, तो मैंने बहुत ही simple एक क्वेरिफायर कर दी, that is कि मैंने मेरे items के अंदर जो भी है, find out किया, इन उसकी id, इस id से match करानी चाहिए, ठीक है, तो obviously वो match हो जाएगा, and अगर वो match हो जाता, तो मुझे अब एक ऐसा state variable चाहिए, जिसमें मैं उस id को pass कर सकूँ, ठीक है, so मैं top पर चलना चाहूँगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, const edit item, ठीक है, मैं इस तरह के से is edit item, and यहाँ पर मुझे set is edit item में लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर इस तरह के से will be equal to use state, ठीक है, and all at perfect, this is it, as it is रख रहा हूँ, फिलाल इसको मैं empty रख दे रहा हूँ अब यह जो मेरा set is added item है, इसको मैं लेके यहाँ पर चलना चाहूँगा, and यहाँ पर वो जो id है, उसको मैं pass करना चाहूँगा, this is it, and instead of id मैं guys directly चाहूँ तो यह index भी pass कर सकता हूँ, यहाँ पर, simple ठीक है, and मैं यहाँ पर एक और चीज़ करना चाहूँगा, that is कि मेरा यह है, जो भी मुझे मिला, id के through, मुझे जो भी data मिला, मुझे उसके नाम को यहाँ पर add करवाना है, मतलब अगर मैं इस पर plus करता हूँ, अगर मैं apple लिखता हूँ, ठीक है, and अगर इस पर मैं click करता हूँ, तो वो apple यहाँ पर आ जाता है, यहाँ पर जो भी है, वो data वापस उ मुझे मिला, ठीक है, जो भी मुझे data मिला, उस data.name, क्योंकि मुझे नाम तो है, उसके पास, तो इस तरी के से कहाँ, मेरा यह काम हो गया, ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ पर उसको toggle भी करवाना है, ठीक है, इस जिगे पर आप देख सकतो icon change हो जाता है, ठीक है, तो उसके ल will be equal to use state, ठीक है, इस use state, एंड यहाँ पर जो मैं current value false लिखने वाला हूँ, इस तरी के से this is it, ठीक है, तो अब totally हम एक conditional rendering यूज़ करेंगे, basically ternary operator, जहाँ पर toggle button के basis पर हम दिखाएंगे, कि हाँ भी मुझे edit का button चाहिए, या plus add वाला item का जो button है, वो मुझे लगेगा, ठीक तो मैं इसकी value true करना चाहूँगा, यहाँ पर this is it, चलो ठीक है, अब जब इसकी value, toggle button की value true काब होगी, जब मैं edit button पर click कर दूँगा, क्योंकि तब है मैं उसको true रख रहा हूँ, ठीक है, अगर उसकी value true है, मतलब मैं edit करना चाहता हूँ, अगर मैं edit करना चाहता हूँ, ternary operator, toggle button अगर true होता है, ठीक है, हमने ternary operator देख लिया, अगर नहीं देखाता तो यह इस्तर किसम बहुत इजली कर सकते है, यह, अगर वो false होता है, वापस चिपकाऊंगा, लेकिन अब यह वाली यहाँ से मैं हटा दूँगा, ठीक है, ठीक है, तो toggle button अगर true हो रहा है, मतल मुझे यह वाला icon यहाँ पर उसका ना पड़ेगा, copy and then paste, this is it, मेरा काम हो गया, this is it guys, मेरा काम यहाँ पर complete हो चुका है, मैं स्तर कैसे यहाँ पर जाओंगा, यह है मेरा exactly, ठीक है, ध्यान से देखो, अब अगर इस पर मैं click करता हूँ, boom guys, apple मुझे मिल रहा है, mango पर मैं click कर तो apple मुझे मिलता है, यह change हो जाता icon, ठीक है, अब मैं यहाँ पर test लिख दे रहा हूँ, या update, लेकिन अब again इस पर मैं अगर click करता हूँ, and guys, आप देख सकते हूँ कि उसको update करने के बदले, उसने as a new element to add कर दे, मुझे वो नहीं चीए, मैं चाहता हूँ कि apple है, तो apple के ब quality होना नहीं चाहिए, अब ठीक, इसी के नीचे में चलूँगा, एक और data मैं यहाँ पर चिपकाऊँगा, जहां से देखो guys, else, if अब यहाँ पर और condition उसने वाला, that is, कि input data खाली नहीं होना चाहिए, input data में कुछ न कुछ होना चाहिए, and अब हमारा यह जो toggle button है, अगर यह true है, ठीक, obviously true है, क्योंकि हम जब उस पर click करते हैं, तो उसकी value true हो जाती, and अगर यह true होता है, तो उस समय मुझे क्या करना है, यह जो data है, सिर्फ और सिर्फ apple पर अगर मैं click करता हूँ, and यहाँ पर आप मैं कुछ भी लिखूँगा, तो वो apple पर ही change हो, बाकी को कुछ ना change क करे, तो again मुझे यहाँ पर find out करना पड़ेगा, कि मैं किसके ID के data का जो dot name वाली जो property है, उसको change करना चाहा हूँ, तो that's why मैंने यहाँ पर लिख दिया, input data अगर है, and toggle button अगर true है, and it true तब ही होता है, जब हम इस पर edit पर click करते, so उस समय के लिए मैंने अलगी, यहाँ पर code मैं लिखना चाहूँगा, and that is again, जो भी मैं set items में लिखूँगा, वो items पर reflect होगा, जो कि हम यहाँ पर दिखा रहेते हैं, कि यहाँ पर guys, again मेरा parenthesis, अब ध्यान से देखो, मेरा यह जो items है, sorry, यह जो मेरा items है, dot वहाँ पर मैं map method चलाने वाला हूँ, ठीक है, that arrow function इसके and अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दो कि, if मेरा यह जो current element के अंदर जो ID है, अगर वो match हो जाता है, मेरे इस से, यह जो is edit item है, क्योंकि इसको मैंने ID पास की न, यहाँ पर देखो न, मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर index number पास कर दे रहा हूँ, set is edit item में, उसको मैंने इसक अंदर items के अंदर वो present है, वो ID वाला variable जो भी है, अगर वो present है, तो मैं return करना चाहूँगा, देखो guys, return बहुत इजली कर सकता हूँ, curly braces, dot dot dot, जो भी मेरे current element में, जो भी previous data है, so है, मुझे उसको कुछ नहीं करना है, नहीं छेडना है, लेकिन जिससे यह ID match हो गया, उसकी ज change करके update करना होगा, मेरा यह जो भी input data वाला नाम है, क्योंकि मैं यहाँ पर कुछ भी लिखता हूँ, ठीक है, मैंने कुछ भी लिखा, वो मेरा एक input data है, और वो इस पर reflect हो जाना चाहिए, फिलाल यह previous वाला मैंने आपको दिखा, इसलिए यह on the spot हो गया, यहाँ पर यहाँ आपको जो आपका current element चिपका दो, अब उसी के साथ अगर मैं यहाँ पर चलूँगा, देखो, अब इस पर मैं क्लिक करूँ एपल पे, and मैं यहाँ पर done finally लिख देता हूँ, and click करता हूँ, and boom guys, see now apple done finally मेरा काम हो चुक है, लेकिन अभी भी यह देखो guys, icon अभी भी वही है, and यहाँ पर जो मैंने लिखा वो अभी उधरी पड़ा हूँ, ठीक है, वो सब मुझे नीची, तो इन तीनों को मैं copy करूँगा, ठीक है, copy करूँगा, ठीक, इस जगे पर आना चाहूँगा, current element यह आपको जो दिखता है, इस तरिक है, sorry, set items, ठीक, उसके नीचे आपको चलना आप चाहो तो empty छोड़ सकते हैं, एक काम करते हैं, इसको गाइस, एक empty array ही रहने देते हैं, लास्ट का यह जो value होगा, इसको again मैं कर दूँगा, false, ताकि next time जब मैं add पर क्लिक करूँ तो वो इस वाले else portion पर आके अपना काम कर गए, control यह सेप करना चाहूँगा, एक बाइन जोगी है, and checklist में सब कुछ delete, मैं वापस आपको सब कुछ करके दिखाना चाहूँगा, and मैं यहाँ पर ले चल की, and guys हमारा गाम हो चुका, इतने ही हमें इसमें करना था खाली, लेकिन आपने देखा गा, इस बहुत कुछ था, इसमें हमने बहुत कुछ समझा, हमें पाता च यहाँ पर आ चुका, अभी फिलाल यह नल है, यह false है, but the moment मैं mango पर क्लिक करूँगा, हमने क्या करना है, इसकी value को set करना, इसको एक ID देना, इस वाली state variable को, इसकी value true हो जाएगी, ठीक है, द्यान से देखो, and boom guys, अब इसकी value true हो गई, इस पर हमें एक ID मिल चुका, इस state पर मता चल चुका, कि मैं mango को edit करना चाता था, mango editate में यहाँ पर लिख देता हूँ, इस तरकी से, ठीक है, अब देख सकतो, mango editate, यह हमारा वो input data है, इस पर click करते, boom guys, वापस यह false, यह null, यह data empty हो गया, यही same तीन चीस तो मैं यहाँ पर की है, so कैसा लागा guys, and checklist पर click करूँग आना guys, and I hope आपको बहुत कुछ नहीं सिखने मिला होगा, इस project के through, all right guys, अब हम हमारे final project में आचुके, react just in one video कहाँ ठीक है, आप देख सकतो, बहुत ही ज्याता awesome दिखाई दे रहा, and the best part, दुनिया में किसी भी कोने का, city, state का नाम, या country का नाम, अगर आप यहाँ पर सर्च आप कैसे कर सकते हो, ठीक है, तो by default हमें पूरा मिलते हैं, वाब पस इसको refresh कर रहा हो, तो by default आपको पूरा, क्योंकि में पूरे में रहता हूं, तो आपको में बता हूंगा, कि by default आप अपने area का नाम कैसे रख सकते हो, and once then आपको लगे, नहीं मुझे पूरा नहीं मुझे आपको बच के 17 मिनिट में, अब देख सकते हैं, अब देख सकते हो, अगर आप का वक करेगा, सिर्फ दिल लिखते हो, अगर आप लिखते हो, like Tokyo ठीक है, जापान, अगर हम देखते हैं, तो आप देख सकते हो, जापान में क्लावडी है, तो आइकन अगें चेंज यतना degree temperature ह हो रहा है, humidity pressure, आप देख सकते हो, टाइमिंग हमने अपना ही रखा है, अब जापान का टाइमिंग ला सकते हो, कोई बड़ी व्यात नहीं है, लेकिन वो API में वो है ही नहीं, हमारे उस API में वो है ही नहीं, ठीक है, लेकिन फिर भी यह जो हम API वोक करने वाले है, इस यह रि करना चाहते हो, कि मालब, it's totally up to us, लेकिन हम city का जो नाम है उसके थुरू करेंगे, और सबसे जाद इंपोर्टेंट यहां पर होता है, हमारे लिए API की ठीक है, तो वो API की है, आप कैसे credit कर सकते हो, मैं अब भी आपको बाता दो, ठीक है, आपको at least पाता चलिक हमारा final project करने वाले है, यहां पर ठीक है, आप हम बीना किसी देरी के वीडियो को start करते है, आप देख सकते हो, हमें क्या करना है, सबसे पहले इस website पर visit करना, openweathermap.org, ठीक है, यहां पर simply visit करना, आप देख सकते हो, वीनोध आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने और इस पर registration कर आपको भी registration करना, अगेन मुझे इन्होंने कुछ sponsor किया, नहीं मैं तो बस बता रहा हूँ, यह API यही से मिलता है, आपको login करना जरूरी है, ताकि आपको API मिले, ठीक है, तो simply आपको again इस पर click करना है, वीनोध आपको जो आपका नाम दिखाई देगा, वहां पर right click, left click, कु इस पर आप click करोगे, तो guys, यहाँ पर आपको अपना खुद का चाय तो आप generate कर सकते हो, ठीक है, मैं यहाँ पर चलके guys, कुछ भी लिख सकता हूँ, like मैं लिख देता हूँ, react API, ठीक है, मैंने क्लिक की देखो guys, मेरा react API, एक new API क्रेट हो गया, ठीक है, इसको मैं copy करूँग इतना ज्यादा simple है, ठीक है, हमने यहाँ पर copy कर दी, then guys, आप आईए pricing पर, ठीक है, pricing पर आईए आपको पता चलेगा, कि यहाँ पर मलदब options बहुत है, and we have this free option, and हम free वाला यूज करेंगे, तो get API की, इस पर मैंने again click कर दी, आप बता रहा है कि you are already sign in, obviously हम sign in हो चुके है, then guys आपको simply API पर click कर देना है, once again, जब आप API पर click करोगे, तो current weather data, ठीक है, आप देख सकते हो, यहाँ पर सब आपको मिलेगा, ठीक है, हमें current weather data से मतलब है, and यहाँ पर आपको simply API docs पर click कर देना है, the moment आप इस current weather data के API docs पर click करते हो, now you have multiple options, कि आपको इस API को किस थरीके से use करना ठीक है, आप देख सकते हो, by city name, यहाँ पर by city का ID देके, आपके पास option है, and हम यह जो by city name में इस option को get करना चाहेंगे, यह देखो, इसको मैंने की copy, ठीक है, मैं यहाँ पर चलना चाहूंगा, यह जो API की आपको मिलता है, इसको copy करना है, ठीक है, इसको zoom कर देता, आप पेस्ट कर दूँगा, and boom guys, आप देख सकते हूं कि मुझे यह नहीं मिल रहा है, बता रहा है, invalid API की, all right, API की तो एकदम सही है, invalid कैसे हो सकता है, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूं, वापस guys, अगर आपको बता रहा हूं, मैं भी हो सकता है, just मैंने अभी registration किया, तो मुझे य मेरा data आचुका, आप देख सकते हूं, यही आपको बताना चाहरा था, कि देखो, यह जो API है, कितना complicated है, I mean इतना ज्यादा भी नहीं है, but है at least, weather के अंदर एक area है, उसके बाद एक object है, यहाँ पर यह base station अलग है, then main के अंदर, we have this temperature, wind के अंदर, we have speed, ठीक, आप देख सकते system के अंदर country हमारे पास है, sunset, sunrise का बोगा, name कौन से city का है, तो यह सभी data को आप get कैसे करोगे, मुझे बताओ, आप समझ रहे हो, मतलब data को get कैसे करोगे, यहाँ, like weather के अंदर, array, array के अंदर, object, and then मुझे clouds मेर रहा है, फिर बहार जाके, मुझे main के अंदर जाके, temperature की जोत है, तो आप इसको एक API call से इसका data get कैसे अगर होगे, आप समझ रहे हो, तो वो आपको इस वीडियो में पाता चलने वाला है, and that's why यह हमारा final project है, आपको बहुत मज़ा है, तो अभी इन सब को मैं हटा देता हो, guys, आपको पाता चल गया, कैसे यह work हो रहा है, API हमारे पास है, and हम यहाँ पर एक font उसकाने वाला है, that is weather icon fonts, ठीक है, so guys, अब हम बीना किसी दरी के विडिक स्टार्ट करते है, मैं अपनी VS Code editor पर आच चुका हूँ, यहाँ पर simply मुझे component पर चलना है, एक new folder create करना है, and इसका नाम होगा, guys, weather, simply मैं weather रख दे रहा हूँ, that's it, and यहाँ पर चलके एक new file create करता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, temp.js, basically temperature कहने की कोशिस कर रहा हूँ, ठीक है, and यहीं पर यह, guys, icon मैंने आपको अलड़ी भाता है, जो user, उसको, उसका जो serial link है, वो भी मैंने यहाँ पर add कर दिया, this is it, ठीक है, control, don't worry, मैं इसका code बिल्कुल free में कोई charge नहीं, कुछ नहीं आप जरू check-out कीज़िएगा, अब हम बिना किसी दिर किसका, सबसे पहले तो user interface आपको जो दिखाई दे रहा है, इसको हम create करते, ठीक है, and it's super duper easy, so react arrow function component with export, this is it, and हमारा final project है, I really hope guys, you are totally excited, जितना मैं excited हो, ठीक है, बात है, तो बहुत कर दी हमने, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, simply return, तो guys, सबसे पहले हमें कहाची है, सबसे पहले we need this icon, यह जो search icon आपको दिखाई दे रहा है, तो ठीक मैं यहाँ पर चलना चाहूँगा guys, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, एक div, ठीक है, क्लास नेम दूँगा, जो की होगा, कुछ भी दे सकते हैं, अशा कुछ निवाश से, तो wrap, all right, awesome, मुझे automatic suggestion आ रहा है, यहाँ पर, and then मैं एक और div लेना चाहूँगा, क्लास नेम देना चाहूँगा, जहाँ पर मैं इसको, all right, यहाँ पर यह बेसिकली इस तरीके से, and इसका नाम होगा search, ठीक है, control है, save करना चाहूँगा, and हाँ, एक चीज है कि, अभी मुझे इसको run भी तो करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर चलता हूँ, अब देख सकते हो, react 2021, मैं गवाँ, dir करके देखना चाहूँगा, cd, मैं चलना चाहूँगा, हमारा यह जो complete react है, उसमें cls, dir, perfect, यहाँ पर again complete cls, dir, ठीक है, चलो, perfect, यही है, जिसको हम run करना चाहते है, यान start, ठीक है, और अब हमारा run हो रहा होगा, हाँ, लेकिन एक चीज यह पूछेगा, कि कौन से port पर run करना है, जो मेरा previous version है, I mean not previous version, यही तो मुझे आपको करके दिखाना है न, तो उसको भी मैंने run कर रखा, एक अलगी server पर, तो बता रहा है, 3000 पर तो already है, ठीक है, हाँ दूसरे मैं कर दो आप, चलो, ठीक है, वो 3001 पर run होना, चालो, हो जाएगा, ठीक है, चलो, perfect, इसको मैं हटा देता हूँ, यहाँ से, अभी मुझे क्या करना है, ठीक है, इसके नीचे मुझे चलना है, यहाँ पर, I need my input, ठीक है, तो वो text रहाएगा, आप चाहो तो कुछ भी लिख सकते हो, else आप यहाँ पर लिख दो, we have, you know, जब HTML5 है, तो we have one more new value, type का, that is your search, search के बाद गाईसा, आप यहाँ पर placeholder लिख दीजे, dot, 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 आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, autofocus में रखना चाहूँगा, यहाँ पर, as it is, ठीक है, autofocus के बाद, guys, इसको एक ID देनी चाहूँगा, and that is your search, अब दो ना दो चलता है, it's totally up to you, कि आपको यहाँ पर किस तर किसे करना है, इसको, इसको एक class name देना चाहूँगा, and that is your search term, ठीक है, control, let's save करता हूँ, and मैं यहाँ पर, all right, ती, देखो, अभी हमें यह दिखाई दे रहा हमारा previous, जो हमने complete किया था, लेकिन मुझे उसमें अप यह वाला icon दिखाना, ठीक है, so, यह जो temp आपको दिखते है, तो मैं पहले इसका, जो first letter, उसको capital करूँगा, pascal convention, इसको मैं copy करूँगा, app.js पर जाओंगा, यह इसको मैं comment कर दूँगा, and यह जो मेरा temp है, ठीक है, इसको copy करूँगा, and यहाँ पर चिपका दूँगा, so, 3, 2, 1, and भूंगा, इसा आप देख सकते हो, मुझे सर्च का, यह जो, इस तरह के सर्च दिखाई दे रहा है, at least मुझे, ठीक है, इसकी मुझे कोई need नहीं, मैं यह है, बस सर्च बटन, जो की होगा, सिंप्ली बटन, पंडॉला सेफ करता, तो at least हो इतना दिखाई दे रहा, मुझे यहाँ पर कुछ न कुछ तो लिखना पड़ेगा, जो मुझे वहाँ पर दिखाई दे, तो मैं गाइस, इस तरह के से सर्च लिख देता हूं, and यहाँ पर भी कुछ classes है, जो हमें अभी एक काम करते हैं, इसको as it is रखता हूं, and this is it, मेरा यह जो option है, वो मुझे दिखाई दे रहा है, and बहुत क्यूट सा यह दिखाई दे रहा, and मेरा इसका काम complete हो चुका ठीक है, तो यह जो मेरा deep था, यह मेरा complete हो गया, ठीक, इसके नीचे में च सकते हो, let's go with article, ठीक है, so मेरे यहाँ पर article already लिख रहा था, जब में इसको design कर रहा था, so article ली चलते है, इसको class name में देना चाहूंगा, and that is your widget, control s, save, and let's see, कुछ होता है इतना लिखने से, all right guys, awesome, आप देख सकते हो, मुझे जो box shadow at least हो दिखाई दे रहा है, ठीक, इसके नी मेरा यह जो i-tag है, मैं i-tag पर चलना चाहूंगा, इसको class देना चाहूंगा, class name, and अब बहुत जाद important है, क्योंकि weather icon पर मैं चलूंगा, मुझे कौन सा icon by default चीह, I need a sunny one, ठीक है, यह वाला जो portion है, ठीक है, इसको copy करूंगा, देन से देखो guys, मुझे लिखना बढ़ेगा, wy, basically, अब मुझे यहाँ पर double quotes लिखने है, and then wi, and then इस्तरगे से मुझे लिख देना है, इतना लिखने है, मातर से अगर मैं आपको दिखाऊंगा, तो guys, वो कुछ आपको इस्तरगे से दिखाई दे रहा, perfect, ठीक है, इतना मेरा काम हो चुक है, ठीक, यह जो deep आपको दिखते है तो उसके नीचे मुझे आना है, इस deep के नीचे मुझे आके, एक और class name मुझे यहाँ पर, all right, इसको मैं हटाता हूँ, basically, यहाँ पर आके, मुझे यहाँ पर लिखना होगा, weather का मेरा info, अब मेरा जो weather का info है, guys, वो आपको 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 जो भी मेरा temperature होगा, और यहाँ पर span tag, फिलाल के लिखाए, इस में कुछ से 25.5 degrees Celsius में लिखना चाहूँगा, यहाँ पर dollar, and I think, यहाँ पर guys, we don't have this dollar, हमें M% उसका न पड़ेगा, I think guys, ठीक है, and I think this is it, control, let's save करता, perfect, देखो, मुझे इस तरकी से दिखाई दे रहे, कितना cool लेने हैं, तो मेरा यह जो डीव है guys, इसका काम complete, ठीक है, इसके नीचे में चलूँगा, एक और डीव लूँगा, यहाँ पर class name, and this time, it will be my description, class name, and यहाँ पर guys, we have weather conditions, ठीक है, so spelling, एक रम सही लिखना, weather condition, perfect, देखे, क्या होता देखती है, इतना लिखने मातर से अभी आपक इतना खुछ पाता चलनी रहा, लेकिन weather condition के ठीक, नीचे में चलूँगा, and weather का mood कैसा, like cloudy है, यहाँ अमलब जो भी हो, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इसके सनी, ठीक है, control है, save कर देता हूँ, ठीक, sunny के नीचे में चलना चाहूँगा, I mean not delete, and पर चलके ठीक, उसके दे दी है, and यहाँ पर दो चीज़े मुझे देने, like फिलार के लिख देता हूँ, इस तरीके से पुना, and यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इस तरीके से इंडिया, ठीक है, control है, save करता हूँ, and boom guys, अब आप देख सकते हूँ, at least मुझे इतना दिखाई दे रहा, जो की तो लिख सकता, आपको मालूमी है, so मैं लिख देता हूँ, new date, ठीक है, basically मैं क्या करो, मुझे date, to local string होगा, यहाँ पर local string, आप चाहँ तो कुछ भी लिख सकते हूँ, like अगर आपको सिर्फ time का चाहिए होता, तो आप time लिख सकते थे, and this is it, इतना लिखने मातर से काई से आ यहाँ पर कितना असा में दिखाई दे रहा है, ठीक है, मेरा यह भी part complete हो गया, मेरा यह part complete हो चुक है, अब ठीक, इसके नीचे मुझे चलना है, अब यहाँ पर जो कुछ भी data हमें मिलना चाहिए हो, अब हमें मिलेगा, ठीक है, इसके नीचे मैं चलता हूँ, यहाँ पर मै एक लास नेम दे देता हूं इसको एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टेंप्रेश्चर का हमारा जो भी इंफॉर्मेशन वह यहां पर आने वाल है अभी मुझे क्या करना गाइस इतना आटोमेटिक हो गया यहां पर यह जो पोर्शन एक लेट साइड को दुसरे राइट साइड को तो अब बहुत ध्यां से देखते रहनी है यहां पर क्या करता हूं है मैं यहां पर चलता हूं सक्षिण क्लासइट नेम चलता हूं ठीक है यहां पर मैं इसको मियाए ड़्ेट सेक्षिन किसले क्यों क्याईस यहाँ पर मैंने बाता है ना एक इसके लिए एक इसके लिए यह बहुत जाद इंपॉर्टेंट है ठीक है टूसाइडेट सेक्षिन एंड बेसिकली html का पार्ट है इस पर आप चाहो तो आप अपना खुद का कुछ भी यूज़ कर सकते ऐसा कुछ निया सो मैं यहाँ पर पैरेग्राफ लिख देता हूँ एंड उस पैरेग्राफ पर गाइस I have this anchor tag ठीक है class name दे रहा हूँ मैं यहाँ पर चलता हूँ इंफो लेट साइड ठीक है अब I think यहाँ पर we have already that part also and यहाँ पर गाइस में by default अभी फिलाल के लिए मैं इस तरी किसे लिख करना पड़ेगा एंड मैं यहाँ पर किसे काईस लिख दूंगा sunset कंड्रोल एक सेफ करता हूं और बहुंगा इस आप देख सकते मुझे इतना automatic आ चुका है अभी इसे को ही मुझे copy and paste और मुझे उसको खेलना है ठीक है two sided यह जो दिख रहा आपको two sided वाला जो पार्ट है इसको copy करो यहाँ चलके paste कर दो this is it अब यहाँ पर सेम चीज़ आ गिया है अब इंस्टीड अब यह जो sunset आपको दिखाई देरा गाईस यहाँ पर मुझे कुछ और पार्ट करना होगा and मुझे यहाँ यहाँ पर आइड करना होगा तो मुझे यहाँ पर बारिस दिखाई देगे ठीक है and यहा not rain वहाँ पर गाईस मुझे चाहिए humidity ठीक है जो भी होगा हम यहाँ पर humidity देखेंगे so humidity तो इतना हो जाने के बाद गाईस वापस यह जो पार्ट है ठीक है यहाँ पर यह जो आपको दिखते है यहाँ पर यह जो temp लिखा ठीक इसके नीचे मुझे आना है मैं यहाँ पर चल करता हूं मैं आप देख सकते हो like we have this weather extra info all right all right guys मैं हटाना चाहूंगा वापस सब कुछ क्योंकि मुझे यह जो two-sided दिखाई दे रहा है आपको यह two-sided इसको completely copy करना अच्छे तरीके से आप देख से तो copy हो चुकी है paste नीचे and then paste this is it तो आप देख सकती मेरा सब कुछ हो चु अच्छे तरीके से नहीं दिखाई दे रहा है यहां पर ठीक है कोई बात नहीं उस phone को भी हम टैकल कर लेंगे उसका कोई बड़ी बात नहीं हमारे लिए और गैस तो आप देख सकते हो कि मैंने यहां पर pressure and इसका जो आइकन है चेंज कर दे आप यहां पर जैसा हम यहां पर दिखाई दे रहा है ठीक है अब यहां पर जो भी data हमें मिल रहा है वो मैं चाहूंगा कि मुझे वो API के थुरू मिले I mean हमारे API में जो भी data है जो real time data है वो मुझे यहां पर दिखाई दे ना कि मेरा hardcoded हो ठीक है तो सबसे पहला काम अब हमारा क्या होता हमारा सबसे पहले क काम है कि react के थुरू में real world यह जो API है real API इसको मैं call कैसे कर रहे है रहे है को call कैसे हम कर सकते ठीक है अब multiple ways मैं आपको सबसे simplest and easiest and effective तरीका बात आना चाहूंगा देखिए यह जो कुछ भी हो गया तो इसको रहने दीजिए ठीक है मैं top पे चलना चाहूंगा इस जगे पर all right perfect सबसे पहला काम होगा मेरा क्या का इसमें यहाँ पर चलता हूं and यह जो data है मुझे on the spot यह खुछ से चाहिए right and दूसरा trick यह कि जब मैं search button पर click करूँ तब भी मुझे वो चाहिए तो उसके लिए इसमें क्या करूँगा हमारा यह जो button है यहाँ पर मुझे एक event fire करना इस तरीके से get weather ठीक है आप कुछ भी लिख सकते हो weather info चलो ठीक है सबसे important हमारे लिए यह है कि user जब भी यहाँ पर भी कुछ लिख रहा है वो user क्या type कर रहा है उसका data भी मुझे चाहिए and हमने previous वीडियो में समझे लिया तो जब हमने हमारा to do list की थी बहुत ज्यादा simpler that's why मैंने आपको पहले हो करके दिखाए आपको value और input field की we have our value ठीक है and यहाँ पर we have our on change and this is it अब यह जो value है and then यह जो मेरा on change है इसके लिए मुझे कोई ने कोई state variable लगेगा है कि ने तो वो जो मेरा state variable है गाई इस मैं यहाँ पर चलता हूं const all right मैं यहाँ पर चलना चाहूंग const मेरा state variable का नाम होगा गाई simply search value तो सर्च वेल्यू तो सर्च वेल्यू इस तरी किसी लिग देता हूं you know set and again आपको यहाँ पर अच्छे से लिखना है search value all right perfect चलो ठीक है मैं directly जो use state ठूक है use नहीं कर सकता आइड टो इस तरी किसी इंपोर्त इसको भी ठीक है use state चलो ठीक है यह जो search value है copy करूंगा यहाँ पर paste कर दूंगा and यहाँ पर मैं चाहता हूं कि user जो भी लिखा हूं मेरे search value जो मेरा state variable है वहाँ पर वह होता जाए automatic ठीक है तो वो मैं कैसे करूंगा देखो गाइस अगेन मुझे यहां पर फैट अरो फंक्शन लगेगा ठीक है एंड मैं यहां पर इवेंट पास करना चाहूंगा एंड यहां पर गाइस यही है मेरा सेट सर्ट वैलियू विल हविए वैलू अप डिए वैल्यू अप अब मुझे साथ खिलना है यहां पर तो इस सूपर डूपर बिजिए कॉंस्ट गेट वेदर इन्फो विल विल वेड़ फैट एरो फंक्शन इस इट ठीक है एंड मैं चाहूंगा कि बाइड डिफॉल्ट यह जो आप कह सकते हो हमारा यह जो वेदर इन्फो यह जो फंक्शन है यह बाइड डिफॉल्ट कॉलो क्योंकि सिर्फ उरस्ट टाइम के लिए ठीक है मैं चाहूंगा जब मैंचस को पेज रिफेर्स करस्व तो by default मुझे पूने मिल रहा है मैं पेज को तरौ फुल्क को मैंस रिफेर्स करने है तो मैं सर्च बॊंट को क्लिक नहीं करता तो ब dość बिफे डेटा दिखते हैं अग आप देख सकते हैं यहां पर बारी सोरा पूने में अभी और एंड हमने एक कमी इसमें देखी एंड डैट इसकी गाइस अभी तक मैंने जितना भी सर्च किया कभी रेन आया ही नहीं था ओप्सन में ठीक है तो अब हम इस वीडियो में क्या करेंगे कि यह जो रेन के बतले फटा रहा हूँ यहां पर मैं इसको बसुल हैं अलस नहीं हूँ है मेरा यह जो फंग्सनन है वो गाल हो अरक मुझा कम पर चलना है मुझे यहां पर बहुत ज्यादा शिम्पलेशर सबसाफर Computलbe dose async function create करवाना पड़ेगा इस तरीके से perfect चलो ठीक है यहाँ पर मैं चलता हूँ मैंने async object use करेंगे and जब आप use करेंगे तो we need some try and catch block also तो इस तरीके से try and catch मैंने यहाँ पर रग दी and यहाँ पर मैं guys simply cancel I mean console.log यह जो भी error होगा मैं यहाँ पर का दूँगा ठीक है तो guys simply इसके अंदर मैं चलता हूँ let url will be equal to मेरा जो url है यह जो भी मेरा url होगा I think all right perfect चलो ठीक है इसको मैं copy करूँगा यहाँ पर इससे मैंने कर दी paste ठीक है अब बहुत जादी important है कि यह जो पूने तो मैं खुझ से लिख रहा हूँ न मुझे थुरी खुझ से लिखना है यूजर ने जो यहाँ पर लिखा होगा वो मुझे यहाँ पर changing place of city तो हम क्या करेंगे यह जो मेरा portion है इसमें guys हम object literals template string भी आप कह सकते हो template literals तो basically यहाँ पर चलके master के से dollar यह हमारा आपको API ID दिखाई देता हूँ आपका जो भी ID है एक basic rule यह है कि आप इसको secure रखना है ताकि बाकी लोग इसका यूज ना कर सके and for that we use the environment variable.enb मैं आपने इसको पर वीडियो बनाएंगा इस top पर आप लिंक देख सकते उसको एक बाद जरू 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 किज़ेगा आपको कुछ matter नहीं करेगा क्योंकि at the end हमें मालूम है कि हम इसको change करने वाले ठीक है कि मैं प्रॉपर इसको रिट कर सकूँ सो कॉंस्ट ठीक है मेरा data will be equal to यहां पर मुझे जो भी data मिलता है उसको मुझे convert करना रहता ठीक है सो response जो है उसमें मैं यह एक second मैं इस तरीके से पास कर दूंगा जेसन ठीक है हमें await का use करना पड़ता है यह सब कुछ मैं try and catch के अंदर लिख रहा हूं इनकेस कुछ गरबर ही हो जाते है तो catch उस error को catch कर लेगा एंड हमें console पर थ्रोग कर देगा चलो ठीक है इतना मेरा part complete हो चुक है अब मैं आपको कुछ चीजे दिखाना चाहूंगा like console.log and let's go with data ठीक है मैं as it is रखता हूं मैं यह जो data है दिखाना चाहूंगा कि user ने जो भी CT लिखा क्या मुझे CT का data आ रहा है console पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा ठीक है मैं यहाँ पर चलता हूं all right use effect hook जो है बता रहा है कि इसको भई आपने define नहीं क्यों ऐसी क्या data रहा है use effect is not defined perfect उसको हम यहाँ पर कर जाते है define चलो ठीक है अब मैं यहाँ पर चलना चाहूंगा inspect पे all right इसको मैं वापस एक और बार refresh करना चाहूंगा सब कुछ perfect ठीक है console पर मैं जाना चाहूंगा अब ध्यान से देखना यहाँ पर मैं refresh करूंगा एक बार यह जो पूने है पूने को मारो गोली मैं यहाँ पर लिखना चाहूंगा Mumbai ठीक है and basically मुझे थोड़ा सा समय लगा and I just realized you know क्या होगा यहाँ पर actual मैं गाइस मेरा यह जो API है वो API कभी भी हम ऐसे call करते के नहीं ना मुझे proper API लगेगा यहाँ पर इसको copy कर रहा हूं ठीक है ध्यान से देखा यहाँ पर क्या गलती कर दी यहाँ पर मैंने जो पूना आपको दिखता है इसको मारो गोली यहाँ पर simply चलके हमें अपना खुद का code add करना है इस तरीके से ठीक है and that will be our search value so मैं लिख देता हम search value and I think value perfect चलो ठीक है control है save अब मैं यहाँ पर चलना चाहूंगा and boom guys अब मुझे मेरा Mumbai का पूरा data आ रहा automatic आ गया तो गलती हमने क्या किती guys कि यहाँ पर जो STPS था वो मैंने नहीं include की थी बट अब कर दिया तो सब कुछ perfect हो चुका है this is it इतना ही करना था अब देखो बहुत important है and that is कि यहाँ पर मुझे temperature चीए यहाँ पर मुझे बताना है कि कौन सा city है clouded का है कि sunny है कि क्या है ठीक है and वो सब कुछ बताने के लिए गाइस आप देख सकते हूं कि सारा data उतल फुतल है you know यहाँ पर आप देख सकते हूं main जो एक object उसके अंदर temperature है then whether एक object उसके अंदर एक array है array के अंदर एक और object देन जाए कि हमारा cloud बात आ रहा है तो यह जो portion इसको मैं कैसे tackle करता हूं ध्यान से देखो बहुत जादे simple है ठीक है so guys मैं यहाँ पर चलता हूं अब मैं object अब मुझे temp मिल जागा यहाँ पर मैं एक बाद console.log and then temp करके दिखाना चाहूंगा कि मुझे temp में क्या value आ रहा है and boom guys आप देख सकते मुझे temperature बता रहा है ठीक है and यहाँ पर नोने बहुत अच्छे भी लिखना पड़ेगा इस तरह किसे तो यह already उन्होंना अपने documentation पर दिया हुआ है इतना and मुझे यहाँ पे all right I hope everything is perfect and this is it 302 जो पहले मुझे दिखाई दे रहा ता अब मुझे 28.99 degree Celsius मुझे मिल चुक है basically Celsius में data मुझे आ चुक है मैं थुछ दिर के लिए करता हूँ का इस बी के बदले यहाँ पर मैं C लिख देता हूँ चुकि इसकी एक लिमीट है free वाले का लिमीट है कि आप इतना ही कर सकते उससे ज्यादा नहीं तो आपको पता चल गया कि इसको मैं हटाता हूँ यहाँ पर मैं चलता हूँ ना अप्टर टैंप I need the humidity and अब देख सकते हो गाई humidity भी और यही पर ही पड़ा हुआ humidity और प्रेसर भी हमारे पास ही तरी पड़ा हुआ ठीक है सो मैं यहाँ पर चलके humidity and वी हैब आप प्रेसर उसको भी मैं यही पर ही पेस्ट कर देता हूँ ना यह तीन हो जाने के बाद गाई मुझे जाना पड़ेगा वेदर के अंदर ठीक है पहले मैं यह जो डेटा है डेटा डॉट मेरा यह जो वेदर है ठीक है मैं यहाँ पर चलता हूँ वेदर देखो वेदर के अंदर एक एरे हैं बिसिकली यह एक एरे ओफ एन ऑब्जेक्ट है ठीक है सो एरे मेरा पहला जो भी ऐलिमेंट है जिए वर से स्टार्ट होता है न डॉट उसके बाद जीरो मलब इसके अंदर में आ चुका हूँ एंड इसमें मेरा क्या है वह में करके जो भी है डॉट में यह जो जो मेन है क्षक्ट करेंद इसको मैं कुछ और नाम देना चाहां गा है अब मैंने कल एक किसको क्या पता चलेगा मेन मतलब क्या है अब मैंने वेदर का मोड लिख दे है यहाँ पर ठीक है और इतना हो जाना गाद गाद गाइस आपको इसे लिख देना है तो थाना काई से कितना आशम मैंने आपको बता है था मैं आपको बताओंगा एक सिंपल ट्रिक चाहे अब आपका कितना भी डीवू आप बहुत इसको टैगल कर सकते हो ठीक है स्पीड मेरा हो चुका है नाओ कंट्री मुझे चाहिए कंट्री अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरा कंट्री कहा है कंट्री यहाँ पर देख सेकते ओं शिस्टम के अंदर है ठीक है सो मैं चलता हूँ इस रख देता हूँ data.sy system यहाँ पर we have our country साथ ही साथ we have our sunset अब देखो sunrise वो totally आपके उपर है at least इतना आपको पता चल गया तो बाकी आप खुछ से कर लोगे this is it ठीक है इतना मेरा काम complete हो चुका अब भी यह सभी data मुझे one by one चाहिए and मुझे data pass करवाना है अब वो कैसे होगा उसके लिए इसमें अगेन एक अपना खुद का object करूँगा यहाँ पर my new weather लिख देता हूँ my new weather info ठीक है आप कुछ भी लिख सकता है आसा कुछ नहीं है and will be equal to this is it and यहाँ पर guys अब देखो यह जो भी होगा मेरा temperature comma मेरी जो यह humidity एक काम कर सकता हूँ या एक काम करता हूँ इसको मैं copy कल लेता हूँ presser and then यहाँ पर मेरा यह जो भी है इसको मैं करता हूँ copy ठीक है अब हुदर ही paste होगी है यहाँ पर चलके paste करता हूँ speed we have our country country and then we have our sunset ठीक है sunset इसको मैं हटाता हूँ and यहाँ पर मैं country चिपका देता हूँ this is it अब देख सकते हो कितिनी easily मैंने अपना खुद का एक you know system create कर ले एक object create कर ले not system अब यह जो भी data मुझे इसको अपने state variable में add करना है तो उसके लिए इसमें आगे यहाँ पर चलता हूँ const मुझे यहाँ पर चलना पड़ेगा ठीक है const यहाँ पर मैं लिख देता हूगा इस इस तरीके से temp अब मतलब temperature का मेरा job information है तो temp info इस तरीके से लिख देता हूँ comma set temp and इस तरीके से मेरा info ठीक है will be equal to use state all right perfect इसको as it is छोड़ा फिलाल यह मैं इसको रख देता हूँ एक empty array ठीक है एक empty array भी नहीं बोल सकते एक empty रख देता हूँ खाली कुछ भी नहीं normal है तो empty data आप कह लिजे copy करता हूँ ठीक यहाँ पर मैं चलूँगा all right not वहाँ पर यहाँ पर मैं चलना चाहूँगा इस तरीके से set info इस तरीके से मैं यहाँ पर रख की यह जो भी मेरा data है copy and then pass तो मैंने basically object pass कर दी यहाँ पर ठीक है आप चाहो तो guys यहाँ पर एक काम करते empty object पर पास करवा देते हैं कि ने all right आज मेरा mouse work नहीं कर रहा पाता नहीं क्या हो गया बर जो भी हो guys I hope आपको मज़ा रहोगा and आपने देख लिया कि guys एक API के साथ हम कैसे deal करते क्योंकि इतने सारे data मुझे चाहिए था उसको मैंने कितनी एजी लिक object में stored की and यहाँ पर बस मैंने pass कर दिया this is it अब यही जो data है मुझे one by one यहाँ पर उनको call करवाना है and humidity की spelling wrong मैंने लिख दी है तो control s save करता हूँ I hope now everything is perfect awesome अब guys हमें खाली इतना करना है कि यह जो भी data हमें यहाँ पर दिख रहा है मुझे उसको you know खाली यहाँ पर add कर देना और कुछ नहीं करना है इतना ज्यादा simple है लेकिन मैं इतना कुछ एक ही page पर नहीं रखना चाहूँगा so मैं यहाँ पर चलता हूँ weather के बाद मैं new file create करूँगा आप लिख सकते हो यहाँ पर weather card कुछ भी आप लिख सकते हो dot js इसमें react arrow function वो तो लगने ही वाला है you know तो इसको मैं हटाता हूँ perfect अब ठीक इसमें मैं क्या करूँगा यह जो मेरा article वाला portion आपको दिख रहे है तो पूरा इसको guys मैंने delete कर दिया आप देख सकते हो कितना awesome and simple सा दिखाई दे रहा भी है ठीक है अब मैं वो कैसे पास करवा सकता हूँ I mean it's super duper easy आप चाहँ जिसमें context रीपे यूज कर सकते थे use context यूज कर सकते हो लेकिन मैं आपको simplest बात आता हूँ with the help of props and वो बहुत इसली इस पे work कर जाएगा so यहाँ पे मुझे चलना है यह जो भी मेरा weather है ठीक है control D control D करो and यहाँ पे यह जो पहला इसको आपको capital करना पड़ेगा सबसे पहले हम इसको get करेंगे top पे मैं चलता हूँ सबसे पहले यहाँ पे इसको मैं import कर लेता हूँ so we need to import weather card from dot forward slash weather card dot j से तो हमें you know वो लिखनी की need नहीं है यह जो weather card अब एक component यह बनके ready हो चुका है यहाँ पे चलना चाहूँगा simple and it's super duper easy weather card and this is it अब जहाँ से देखो यह जो portion है that is set info and basically यह temp info जो है guys इसको मुझे अब pass करना है ठीक है as a props तो मैं यहाँ पे चलता हूँ temp info will be equal to temp info ठीक है and this is it मेरा यह part complete हो चुका है and यही same temp info को मैं copy करूँगा यहाँ पे मैं चलके guys इस तरह के से यहाँ पे as a props पास कर दूँगा and मैं चाहूँ तो guys इसको ढिटो यहाँ पे जो इनोंने किया है ठीक है इन सब को मैं copy करूँगा इस तरह के से यहाँ पे मैं चलके guys बहुत simply const basically destructuring करूँगा आप मैं ठीक है जहाँ से देखना paste and will be equal to माई यह जो भी temp info आपको निल रहा है this is it इतना ज्यादा simple था यह ठीक है and अब एक चीज में आपको दिखाना चाहूँगा कि यह जो मेरा temperature है यहाँ पे suppose जो भी मैंने लिखा है ठीक है इसको मैं हटा कि इस तरह के से यूनो हम directly javascript का part लिख सकते inside a curly braces यहाँ पे मैं खाले इस तरह के से temp लिख दूँगा मलब यह वाला temp ठीक है and अगर मुझे यहाँ पे data मिलता है तो यह suppose work कर रहा है but हमें data नहीं मिल रहा है तो वो जो data क्यों नहीं मिल रहा है मैं आपको एक चीज़ बाताना चाहूँगा यहाँ पे जैसे मैंने इतना लिखा and यहाँ पे हमने एक const गी तो यह जो temp का data guys मुझे यहाँ पे मिल जाना चाहीए था लेकिन वो नहीं मिला क्योंकि यहाँ पे हमने अभी उसको wrong लिखा तो it is my bee and boom guys see 25 degree celsius मेरा work कर गया होगे मेरा कम अब मुझे क्या करना है खाली suppose यह जो मेरी आपको मैं जैसे दिखाना चाहूँगा suppose यह पूने है ठीक है आप यहाँ पे भी आपकोbahn है पूना यहाँ यहाँ पे छहल के खाले आपको नाम लिख देना है आपको यहाँ अडिक अप्या कंड़िबदे कंट्री और कर देना लैकिन आप आप देखो गाईश पूने इंडिया आउटोमेटिक और यहाँ पे मैं चल के humidity इस जगे पे आपको humidity चिपका देनी इस तरीके से ठीग है and I think यह कॉमा यहां नहीं लगेगा and humidity में यह time कुछ होता भी नहीं है उसे तरीके से guys आप one by one यह जो आपका sunset की जो भी timing हो रही होगी आपको copy करना है and यहाँ पे आपको वह sun set है चिबका देना है ठीक है and उसी तरीके से guys आपका यह जो speed है यहां पे जो speed bottom यहां पे चलना है चिबका देना है एक second कहा गया बोगिया alright यहां पे मैं चलना चाहूंगा ठीक है इस तरीके से attack ए and alright guys इस तरी के से मेरा यह speed मेरा काम हो गया है ठीक है और यहाँ पर यहाँ पर यह जो pressure है इसको भी मैं हटाना चाहूंगा और यहाँ पर मैं इस तरी के से लिख देता हूँ pressure this is it अब आप देखो कि guys automatic मुझे सारा data रहा है एक problem है and that is कि guys यह जो portion दिख रहा आपको 162 वाला जो दिखाई दे रहा है अभी यह जो portion इसको मुझे convert करना होगा time में तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ ठीक है guys वो बहुत ही ज़्यादा simple है उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा टॉप पर आना पड़ेगा इस जगे पर ठीक है यहाँ पर द्यांस से देखो guys मैं लिख देता हूँ converting let seconds will be equal to मेरा यह जो भी sunset की value है ठीक है basically seconds को मुझे time बे convert करना है ठीक है so where मैं यहाँ पर let's go with let only final के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ guys इस इस देट will be मेरा यह new date जो मैंने लिखा यहाँ पर simply ठीक है and take इसके अंदर guys में क्या करना चाहूँगा कि मेरा जो यह second है उसको मैं multiply करना चाहूँगा 1000 से यहाँ पर जो भी time होगा ठीक है sunset वाला उसको मैंने 1000 से multiply कर जाता है कि मुझे milliseconds मिले and जब milliseconds से एक बार आपको मिल जाएगा हम उसको बहुत easily convert कर सकते है time में ठीक है जावस्क्रिप्ट की मादद से इसमें react तो कुछ है नहीं जावस्क्रिप्ट है so let मैं यहाँ पर लिख देता हूँ guys time str will be equal to देखो कैसे मैं simple ना मतलब fund अपना और template literals मैं यहाँ पर लिखता हूँ dollar it's super duper easy and that is जो भी अब मेरा यह date है dot मुझे क्या चीए मुझे hours चीए so get hours करके कुछ है और let get hours this is it ठीक है मुझे यहाँ पर colon इस तरके से लगेगा space देने की नीट नहीं है again मुझे यहाँ पर dollar लगेगा and I think मुझे इसको इस तरके से close करना जरूरी था perfect ठीक है and again मुझे यहाँ पर इस तरके से same date dot अब मुझे SZT चिपकाना है and जो भी वहाँ पर time होगा mostly वो PM होने वाला अब यह जो time STR है इसको मैं copy करूँगा and sunset के वाले मैं चिपका दूँगा and boom guys see एक second यह curly braces क्या कर रहे है एक extra kali braces है कहीं तो भी यह वाला and boom guys see आप देख सकते हो 19 बच के 18 मिनेट 7 बच के 18 मिनेट पीम में sunset होगा humidity pressure and then speed मुझे मिल चुका है अब सबसे ज़्यादी important यह है कि sunny में चलो यह ठीक है एक दम perfect है क्योंकि हमने sunny यूश किया वात हम आपे and मैं आपको बताना चाहूंगा यह जो weather का जो mood है इस जगे पर होगा ठीक है so यहाँ पर we don't know की weather का mood किस तरीके का होने वाला है I mean we need one more event variable यहाँ पर भी ठीक है I mean state variable not event variable const यहाँ पर चलता हूं and आप कुछ भी लिख सकते हो मैं यहाँ पर guys इस तरीके से लिख देता हूं weather का current state क्या होगा ठीक है so weather ठीक है use state चलो perfect फिलाल के लिए मैं इसको empty छोड़ देता हूं ठीक है अब भी मुझे क्या करना होगा यहाँ पर मैं आपको बताता हूं फिलाल एक ही use state उने वाला है तो मैं directly react लिख सकता हूं अब मेरा टोटल जो weather mode आपको दिखा देरा है इसकी उपर depend है कि हमें क्या दिखाना है यहाँ पर like weather mode अगर sunny है तो sunny दिखाना है weather mode mode अगर cloudy तो cloudy दिखाना है उस तरहीं से ठीक है so मैं क्या अगरते हों यहाँ पर मैं चलता हूं मुझे आना बढ़ेगा ठीक सके नीचे यहाँ अगर उसकी वेल्यू चेंज होती है तो ही simple ठीक है यहां पर एक और condition मुझे लगाना है कि अगर मुझे वेदर मूड का data मिलता है तो ही ठीक है मैं अल्राइट एक्चुल में इसको copy करके यहां पर प्रेश कर देना है अगर वेदर मूड का data मुझे मिला तो ही मतलब API मेरा अगर चला तो ही मुझे यहां पर switch case use करना पड़ेगा पॉफेक्ट ठीक है एंड switch case में अगें मैं यहां पर वेदर मूड ही एड करने वाला हूँ इस तरह के से वेदर का मूड क्या था हमारा ठीक है एंड उसकी basis पर देखो अगर वेदर का मूड था cloud ठीक है मैं data देख लेता हूँ एक बार यहां पर c l o u d s cloud ठीक है अगर the state sorry not weather state यह set weather state होगा set weather state यहां पर इस तरह की से एंड यहां पर गाई सब मैं पता है क्या करूंगा double quotes के अंदर w i sorry इस तरह की से day आइफन and then cloud में लिख दूँगा इस तरह की से ठीक है and this is it अगर अब clouds वाला कहीं पर भी अगर हमें वेदर का वो जो मूड दिख गया तब म मैं उसको यह दिखाना चाहूंगा तो simply जब भी अगर clouds होगा तो guys हमें यह वाला जो भी आइकन है वो दिखाई देगा simply अब उसी तरह की CC को मुझे guys copy करना है paste and then paste तो मैं आपको बाता है अगर clear होता तो उसके लिए हमने कुछ लिखा नहीं था लेकिन मैं यहां पर चलके clear करके sunny का कुछ था नहीं so अगर सब कुछ होता है clear then we have again यहां पर all right guys मैं actually clear पर भी कुछ और लिखा है तो let's go with sunny यहां पर sunny and I think all right perfect so इतना है and then default पर guys में क्या करता हूं कि यह जो है इसी कोई copy and then paste chip का देता हूं this is it ठीके तो अब totally हमारे weather mode की उपर depend रहेगा कि हमारे state variable क्य क्या होने वाला एंड वो जो icon होगा उसको मैं update करूँगा on the basis of जो भी यहां पर mode दिखाई देगा and use effect बता रहा है कि define नहीं किया गया it's totally fine क्योंकि हमने 1000 बार देख चुका use effect अगर नहीं किया गया तो इस तरह किसे कर देंगे and हमारा काम हो जाएगा and अब एक बार देखत मुझे वो icon नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है and उसका reason है कि कुछ ऐसा है so dollar curly braces and यह जो मेरा weather status को मैं करूँगा copy ठीक है यहां पर मैं कर दूंगा paste and simply मैंने paste कर दी आपको यहां पर back tick देना है इस तरीके से this is it and boom guys see अब अगर sunny है तो मुझे यह दिखाई दे रहा है लेकिन and मैं यहां पर चलके guys Delhi करना चाहूंगा let's go with Delhi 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 में कैसा all right guys एक चीज़ हम देख सकती कि मुझे यह sunny ही दिखाई दे रहा है जबकि ऐसा होना नहीं ची ठीक है तो weather का जो भी state है यहां पर आप देख सकते मेरा weather state उसको मैं guys define कर रहा हूं जब-जब हमारा यहां पर weather का जो मूड़े वह चेंज होता है ठीक है तो यह जो मेरा weather मूड़े उसके basis पर हम सब पुछ देख रहे हैं यहां पर और गैस तो I just realized कि हमने sunny के बतले तो कुछ चेंज ही नहीं किया है यहां पर मुझे चेंज तो करना पड़ेगा मुझे यहां पर लिखना पड़ेगा guys हमारा ज चीज पाता चलता है क्या है क्या नहीं है तो यह जो मिस्ट इसको भी मैं copy कर लेता हूं यहां पर पेस्ट कर देता हूं and I think यह जो मिस्ट होगा वो इस तरीके से नहीं इस तरीके से होगा ठीक है मिस्ट मन्दो हलका सा foggy type again वही सेम चीज है मुझे इतना कुछ मिल तो नही नेपाल का है क्लाउड चुका है ठीक है अज प्रश्रीम के लिएतना ही आपको बहुत मज़ा होगा हमने रियक्ट ने वान विडियो में क्लेक्ट समझा नहीं हमने उसको प्रक्रिकली करकी देखा कि कैसे यह वो करर home Просто संभीक है साथ आपको मैंने वह करके दिखाए कि कैसे आप डेटा गेट कर सकते हो एंड नाव यह इसको अगर आप फोस्ट कर दो इसको दैन आप कहीं पे भी यूस कर सकते हो एंड बहुत जल्द इसको पर भी वीडियो आना कि होस्ट कैसे करना है एंड बाइद वै मैंने अलड़ी एक सिखिया राइट यहां पे मुझे इसको डिस्ट्रक्चरिंग करना पड़ा क्यों न क्या हो इन सबको मैं कॉपी करू एंड इंस्टीड आप टैंप इंफो डैरेक्ली यही पर ही चिपका दू तो मुझे इतना कुछ लिखनी की नीड नहीं पड़ेगी ठीक है मैंने डिरेक लुक्र और से सब डेटा मिल रहे होंगे इन सब डेटा को धस मैंने यहाँ पर डिकली डिस्ट्रक्चर कर दिया अब मैं यहाँ पर चलता हूं फिर भी मुझे डेटा मिल रहा है थादा है यह आज्सम तरिक तो यही। इस гांश डिफ्रृपन टिफ्रेंट डिफ्रिक्स है so that's why guys इस project को रखा ताकि छोटे-छोटे project के थो आपको पाता चले कि कैसे work करना है and then वो e-commerce भी में जल्दी लाऊंगा and उससे भी आपको पाता चल जाएगा तो guys उस video को भी देखने के लिए मेरे channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको notification जरूर आता रहे so this is it guys आपको इस project कैसा लागा नीचे comment करके जरूर बाता आना so this is it guys आज इस video के लिए इतना ही and I really hope guys आपको बहुत ही मजा आया होगा क्योंकि हमने basic 2 advanced with 5 project complete react jazz को देख लिया है समझ लिया है and I know आप आप master जरूर बन चुके होंगे now it's totally up to you कि आप कितना practice करते हो आप कितना hard work करते हो इस सारे concept को एकदम समझ के एक real world project में implement करने के लिए ठीगे हला कि मैंने आप आलड़ी दिखा ही चुका so guys बाताना चाहाँगा आपको वीडियो कैसा लगा जरू subscribe कर लिजेगा right side में credit का लग का bell icon एक घंटी दिखा देगा hit किजे click किजे तक आप daily इस awesome videos के मिस ना करे so till then guys thank you so much देख किया हूँ